हेलो एवरिवान वेलकम टू हिंडी वित रीचा चैनल 27 अगस्त को आपका एज्जाम होने जा रहा है उसको ध्यान में रखते हुए मैंने आपको दो मैयातन किलास करवाई है कल की किलास में हमने यूनिट 1-5 का डिवीजन किया था बहुत अच्छे से करने माला है यदि आप आज और कल की किलास देख लेते हो तो आपका यूनिट 1-10 का बहुत अच्छे से रिवीजन हो जाएगा कल यहां पर हमने किलास की ती यूनिट 1-5 की यदि आपने अभी तक यह किलास नहीं देखिया जाकर देख लीजेगा चाहिए आप श्पीर करवाया है वह आप जरूर रिवीजन कर लीजेगा यहां से अच्छाम में कोशन फसेगे और कंटेंट से तो कोशन आएगे ही तो यह यूनिट 1-10 यदि आप आज और कल की किलास देख लेते हो तो आपको 30-40 परसेंट पर यहीं से मिल जाएगा बहुत ही मैत्पुन यह किल क्लास हमारी है ठीक है बहुत अच्छे से यहां पर डिवीजन करवाया हुआ है तो यहां से 30-35 कोशन कहीं नहीं गए आपको एज़्जाम में डेफिनेटली मिलेगे ठीक है तो यदि आपको दो किलार देखने से यूजिसी नेट जैसे एज़्जाम के इतने कोशन मिलने व workforce करें तो शुरुबात करते हैं अपनी यूँट इन्दि उम्पनियाज के कोसन करें अब आज की किलास पर चलतै है अब हम सवक्रइगे यूजिसी नेट हिंदी की यूइनिट छह है हिंदी उम्पनियाज के कौशंण कicios तो गलत हो क्ष़ण उन्हें नोट टाउन कर लीजेगा उन टोपिक और जाकर उनका रिवीजन कर लीजेगा ठीक है देखता है कौसर नमबर बन है विलायत की सब उननती का मूल लोड बेकन की निती है कि केवल विचार ही विचार में मकरी के जाले नह बनाओ आप परिक्सा करके हर एक परधात का सभाव जानू विचार कशिव विचार में किस पात्र कीए आपको बताना है प्रज की सोर मिश्टर ब्राइट हरदयाल मास्टर सिंभू द्याल कौसर नमबर वन जवाब दीजिए बताईएगा जबाग दीजेगा पर एक सव गुरु उपनियास की पंक्तिया यह बताना है कौन से पात्र की है जी बिल्कुल यह पंक्तिया मिश्टर ब्रैट की कौसर नमबर टू है सेकर एक जीवनी उपनियास के संबन में सत्य कथन है आपको बताना है क्या सई पॉइंट है यह उपनियास पूर्दिप्ति सैली में लिखा गया बी यह उपनियास चार भागों में विवाजित है सी उपनियास के पर्थम भाग का नाम उत्थान है डी इस उपनियास पर डॉमा रोला के जियो किरिस्टोप का परवाब है यह उपनियास का प्रकासन वर्स 1936 इस्वी है पाज पॉइंट है आपको पताना है क्या सही है क्या गलत है चार ओप्सन है पॉसन नमबर टू का सब्सक्राइब दीजिएगा आज आपके उपनियास वाली यूनिट अच्छे से जो है आपका रिवीचन हो जाए रहा है कि बताइए जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ओप्सन थिरी केवल ए सी टी गलत क्या है उपनियास दो भागों में भी बाजिता और प्रकासन वर्स क्या है उन्ने सो चालिस कई कई पर 41 भी मिलता है तो दोनों याद रखिएगा अगर ओप्सन में 40 ना हो तो 41 पर जाईएगा ठीक आगे चलता है कौशन नमबर थिरी करीबों में अगर इर्षिया या बैर है तो स्वार्ट के लिए या पेट के लिए ऐसी इर्षिया और बैर को मैं जम्या समझता हूँ उप्रोप पंग्ती गोदान उपनियास में किसने किस से कहिए आपको बताना है ओप्सन 1 मालती ने मिश्टर मैता से ओप्सन 2 मिश्टर मैता ने मालती से ओप्सन 3 जुनिया ने गोबर से ओप्सन 4 राय साब ने गोरी से ओप्सन 3 आपको जवाब देना है किसने किस से कहिए जी बिल्कुल आंसर अमारा हो जाएगा option 4 राय साब ने बोरी से कही आगे चलते हैं लोट क चित्रन हैं ईस उपन्याज में दिल्ली के कल्पित रईस क चित्र उतारा गया है ओपन्याज का परकासन वर्फ पाच पॉइंट आपको बताना है क्या सही है क्या गलत है चार जवाब दीजिएगा कॉसर नंबर फोर का क्या हमाया जवाब होगा हम बताइए दीजिए जवाब जी आंसर हो जाएगा फोर बिल्कुल इस उपन्याज में प्रतिक रूप में शिट्ट्या कंपनी द्वारा परात के आर्थिक सोसन रूट कर यथार चितर यह उपन्याज पर करनों में विवाजी तह यह भी सही है उपन्याज में कुल कितने पर करना फोर्टी वर्ट पीछे क आप एक चाहरा आप यहां पर हमारा गलत है क्योंकि यहां पर 180 लिखाया जाही परकास्ण वर्ट क्या आठाटाइसों 882 ठीक देख लेते हैं यहां पर परिक्सा गुरू के बाएं में रचनकार लाला स्रीन वाजदास परकास्ण वर्ट अठाटाइसों ब्यासी कितने पर करने खोर्टी वन पर करने विशे क्या है हम देख करा चुके हैं अभी पीछे ही ठीक आगे चलते हैं कॉसर नमबर अधालत परवंद अकालमा दिविश्वास अकालमा दिखमास दिवाली चार उप्सन है जवाब दीजिएगा बहुत इंपोटेंट कॉसन है परकरन के नाम आपको याद रखने तीन-चार बार आपके परकरन से कॉसन पूछा जा चुका है आपके अज्जा में बिलकुल आंसर हमार हो जाएगा एबी डी देख लेते हैं परिक्सागुरू में टोटल इत्तालिस परकरन है जब मैंने प कि हम नहीं पूछे लेकिन आपके बम में यह फूचा जा चुका है तो अब हुचा टेकर आपके लिए इनका भी को तैंट है या लुक देख लेते हैं कि क に नहीं परकिरेगा व्यां पड़करद और आखरी पड़करद सुख की परमवजिये दो तो भूरने नहीं नहीं है उसके बाद देखेंगे अकाल में अधिक मास संगती का फल मित्रमिलाप विश्यसक्त भले बूरे की पैचान सावधानी सम्मिहाश सबासद परबंध सज्जनता सुकदुख बिगार का मूल विवाद पतरवयवाद पिडियात्वा पिये सुरा यानि सराथ सवतंत्रता और स्वेच्छचाज छमा सवतंत्रता फिर्दपता पतीवरता संसय परमानिकता हाथ से पैदा करने वाले और पोत्रों के अमीर 25 सासी पुरूस 26 दिवाला है घ्यान रखिएगा दिवाली नहीं दिवाला है यह ठीक है अगे चलेगे कौसर नमबर सिक्स जिस पेट के रोटी मैसर नहीं उसके लिए मरजाद और इजट सब ढोंग है उपरो कंप गोदान उपन्याज में किसने किससे हैं आपको बताना है आशार मालती ने मिश्टर मैटा से माल्ती आप के पेपर में पंपन्यास से पूछी ही घ्यान नहीं है लेकिन ध्यान रखेगा मेंसा जरूर पढ़ लीजेगा क्योंकि वहां से एक पंक्ति आती ही आपके पेपर में जी बिल्कुल आंसर यहां पर हो जाएगा गोबर ने खोड़ी से आगे कोसन नमबर सेविन सेखर एक जीवनी के पर्थम भाग के खंडों को पहले से बात के करम में लगाए आप जानते हैं सेखर एक जीवनी में दो भाग है पर्थम भाग में भी चार खंड और दुट्य भा सी उसा और इस्वर डी पुरूस और पारिस्थिति चार यहां पर आपको जवाब देना है कोसन नमबर सेविन का बताना है कि आप मारा जवाब को जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा सी ए बीडी देख लेते हैं एक बार सेखर एक जीवनी लगा हुआ है लेकिन मेरा मान इस पर नाम को नहीं नाम याद होने चाहिए है इस से लग कुछ नहीं है बद चारो खंडों के नाम आपतान देख लेते हैं तो आपको गलें कि दो भाग वन का क्या नाम है उत्तां भाट तु क्या नामिस अंग्रस भागवन कब परकासित होता 40 कई-कई-पर जो ए को आप भी देखने को में मिलता है ठीक है भाग 2 1944 में परकासित हुआ था भागवन में चार खंड है पहला खंड है उसा और इस्वर दूसरा खंड वीज और अंपूर थर परकिर्थी और पुरूस फोर्थ पुरूस और पारिस्थिति जो फोर्थ खंड का नाम है पर्थम भाग का व भार ससी और सेकर फोर धागे रस्या गुंजर ठीक है आगे चलता है खौसर नंबर एट जूटा सच उपन्यास के संबद में सत्य कथा ने पांच पॉइंट आपको बताने इन पांच में से क्या सही है क्या गलत है यह उपन्यास के भारत की विवाज나्र प्रस्भूमी पर लिखा गया है A बी पोइंट उपन्यास के प्रफंभा को नाम देश का भविश्ण है उपन्यास के परकासन वर्स 1958 परमुपात्र तारा करना जैदेपूरी एक चीज और याद रखेगा नाटक से क्यूंकि इस तरह का पौसन बन चुका है जैसे यहां पर परकासन वर्स लिखाया उन्ने सो अठावत इस भी में लिखाया और आपसे मालने पेपर पूछिया जुटासा चुपनियास का संबत में लिखी दिया इसका समय तो अगर आपको सनयाद है और आपको संबत निकालना है तो क्या करना होगा इसमें 57 पलस कर ठीक तो यहां पर क्या कहते हैं यह हमेशा ध्यान रखना अगर संबत में पूछले तो घबराना नहीं है सन आपको यादे सभी रचना होगा पाठ्ठे करम की आपको संबत में करने के लिए क्या करना होगा जो सन उसमें 57 पलस कर देना यह मैं इसलिए बता लिए हूँ क्यो हुच्छा जा चुका है वारा दूर दसर नाटक के बारे में ठीक है तो हो सकता हिल्बार उपन्यास का पूछले किसी उपन्यास का तो घबराना नहीं है वसमें यह पतोना चाहिए हमें सन या थे तो व्योप्ती सेवन कर देगे तो हमारा संबत में समय आ जाएगा जी बिल पर्थम भाग का नाम वतन और देश को पाइनर गलत है माइनर गलती्य आपके पेपर में जो है यह सूची वन है मैला आचल जूटा सच तमस कोदा सूची टू है पात्र जया नोरी पड़कासो लच्वी चार यहां पर ऑप्सन है जबाब दीजिएगा कॉसर नंबर नाइन का सॉरी बताइए कॉसर नंबर नाइन का जवाब दीजिए ओके हैपी बर्डे आपको वही जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्सन फोर मैला आचल लच्मी जूटा सच जया तमस परकासो गोदान नोगुरी ठीक है यह आपको पात्र मैच करने ते आगे कॉसन नंबर टेन ध्यान से पढ़कर जवाब देना कॉसन को ठीक है राग दर्वारि उपन्यास का लेखन किस वर्ष समागत हुआ चोसट बालर नहीं पूझा हो जय से ड़्ेसे लिखा जा रहा था तो कों से वर्ष में लिखकर समागत हुआ जवाब दीजे देखर आप दरवारी के बारे मां आपको चार्ट सं याद रखने और यह ना में कापर मिलता है राघ दरवारी की भूमिकर मैं मिलता है और बारी बात किया भी तक यहां से पेपर में कोस्षन नहीं बनाया और भूमिकर से आप जानते है कोशन बनते ही है तो यहां से 100 परसेंट कोशन बनेगा चार सन याद रखने है कौन कौन से रागदर्वारी लेखन लिखना कप परारम वहा 1964 में समाप कब वहा 1967 में परकासन कब वहा 1968 में और साइत्याकारमी कब मिला 1969 में ठीक है लिखना कप प्रारम वहा लेखन प्रारम कब वहा 1964 में लेखन समाप कब वहा 1967 में परकासन वर्स हमें पते ही होता है परकासित कब हुआ 1968 ठीक है और साइत्याकारमी कब मिला 1969 में यह चारों वर्स ना याद रखना यहां से डेफिनेटली आपके पेपर में कौस्टन बनेगा ठीक और यह मैं नहीं बतारी हूँ आपको लगे कि मैं पतनी खाल से कौस्टन बना दिया आपकी रागदरवारी उपनिया से आपकी पर्ठकरम में उसकी भूमिका की पहली ही लाइन है और आपकी जानकारी के लिए बता दो इस भूमिका से यह वाली पंक्तिया आपके पेपर मे में कोसन बनते हैं ठीक है एक है लो राज आगे चलते कोसन नमबर 11 तमस उपन्यास का कौन सा पात्र है जिसे सामपरताइक बनने का परसेक्षन दिया जाता है देवरत रनवीर सैनवाज इकवाल सिंग कोसन नमबर 11 बताइए जवाग दीजिए कोसन नमबर 11 का जी बिल्कोट आज़सर हमारा हो जाएगा रनवीर किसे दिया जाता है रनवीर को आगे चलता है कोसन नमबर 12 दया उनकी मुझ पर अधिक विट से जो मेरी कानी पड़े चित से रही भूल मुझ से जो इसमें कही बना अपनी पुस्तक में लेवे बही दया से किर्पा से छमा रीती से छिपावे बूरों को भले प्रीती से प्रोख पंक्ति देव्रानी जेठानी की कहानी अपन्यास के संबन्द में किसकी है आपको बताना gelir बच्चन सिंग गोरीधश सर्मा रांचन शुकल रांचदर तीवारी चार यहां पर जो है रायटर के नामें आपको बताना है जो है किसकी है यह देवरानी जेठानी उपनियास के संबंद में जी बिल्कुल यह है फुट राइटर की गोडिदत सर्मा ये भी का पर है देवरानी जेठानी की काहनि उपनियास की भूमिका में है ठीक है ये पंक्ति भूमिका मैं आपको सभी उपनियास की भूमिका लाइन बाइन पढ़ा रखी है ठीक है मेरे लिए धन केवल उन सुविदाओं का नाम है जिन में मैं अपना जीवन सार्थक कर सकूँ धन मेरे लिए बढ़ने और फलने फूलने वाली चीज नहीं केवल साधन है उपरोग पंक्ति गोडान उपनियास में किस पात्रकी है मालती मिस्टर मैता राय साब संपादक औंका नाथ पॉसन नमबर ठर्टी कि बताईएगा जवाब दीजिएगा है है कि मैंने बोलो तो नहीं था आपको जिनम दिन की बहुत-बहुत सुपकाम नहीं आपको कांसन हमारा हो जाएगा मिस्टर मैता वोडान उपनियास में किस पात्रकी यह पंक्ति मिस्टर मैता की है आगे चलते हैं question number 14 निमलिकित में से किस पात्र का संब्द राग दर्वारी उपनियास से नहीं है यानि कौन सा पात्र इन में से राग दर्वारी उपनियास का नहीं है आपको बताना है रंगनात लंगर गयादीन सलामत अली question number 14 बताईएगा जवाब लीजिए question number 14 का जी बिल्कुल answer हमारा हो जाएगा option और सलामत अली सलामत अली किस उपनियास का पात्र जिंदिगी नामा का ठीक आगे चलेगे question number 15 देवरानी जेठानी की कहानी उपनियास में किस सेर का वर्णन नहीं है मेरट बुलंग सेर हापूर कासि बताएगा question number 15 का जवाब दीजिएगा और आपको question अच्छे लग रहे हैं आपको मेरी जो मैरातन क्लास हो रही है अच्छी लग रही है तो इसको सेर कर दीजिए उन बच्चों तक पहुचा दीजिएगा जो यूजिसी नेट आपके त्यारी करें और जिनको इस क्लास के सब चरूरत भी है ठीक जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा कासी किस सेर का वर्णन नहीं है कासी का वर्णन नहीं है ठीक आगे चलेगे कोशन नंबर सोब्सक्राइगे सूची वन और सूची दो से सुमेलित कीजिक सूची वन में हमारे जो है उपन्यास सूची टुमयां उनकी जंग है गाउ का नापको उपन्यास में किस गाउ पर ठीक आपको बताना है उपनिया से मेला चल रागदरवारी गोदान धर्टी धन्य अपना गउए सिपाल गंज मेरी गंज गोड़े वहागाओ सेमरी गउचार ओप्सन है जबाब दीजिएगा पॉसन नमपर 16 का जबाब दीजिएगा पताईएगा क्या हमारा जबाब होगा जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा ओप्सन बन मैला चल मेरी गंज रागदरवारी शिपाल गंज कोड़ान सेमरी गउचार धर्टी धन्य अपना गोड़े वहागाओ आगे चलते कॉसन नमपर 17 मेरा यह उपन्यास मेरी किसोरा वस्था की घुच एव श्मर्णी श्मर्तियों और उनके दावन में छिपी एक एदम में वेधना की उपज है किस उपन्यास की भूमिका में है मैला अचल धरती धन्य अपना देवरानी जेठानी की कानी मानस का हांस सेखर एक जीवनी कॉसन नमबर 17 का आपको जवाब देना है किस उपन्यास की भूमिका में पंगती है आपको बताना है पॉसर नमबर 17 जवाब दीजिए जी बिल्गों आंसर हमाना हो जाएगा धरती धन्य अपनों पन्यास की भूमिका से है यह भूमिका है किस नाम से मेरी और से ठीक है किस ने लिखिए है कुद डाइटर ने लिखि है जक्ति चंद्र जी गए उपन्यास से धरती धन्य अपना उसकी पहली ही यह लाइन है और इसमें वेद्न सब्याना इससे आप कंफ्यूज हो सकते हो कि कई यह पंगती सेखर एक जीवनी की तो नहीं है तो ध्यान रखिएगा यह वाली पंगती किसकी है धरती धन्यास की ह है और यह उपन्यास जो है हरी जन दलित पर जो दलित जीवन होता है उस पर लिखा गया तो पंगती कौन से उपन्यास से आपको बतानी है गोदान जूट असज रागदरवारी तमस कौसन नमबर 18 जबाब दीजिए बताईए जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन टू जूटा सर्च उपन्यास की यह पंगती है आगे चलेगे कौसन नमबर 19 मां हमेशा कहते हूं जितने जोड़ उपन्यास परने है जो उनके राइटर है जो उपन्यास कार है उनके आपको सभ प्रेट नहीं लगी हूई है उन रचनाकार की रचनाओं से कुछन बनते हैं भिस्ण सानी के उपन्यास पर लाद के करब में लगा इए जहरोका उन्तो बसंति कडिया नीलो निलीमा निलोपर पांच उपन्यास है पहले से बात के करब में लगाना है चार जबाब दीजिए बताइए जबाब दीजिए जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा A D C B E देख लेते हैं विश्मसानी के सभी उपन्यार सबसे पहले जरोका 1967 कडिया 1970 तमस्कत हमें सब कुस याद होना चाहिए हमारे पाठ्टे कर्म को पन्यार से 1973 बसंती 1980 मयादास की मारी 1988 कुंतो 1993 निलू निली वानिलो पर दो अचार ठीक आगे चलते है कोसर नमबर 20 मेरे लिए धन केवल उस विदाओं का नाम है जिन में मैं अपना जीवन सार्थक कर सकूँ धन मेरे लिए बढ़ने और फलने भूलने वाली चीज नहीं है केवल साधन है उप्रोक पंग्ति गोदान उपन्यास में किस पात्र की है आपको बताना है मालती मिश्टर मैता राय साहब संपादक ओंकार नाद कोसर नमबर 20 जवाब दीजी क्या हमारा जवाब होगा जी ब यह नए पैटन का कोशन और आपके पेपर में बन रहा है यहां से पिछली 18 जून वाले पेपर में भी आया तो उससे पहले दिसंबर वाले पेपर में भी पूछ गया था इस पैटन पर निम्रंकित पात्र अलग-अलग उपन्यासों के हैं पात्रों को तत्त संबंदी उप पूपन्यास के परकासन वर्स परकासन वर्स के आदार पर आपको करम से लगाना है कि ब्रजकिसोर सरसुकलाल वालती कमली अगोर भैरव बताएए चार ओप्शन है आपर जबाब दीजिएगा और सब्सक्राइब नमबर ट्विंटीवन का जी पिल्कुल आंसर अपरा हो जाएगा बी-ए-सी-ई-टिक सबसे पहले यह देखेंगे यह पात्र है क्यों से उपन्यास के ठीक है सरसुकलाल देवरानी जेठानी की कहानी फिर उस ब्रजकिसोर परिक्षगुरूम्निसोब्यासी मालती गोदान कमली मैलाचल अगवर भैर सबसे पहले आपको लिख लेना है तोसा पात्र किस उपन्यास का उसके बाद उनका परिक्षगुरूंट निग्राबर में और मैच कर लेना जो पहले इसको पहले लिख लेना है जैसे सबसे पहले क्या अगा देवरानी जेठानी की कानी 870B उसके बाद आएगा लेकर पात्र वाले कोस्टन आपके न 550 एप अगर आमें पता होगा कि यह कौन से पत्र है तो यह परकासन में जेन करम से लगा पाईगी है पैणे श्रबेजा'll जाते हैं कि आपके उत्र करम से पत्र कौर्ण तो यह बीजन कड़ते निकल जाते हैं रेवरानी जेठानी की कार्णी अठाया सो सत्तर परिक्सबुरू अठाया सो ब्यासी वोदान उन्मिसो च्छतिस सेकर एक जीवनी भागवन जैसा कि मापको बता चुकिंग फोर्टी एंपोर्टी वर बान बटकी आदू कथा 46 मैला आजल 54 जूटा सच दोबा रागदरवारी 1968 आपका बंटी 1971 मानस का हंस 1972 धर्ती धन्य अपना 1972 दोनों का क्या है सेम एर है 1972 तमस 1973 जिंदगी नामा 1979 1989 ठीक आगे चलता है कॉसन नंबर 22 सेखर एक जीवनी उपनियास के इस्तरी पात्र है आपको बताना है इन में से कोन इस्तरी पात्र है सेखर एक जीव जिवनी उपनियास के पाच यहां पर पॉइंट है ससी सांती सरस्वती खमली लच्छु आपको बताना है चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा क्या हमारा जवाब होगा जी बिल्कुल आंसर हो जाएगा एबी सी ससी सांती सरस्वती तीन हो जो है सेकर एक जीवनी उपनियास के स्तरी बात्र है कोसर नमबर 23 स्वाभाविक पर भी नियंत्रन जोड़ी होता है सयमी संस्किर्ति है वैबार रूड़ी बनकर संस्किर्ति कहलाता है उप्रोप पंक्ति जोटा सच उपनियास में किस पात्र की है नैयर नबू महाजन पीएस गिल्ड कोसर नमबर 23 जवाब दीजिएगा बताएगा जी बिल्कुल आंसर हमरा क्या हो जाएगा नैयर किस पात्र किया यह याद रखेगा इंपोर्टेंट है इससे पहले हमारी कुईटी किलास तो उसमें पीएस गिल्ड बता जियता है जो की गलत था हांसर हमारा सही क्या है किसकी पंक्ति यह नैयर की पंक्ति इसको सही कर लीजिए गा उसमें कितने में ब्याद रखेगा अगर कि अधियाजर कि किटने अधियाई तो पस हमें संख्या याद होनी चाहिए कितने खंड है 49 खंड है मानस के आंस उपन्यास में कि लिए सब्सक्राइब देना है को सब्सक्राइब करें कि बिल्कुल आंसर यहां पर हमारा हो जाएगा एबी सी रुपन बावू लंगर राध्यला ठीक है दो बच्चे पात्र स्वान सिंग और मिर्दा दी किसके तमस उपन्यास के पात्र है ठीक है कॉसन नमबर ट्वंटिसिक्स इजी कॉसन है लेकिन इंपोर्टेंट कॉसन है यह पंक्ति ऐसी है आपके नेटी नहीं कोई भी आज़्जाम देने जा रहे हो यह पंक्ति घूमती फिरती रहती है सब आज़्जाम में इसमें फूल भी है सूल भी दूल भी है गुलाब भी कीचर भी है चंदन भी सुन्दरता भी है कुरूपता भी मैं किसी से दामन बचाकर निकल नहीं पाया उप्रोप पंक्ति मेला आजल उपन्यास के संबद में किसकी है बच्चन सिंग गौरीदत सर्मा रामचंदर सुख सब्सक्राइब बहुता है फरनिषवन्हाथ रेनो के से चताले सब्सक्राइब कि यह पंक्ति यह पन्यास नात्रेंग्ट ऑगे चलते नमबर यहांपर आगे चले जिसे पहले हैं बार भूमिका बता देती हुए फनिशनात्रेंग्स पुर्यास में पुर्यास में पुर्यास नहीं पर रहे हो तो जो पुर्यास की भूमिका है उनको सुनुवाद में मैं पुर्यास के आपके कोसन काफी अत्तक हल हो जाएगे आगे कोसन नमबर 27 जान देने का अर्थ है साथ रहकर निभाग करना एक बार हाथ पकड़कर उम्र भर निभाग करते रहना चाए दुनिया कुछ के चाए माबाब भाई बंद घरद्वार सब कुछ छोड़ना पड़े उपनियास पंक्ति गोदान उपजनियास में किसने किस से कही है मालती ने मिस्टर मैता से मिस्टर मैरता ने मालती से जुनिया ने गोबर से जुनिया ने ओरी से कौसर नमबर 27 बताइए जबाब दीजिए जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा क्या जुनिया ने गोबर से कही आगे कौसर नमबर 28 तरक से विद्वेस बढ़त है विद्वेस से हिंसा पनप्ति है और हिंसा से मनुस्यता का विद्वन्स होता है उप्रोप पंक्ति बानबट की आत्मकथा उपन्यास में किस पात्र की है अगोर पैरफ आचार्यपत सुचारित विर्वति वज्रक चार पात्र है आपको पताना है कौसर नमबर 28 का जवाब देना है क्या हमारा जवाब होगा बताईएगा जवाब दीजिएगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ओप्सन टू आचारियपत्र आगे कोसर नमबर 29 तमस उपन्यास के पात्र है रनवीर गंगा राम मेगा भगत इंद्र रगुनाथ इन पाच में से कौन तमस उपन्यास के पात्र है आपको बताना है चार ओप्सन है जवाब दीजिए बताये ह Tech पात्र से आपके अलग-ठiros लेकर आपको एक जंगे कहानी के विपात्र करवा दियो एक पात्र वाल विपन्यास और अच्छे से दूबारे दुवीजन हो जाएगा जी बिल्कुल आंसोर अमाना हो जाएगा A.D.E. रनवीर इंदर प्रगुनात ठीक है आगे चलता है कॉस्सन नम्बर थर्टी जिंदिकी नामा उपन्यास के पात्र हैं कुन्नी सपुन चन्नी डेस्मा नजीर पात्र आपको बताना है जिंदिकी नाम उपन्यास के कौन से पात जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा option one केवल c d e चन्नी रेसमा नजीद ये तीनों जो है जिन्दिकी नामों पन्यास के पातल है को साथ नमबर थर्टी वर निमलेके उपन्यासों को परकासन वर्सक अनुसार पहले से बात के करम में लगाएं पारच उपन्यास आपके पात्त करम के उपन्यास है जल्दी जल्दी आंसवर देदो इजी फॉसन है लेकिन याद रखिएगा जो आपके पर्ट करम की रिचना ह इनका करम पूछा जाता है चाहे नाटक की रचनाओं का पूछो वो पन्यास के पूछो खाने के पूछो ठीक है कवीता का करम पूछो एक पॉसन आपके पेपर में आसे बनता ही है जी बिलबोर आंसर हमारा हो जाएगा बी ए ए टी सी सबसे पहले पर एकसर गुरू अठाया सो ब्यासी मैला आचल उनने सो चोवर आपका बनती उनने सो इक तर मानस का हांस उनने सो बाहतर और तमस उनने सो तीहतर ठीक यहापर लिखा हुआ भी है सबका हम देखकर आभी चु मानस का हंस उनने संबन में सत्य कथन हैं पाच पॉंट आपको बताना है क्या सही है त्या गलत है यह उनने से जीवन पर अधारित है इस उननने से जनम से लेकर राम नाम के मालक में लीन होने की कथा है हिंदी उन्याजों में किलाज़ prior rate का संबन पाच चुका है तुसिदाज्जी को E पॉइंट यह दूसिदाज्जी को सामनिय Понप पर इसके रूप में नहीं दिखाया गयर है चाल को ओप्सन है कॉड बनाकर आपको जवाब देना है पॉसर नमबर धिटीतू जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा A B C तीनों कोईंट सही है पड़कासना 72 और सामान ने पुरूस के रूप में नहीं दिखाया गया अगर नहीं घटा देगे तो हमारा सही कोईंट बन जाएगा फिरे का नमबर 33 बाण बटके आधर कथा उपन्याज के संबद में सत्य कथन है उपन्याज में ट्विट्टी फरूपश्वास है उपन्याज का प्राराम कथा मुख से और उपशंगार से होता है इसमें तीन परमुख पाद्र है बाणबर्ट भठतीनियो निपोनिका पड़ प्रचाइए बिल्कुल फांसर हो जाएगा बीसी इपर कासर परस 46 और कितने उच्वास है इसमें 20 उच्वास है 20 उच्वास है और इससे अलग परारम कथा मुख से होता है 20 से अलग है कथा मुख और उच्वास कितने 20 पहली बात तो यहीं आद रखना बानभट के आदम कथा उपनियास का विवाजन किस्में किया गया है उच्वास में किया गया है कितने उच्वास है 20 कि लिए आगे कोसन नमबर 34 बानभट के आदम कथा हर्सकाली सब्व्यतायवं संस्कृति का जीवन दस्तवेज नहीं है कथन टू क्या रहा है उपन बानभट का असली नाम दक्स था आपको पताना है क्या सही है क्या गलत है चार उप्सन है जवाब दीजिएगा कोसन नमबर 34 का कि बताइए जवाब दीजिएगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा एक गलत है दो सही है कथने गलत है क्यों क्योंकि इसमें हर्सकाली सब्व्यता और संस्कृति का जीवन दख्तवेज है अगर नई इस सब्द को अठा दे तो यह पॉइंट हमारा सही हो जाएगा और बानबटकास लिनाम दक्स था यह बिलकुल सही पॉइंट है आगे कॉसन नमबर 35 साधरन्त है जिन इस्तिर्यों को चंचल और कुल बरस्टा माना जाता है उनमें एक दैवी सब्सक्ति भी होती है यह बात लोग भूल जाते हैं मैं नहीं भूलता मैं इस प्री सरीर को देर मंदिर के समान पवित्र वांता हुन। प्रोप पंक्ति कि सुपनियास की है आपको बताना है गोदान बानबटकी आत्म कता मानस का हांस मैला आचक बताईएगा जवाब दीजिएगा उसर नमबर 35 जी विल्कुर आउस्वर हो जाएगा बानबटकी आत्म कता है पॉसर नमबर 36 अगर आप अगर परजा आपस में लड़े तो सासक को किस बात का खत्रा है उप्रोप पंक्ति कि सुपनियास की है बहुत ही मैद्पूल पंक्तिया यह भी बताईएगा कौन से पात रखी है जबाणिया और यदे आपको पताए कोंसे पात्रीन जवाब बताएगा बौधान बानबटकी आत्म कता मानश कहांस मैला आचल तमस भीकुर यह यह फैंज़े फन्हीट थे तमस उपनियास को किस पात्र को या लाच्छल पर जीशेत की है egan कि कुए ब्याद लखेगा कौन से पात्र की पंगती है आगे कॉसर नमबर 37 वेदना में एक सकती है जो दिरिख्टी देती है जो यादना में है वह दर्ष्टा हो सकता है पुपरोक पंगती किसकी है बच्चन सिंग अग्या रामचन सुकल फनिसोनात रेलू जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा अग्या की पंगती है और यह भी जो सेखर एक जीवनी आना उपनियास उसकी भूमिका की है ठीक है पहली पंगती है यही से सुरू होती है इंपोर्टेंट पंगती है बहुत आगे कॉसर नमबर 38 सच को कलबना से रंग कर उसी जन गाय को सोप राओ जो सदा जूट से ठगा जाकर भी सच के लिए अपनी निश्ठा और उसकी और बढ़ने का सास नहीं छोड़ता पंगती किस उपनियास के संबद में आपको बताना है मैला अचल धरती धर्न अपना देवरानी जेठानी की कानी मानस का हंस जूटा सच कॉस जी बिल्कुत आंसर हमारा हो जाएगा जूटा सच उपनियास की पंगते हैं जैसे हम उपनियास को ओपन करते हैं हमको यह समर्पन के नाम से पंगती मिलती है फुद राइटर किया है राइटर को ने जूटा सच की यस्पा तीक है इस तरह है कि हमें चीजे देखनी में भले हम पूड़ो पनियास ना पढ़ लेगो क्योंकि यहां से कॉस्टन बनते हैं ठीक आगे चलेगे कॉस्टन नमबर 39 अपनी भासा में नई चाल की पुस्तक है उप्रोग पंगती परिक्षगुरू पनियास के संबद में किस की है किसने काया कि अपनी भासा में नई चाल की पुस्तक है इंपोर्टेंट कॉस्टन है कि बच्चन सिंग अग्या लाला शरी निवास ता रामचंग सुक्ल फनिश्वर्नात रेनू जी बिलकुल आंस्वर हमारा हो जाएगा किसने काया लाला शरी निवास तास खुद राइटर ने काया और यह परिक्षगुरू पनियास की भूमिका में फूदेश्वर्न जो इसके राइटर राइटर निवास तास नो निकाया ठीक है यह में रामचंग तिवारी वाली ब पूचा जा सकता है यह पंगती अपनी भास में नई चाल की पुस्तक है किस रचना से संबंध है तो कौनसी रचना प्रिक्षगुरू ठीक है कौसन कैसे भी घुमा कर पूचा जा सकता है को सनन सेब में यही सेखर एक जीवनी की बुनियात की काणिया आप कहेगे कि यह तो है और अपनी धार्णा की पुष्टी के लिए फर्सपे के हिंदी नाम के सरण लेता हूँ दर्शन उप्रोग पंक्ति सेकर एक जीवन्य उपन्यास के संबद में किसकी है आपको बताना है बच्चन सिंग अग्या रामचन सुक्ल फनिसोनात रेनी कौसर नमबर फोर्टी जी यह अग्या की पंक्ति है देख सकते इसकी भूमिका में हमें मिलती है सेकर एक जीवन्य उपन्यास की भूमिका काफी बढ़िया है लेकिन इंपोटेंट है आगे चलते है कौसर नमबर फोर्टी वर्ट फनिस्वनात रेनी के उपन्यास को पहले से बाद के करम में लगाई यह पाच यहां पर उपन्यास है पहले से बाद के करम में आपको लगाना है जुलूस पर्ति परी कथा कितने चोड़ाए पल्टु बावु रोड मैला आचक चार ओप्सन है जबाब दीजिएगा औसन न जी बिलकुल आंसर हो जाएगा E B A C D देख लेते हैं 359 के सभ्यूपनिया सेहां पर लिकोए मैला आचल 1904 परती परिकथा 1907 दिर्क तपा 1963 जुलूस 1965 कितने चोड़ाए 1966 पल्टु बाबु रोड़ 1989 राम रतन राय उनने सो इत्यातर आगे चलते हैं कौन्यास की रचना में अमरितलाल नागर ने निम्न पुष्टकों से सहयोग लिया आपको बताना है कौन-कौन से पुष्टक का सहयोग लिया है लोकवादी तुर्सिदास तुर्सिदास अकबर बाबर कासी का इत्यात चार ओप्सन है यह इस तरह का कौसन आपके पेपर में पूछा जा चुका औ आपके पेपर में जब हम मानस के अंस उपन्यास की भूमिका पड़ते हैं उसमें चीज बिल्कुल के लिए लिए लिखी हुई है जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा ओप्सन टू बी सी तुर्सिदास अकबर बाबर टिक आगे चलता है कौसर नमबर 43 मानस का हंस उपन्यास का लेकर किस वर्स में आरम किया है 64 70 71 72 फिर वही बार उपन्यास का लेखट करहरम पूछा है कि लिखना करहरम क्या था यह नहीं पूछा परकासन वर्स परकासन वर्स तो सबको पता है इसका क्या है 72 72 मत बताइएगा ठीक है कन्फ्यूज मत होईएगा यह बताएगा लेकर करहा हो अनसर हो जाएगा 71 में लि व्हुमिकाय ठीक है यह उपनियाद 4 जून सन 1971 क्या बतारें चार जून भवन अयोध्या ठीक है आरम करके समाप्त कब वह था ये 23 मार्च 1972 को दोनों इंपोटेंट है प्रारम कब वह चार जून 1971 समाप्त कब वह 23 मार्च 1972 कहा पर हुआ राम नुम्मी के दिन लक्नव में पूरा हुआ प्रारम का पर हुआ था तुर्सी समारक भवन अयोध्या में और समाप्त का पर हुआ लखनोंगी ठीक है यह इंपोटेंट था पूइंट एक कौन कौन सी पुस्तक का सहयों के लिए तो यहां पर बताते हैं मोती चंद्र लिखित कासी का इत्यास राहुसान किर्द्यान लिखित इसमें आपर यह जो आंसर है B C E है तुर्सी दास अकबर और कासी का इत्यास ठीक है मोती चंद्र लिखित कासी का इत्यास राहुसान किर्द्यान लिखित अकबर उससे अलग तुर्षी दास और तुर्सी कावे मिमान सा इने चार रचनाओं की साहे तर लिक कौन कौन सी कासी का इत्यास अकबर, तुर्सी दास तुर्सी काव्य मिमान साथ इसमें बिलकूर सही है जब आप B, C, E है वो मैंने मार के आपर बाबर कर जिया था गलती से तुर्सी दास, अकबर, कासी का इत्यास इन तीन पुस्तक और फोर्द कौन सी पुस्तक है तुर्सी काव्य मिमान साथ इन चार पुस्तक की साहितली लिखने में ठीक है आगे चलते हैं पॉस्टन नमबर फोर्टीफोर इत्यास इस बात का गवाह है किस महीमा में सक्ति की उपेक्सा करने वाले सामराज्य नर्स हो गए यह कतन किस उपन्यास से आपको बताना है मैला अचल धर्टीधन अपना बानबठ की आदम कता मानस का हंस सेखर एक जीवनि यह पंगती किस उपन्यास से है यह कतन किस उपन्यास से आपको बताना है कोस्टन नमबर फोर्टीफोर जी बिल्कूर आंसर हमारा हो जाएगा बानभट की आदि कथा कोसा नमबर 45 इथियास जो नहीं है और इथियास जो है वह नहीं जो हुकूमतों की तक्त काओं में परमानों सबूतों के साथ एतियासिक खातों में दर्ज कर सुरक्षित कर दिया जाता है उप्रोग पंक्ति किस उपनियास के मेला अचल धर्ती धन्य अपना जिन्दिगी नामा मानस का हांस करन्फ्यूजन नहीं है वह मार ग्रलत हो गया तो लिखा तो सही था नौसमेंट ठीक है कॉसर नमबर 45 जी बिल्कुत आंसर नहीं पर हमारा हो जाएगा क्या जिन्दिगी नामों कुन्यास की पंक्ति है आगे चलते हैं कॉसर नमबर 46 इसमें लेकक ने पंजाब के साधन इन प्राश्रिद एपर फाग्यवादी और सताब्दियों से अनेक परकार के अभावों से जूज रहे हरी जनों के उत्पीरन की कथा लिखी है यह पंक्ति किस उपन्यास के संबद में कौन से उपन्यास के विशेवस्तु है आपको बताना है ठीक है मैला अचल धर्ती धन्यापना जिंदगी नामा मानस कहांस जूटा सज फॉसर नमबर 46 जिह बिल्कूल कि उपन्यास के घर्डी धन्यापना राम चन्ति वाली बुपक यह पर्धेंट चलते को सनवा कुर्टी सेवड देवडानी जीठानी इसमर देवडानी जेठानी की कानी उपन्यास को हिंड का पठ्थम उपन्यास किसने माना रामचन सुख्ल गोपाल राइ गोडीदत विजय संकरमल आपके बहुत इजी लग रहा होगा लेकिन यकीन माने इस तारे के कौशन भी पेपर में बन जाते हैं ठीक है इजी पूखे जाते है पेपर में आज थो । यह सारे आर्ड कौशन पूखे जाते हैं प्रताइए जवाब दीचे जी पिल्कुर आंसर हमारा हो जाएगा गोपाल राइव आगे पर एकसा गुरु पन्यास को हिंदी का पर्थमु पन्यास किसने माना सुकल गोपाल राइव गोड़ीदत विजय संकर मल जवाब दीचे बताइए जी बिल्कुर किसने माना रामचंद्र सुकल गोपाल राइव गोड़ीदत विजय संकर मल पॉस्टन नंबर ओर्टीनाइड जी बिल्कुर जवाब हो जाएगा मारा जांचंद्र सुकल देख लेते हैं हिंदी के पर्थम उपन्यास उपन्यास का रहां परिष्ट पन्यास देखो देवरांजी ठानी की कानी को किसने माना पर्थम उपन्यास गोपाल राइव भाग् परीक्सागुर्ण को किसने माना राम्चंद सुकल लें या ढखेगा किसने किसको पर्थम उपन्यास मानाई ओर राइव जवर्वे गिधन उपन्यास को क्या वह मिंद्य आगे जबताब करना, specific क्या आ स्बुस्टील तief में किस पात्र किया आपको बताना है कि ब्रज की सोड जुनिलाल संबुद्याल मदन मोहन को सान नमबर फिब्टी मैंने सब जंगे से बनाए है पांडे वाली बन लाइनर महां से बनाए है सारी बुक से बनाए है ऑठेंटिक बुक से भी बन लाइनर बुक से और जो मूल टैस आपके पैटकराम में लगा हुआ है जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा प्रज किसोड आगे चलते कौसर नमबर फिब्टी वन बान बठकी आत्म कथा है एक प्रेम कथा संगर्ष कथा मनोविज्ञान कथा जीवन मुल्यों पर आधारित उदात प्रेम कथा कौसर नमबर फिब्टी वन जबाब दीजे बान बान बठकी आत्म कथा जीवन मुल्यों पर आधारित उद्दात प्रेम कथा कौसर नमबर फिब्टी वन बान बठकी आत्म किस पत्रिका में परकासित हुई विशाल बारत खांस रुपाव हिंदी नम जीवन फिब्टी तो बताईए जबाब दीजिए बिल्कुर आंस्वर हमारा हो जाएगा विशाल भारत आगे चलते हैं कौसर नमबर फिब्टी त्री इस तरह की सफलता पुरुष को बानने में किन्तों सार्थपता पुरुष की मुक्ति में हैं बान बठके आत्म कथा में किसका है आपको बतान है बटिनी निपुनिगा मामाया भैर्वी सूचरीदा अगर्टी अगर्टी बिल्कुर आंस्वर हो जाएगा किसकी पंक्तिया मामाया भैर्वी की पॉसन नबर 54 देवरानी जेठानी की कार्णी उपनियास के पात्र है आपको बताने पाज में से कौन-कौन है टिकट नारायन हरसाई काबली राम परसाद मजोली प्रटेश्वरी लाग अमरपार सिख चार ओप्सन है कोड बनाकर जबाब देना है कौन-कौन से देवरानी जेठानी कार्णी उपनियास के पात्र हैं पताइएगा जबाब दीजिएगा जी बिल्कुल पांसर हो जाएगा A B C टिकट नारायन हरसाई काबली राम परसाद मजोली प्रटेश्वरी लालो रामरपाल सिंग को ने बोदा अनुपनियास के बाद पर ठीक आगे कोसर नमबर 55 जोटा सचुपनियास के स्त्री पात्र है परमिला उर्मिला बंती सीता मोहनी चार ओप्सन है जवाब देना है कि जोटा सचुपनियास के कौन कौन से स्त्री पात्र है कोसर नमबर 55 जवाब दीजिएगा बताइगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा बी सी टी पूरिमिला बंती सीता आगे चलते हैं कॉसर नमबर 56 इस्तरियों को पढ़ने पराने के लिए जितनी पुस्तके लिखी गई है यह सब अपने अपने धंग और रीती से अच्छी है प्रंतु मैंने इस कानी को नए रंग धंग से लिखा है मुझको निश्य है कि दोनों इस्तरी पुरूज इसको पढ़कर अती परसंग होके और बहुत लाग उठाएगे उपरोग पंक्ति किस उपनियास के विशा में आपको बतानी है मैला अचन प्रेक्सा गुरू देवराने जेठानी की कानी मालस का हंस खौसर घ telling सर्था शोन हमारा ऊझाय कानी किस फिर्राश बंद की कानी उपनियास से हैता है आ कि पॉसर नमबर 57 आपका Ben radical पंयास के बाल पात्रे नहीं आ को बताना ने बहुत पात्रे नहीं है चीनू, परमिला, मीरा, अजय, जोध पाज पात्र आपको बताने इन में से कौन बाल पात्र नहीं है चार ओप्सन है जबाब दीजिएगा कॉसन नमबर 57 जी, आंसर हमारा हो जाएगा, बी, सी, डी, परमिला, मीरा, आजय, पात्र है यह आपका परिंट उपन्यास के लेकिन बाल पात्र नहीं है आगे कॉसर नमबर 58 धरती धन्या अपना उपन्यास लिखने के लिए जगदीज चंद को किस ने प्रेरित किया सोम आनंद ने, स्री गुरु कोविं सिंग जी ने, गुरु अंगद ने, गोविं नील आनी जी ने, कॉसर नमबर 58 जी, आंसर हमारा हो जाएगा सोम आनंद ने, ऐसी चीज़ा में उपन्यास में बिलकुँ प्रहरम में मिल जाते है, उपन्यास उपन करते है, तो लिखा हुआ है, सोम आनंद को, जिनके सहयोग ने, मेरी सो रही, स्रीजल चेतन को पुनर जागरित करके, या उपन्यास लिख करती दंड़ अपना लिखने के लिए किसने प्रेरित क्या है, ये खुद राइटर बता रहे है कि सोम आनंद ने, ठीक है, कोसर नमबर 59, यदि किसी को पंजाब परदेश की संस्किर्थी रैंसें, चाल धाल, डीति रिवाज की जांगारी प्राप्त करनी हो, इथ्यास की ब अच्छा हो, तो जिन्दिगी नाम से अन्यत में जाने की आवसकता नहीं, जिन्दिगी नाम उपन्यास के संबन में उपरोग पंग्ति किस आलोचक ये आपको बताना है, बच्चन सिंग, गोरीदस सर्मा, रामचन सुकल, देवराज, उपाध्या, कॉसर नमबर 59 का आपको जी मैं, बिल्कुल, आंसर हमारा हो जाएगा, देवराज, उपाध्या, किसने का है ये कथन, जिन्दिगी नाम उपन्यास के संबन में, देवराज, उपाध्या, कॉसर नमबर 60 है, बान बठक्या आपकता उपन्यास के पात्र है, बिर्वति वज्र, मदंसरी, रागबन, चारु श्मिता, सदसिव, चार ओप्सन है, जबाद दीजेगा, कॉसर नमबर 60 का क्या हमारा जबाब होगा, बताएगा, जबाद दीजेगा, जी बिल्कुल, आंसर हमारा होगा, A, B, D, विर्वति वज्र, मदंसरी, चारु श्मिता, आगे, कॉसर नमबर 61, प्रेम ने मनुस्य को मनुस्य बनाया, भै ने उसे समाज का रूप दिया, एंकार न उसे रास्ट में संगठित कर दिया, उप्रोप पंक्ती कौन से उपन्यास में आपको बतानी है, सेकर एक जीवनी, परिक्सा गुरू, चूटा सच, तमस, कॉसर नमबर 61, जी बिल्कुल, यह पंक्ती है, सेकर एक जीवनी, उपन्यास में, आगे, कॉसर नमबर 62, संसार का आदर्स व्यक्ति, व्यक्ति नहीं है, वह एक टाइप है, और संसार चाता है, कि सरपर्थम, आवसर पर ही, पर्ते एक व्यक्ति को ठोक, पीट कर, उसका व्यक्ति पुचल कर, उसे उस टाइप में सम्मिलित कर लिया जाए, उसे मूल रचना नहीं रहने देकर, एक पर्तिलीपी मात्र बना दिया जाए, उप्रोक पंक्ती कौन से उपन्यास में है, सेकर एक जीवनी, परिक्सा गुडू, जूटा सच, तमस, पॉसर नमबर पासट, जवाब दी जीव, आंसर हो जाएगा, किस उपन्यास के है, सेकर एक जीवनी उपन्यास के पहुंगती है, आगे एक उसर नमबर 63, तमस उपन्यास के पातर इंदरी की उम्रे है, क्या उम्रे आपको बताना है, 11 वर्स, 12 वर्स, 13 वर्स, 14 वर्स, उसर नमबर 63, तमस उपन्यास के पातर इंदरी की उम्रे है, जी बिल्कुल, आंस्वर हमारे हो जाएगा कितनी है, 12 वर्स आगे चलते है, कोसर नमबर 64, सेखर एक जीवनी उपनियास में पुत्ते का नाम था, क्या था पुत्ते नाम का नाम आपको बताना है, सेखर तैमूर आजाद नहूर जी बिल्कुल, आंस्वर क्या हो जाएगा, तैमूर था, देख सकते हैं, उपनियास का ही पेज है, उसमें बताते हैं, कुत्ते का नाम था तैमूर, सेखर उसे विसेश प्यार नहीं करता था, किन्तु कुत्ता सदा उसके पीछे रहता था, तो यह नाम याद रखेगा इस तर सेखर एक जी बनियास में सेखर का पूरा नाम था, चंद्र सेखर पंडित, चंद्र सेखर आजाद पंडित, पंडित भगत, आजाद भगत, बताएगा, जवाब दीजीगा, तीन, बिल्कुल, आंसर हमारा हो जाएगा, चंद्र सेखर आजाद पंडित, तेख सकते हैं, यहापर, सेखर को अपना पूरा नाम लिखना हो, तो लिखना पड़ता था, चंद्र सेखर अजाद पंडित, ओ, यहापर मैंने आजाद लिख दिया, क्या था पूरा नाम, चंद्र सेखर हरीदत पंडित, यह अंग्रेजी में कहेतों, चंद्र सेखर हरीदत पंडित, तो यह पूरा नाम याद रखेगा, क्या नाम था, चंद्र सेखर हरीदत पंडित, ठीक है, क्लिया, चंद्र सेखर हरीदत पंडित, ठीक है, क्लिया, चंद कुछले जाकर न सो गए हैं, उनके जीवन में भी इतनी घटनाय हुई होगी कि एक सुन्दर उपन्यास बन सके, यति परते एक व्यक्ति अपनी जीवनी लिखने लगे, तो संसाल में सुन्दर पुस्तकों की कमी ने रहे, लेकिन तब जब हर एक को लिखना आता हो, मतलब लि कुंति कौन से उपन्यास में है, सेखर एक जीवनी परिक्सा बुरू जूटा सच तमस, आज ना मुझे फीवर है, ठीक है, तो इसलिए मुझे लग रहा है, फीवर में इसलिए मैं साथ में ऑठेंटिक सोर्स भी रग देते हूं, कि अगर कोई कॉसन में कुस टाइपिंग तो तुरंत सही हो जाए, एकदम देख ले, जी बिल्कुल, आंस्वर हो जाएगा सेखर एक जीवनी, आगे चलते है, कॉसर नमबर 67, गांधी जी ने यह कही नहीं का, कि कोई तुम पर हमला करे तो तुम उसका जवाब भी नहीं दो, प्रोक पंक्ति तमस उपन्यास में किस पात्र की है, आपको बताना है, गांधात, संकरलाल, कस्मीरी लाल, रनवीर, चार ओप्सन है, आपको जवाब देना है, तमस उपन्यास में किस पात्र की पंक्ति है, जी बिल्कुल, आंस्वर हमारा हो जाएगा, संकरलाल, किस पात्र की है, यह पंक्ति संकरलाल के है, किस उ पुराने संस्कारों का हम पर गहरा परवाव हैं बिलकुर सही बात है कि मजदूर मुसल्मान का सवाल तुम्हें परेशान नहीं करता उब्रोग पंग्दी तमस उपन्याद में किस पात्र किया है देवदत संकरलाल कस्मिरिलाल रर्वीर थोड़े से एक उसन बचया है उपन्याज के ठीक है सॉल करके ही जाएगे जी बिलकुर आंसर हमारा हो जाएगा देवदत आगे चलते हैं कॉसन नंबर 69 वियां के बिना जिंदिगी भी सुलगती लगरी की ही धर है जिसमें से सिर्व दुआ निकलते हैं विया आपको में आसु तो ला देता हैं लेकिन करमा इस नहीं पोचा तो अप्रोग पंग्दी धर्ति धन्याद्य अपना उपन्याज में किस से पंग्टी कहिए मिस्त्री ने काली से ओप्शन टू काली ने चोद्वी से और अप्शन थिरी मास्याने विसंदाज से और संता सिंग ने काली से कॉस्टन नंबर 69 जी मिस्त्री ने जो है काली से आगे कॉस्टन नंबर 70 मैं तो जमीन के इस टुक्रे को भी जायदाद नहीं समझता हूं मैं तो सिर्फ मलवे का मालिक हूं उप्रोग पंग्टी धर्ति धन्न अपन्यास में किसने किस्से के यह चारों अप्शन है बताईएगा जवाब जवाब दीजिएगा किसकी पंग्ती है जी आंसर होगा काली ने चोद्री से हो आगे कॉस्टन नंबर 71 तो जब भी मूँ खोलता है तो तेरी काली जवान पर मार्स और लेनिन का नाम होता है और जब यह पाद्री बोलता है तो यह की आवाज निकलती है वह भी एंजिल और इसा मसी की उप्रोग पंग्टी धर्ति धन्न अपनों पन्यास में किसने किस से कही है यह भी याद रख लेना जी आंसर हमारा हो जाएगा ओप्शन थिरी मास्याने विसंदस कि आप सब्सक्राइब सेवेंटी टू कि ऐसा ही होता है बोजी जैसा ही होता है अपने बोई सीचे पोदों से ऐसा ही मोग होता है बिलकुल संतान जैसा जहां एक बार लगाओ महां से उखारा नहीं जा दो अगे को फ्रोक पंक्तिया आपका बंटी कुद्टि पर्यास में किसमें किससे केही है आपको बताना है चार पूक्षन हैं ौप्षन म professionals कुनि बंटी से पुप्षन टू माली ने सब्सेए उफ्षन तिरी बंटी ने सब्सक्राइब से में में बेंटी बंटीशे में कि बिल्कुर आंसर हमारा हो जाएगा माली ने सपुन से कहा पॉसल नमबर 73 देख रही हूं जैसे जैसे तू बड़ा होता जा रहा है वैसे वैसे जिद्धी और धीक होता जा रहा है अच्छा है बद उर्वा सब के बीच मेरी पॉप्रोग पंक्ति आपको में किसने किस से कहिए आपको बताना है चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा कोसन नमबर 73 जी बिल्कुर आंसर हमारा हो जाएगा सपुनने का पंटी से का आजे कॉसन नमबर 74 यस पाल के उपन्यास को पहले से बाद की करम में लगाई दिव्या पाठि काम्रेद अप सराकस झाप तेरी मेरी उसकी बाद दादा कॉम्रेद पाच उपन्यास थे चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा कॉसन नमबर 74 पह आपको किलास अच्छी लग रही है यूच्छ लग रही है तो बहुत किलास को जो है जरून कर दीजिए गाटिक है रह Medicaid सबसे पहले किजा जरून के सारे उपनियास यहां पर ठेखे। दादा कामरेर नियुक्तालिस दे तरोई नियुक्ति दियुक्तालिस पार्टी काम रियुकिन मनुस्य के रूप नियुक्त अमीदा धुनिज्स चप्पन जूता सच रह एं महीं है हमारे पर पैट्ट्ट करूं के उपनियां से भागवन उनेसो ठावर भागदू adult तेरी मेरी उसके बहुत इंपोटेंट है प्रकास नवर्स पेपर में पूछा जाता है तो इसका त्यान रखेगा मेरी तेरी उसकी बात 1974 किसका उपनियास है यस पार का कि आगे चलेगे फॉसर नंबर सेवेंटीफाइब अंडिल नागर की उपनियास को पहले से बात के करम में लगाना A. पूंद और समुद्र B. सत्कंज के मोरे C. घंजन्यान D. अम्रित और विस E. पीडिया Question No. 75 बताईएगा जबाब दीचिएगा जी बिल्गोब A. B. D. C. E. पूंद और समुद्र फिर सत्कंज के मोरे अम्रित और विस खंजन्यान यह याद रखेगा यह भी जीवनिक बड़क उपनियास है सूर्दास के जीवन पर है मानस का अंस्ता आपके पर्ठेगरम में लगा हुए अम्रित लाल नागर वो तूर्सी दास के जीवन पर है खंजन्यान सूर्दास के जीवन पर है उसके बाद आएगा पीडिया देख लेते हैं अम्रित लाल नागर के सभी उपनियास से एक बार रिवीजन हो जाएगा सत्रंज के मोरे सुआके नूपूर साथ उड़क वाला मुखरा मानस का अंसा में पता ही हमारे पर्ठेकरम का है नाच्यो बोथ गोपाल नाच्यो बोथ गोपाल नाच्यो खंजन्यान सूर्दास के जीवन पर है इसका विशे भी आद रखेगा विखरेतिन के 1982 अगनी करवा 1983 करवट 1985 पीडिया 1990 यह हमारे हिंदे उपनियास वाली उनिट के कोसं समाप्त होते है अब हम कोसं सोल करेगे UGC नाइट हिंदी की यूनिट 7 हिंदी काहनी के कोसं सोल करना सुरूब करेगे कोसं नमबर बान है नमबर में से परिंदे काहनी के पात्र है आपको बताना है पाच पॉइंट है यहाँ पर कोड़ वाला कोसं है आपको बताना है इन में से परिंदे काहनी के पात्र कोन है सीता जानकी जूली हेमंती सुधा चार ओप्सन है जवाब देना है कोड बना कर जवाब दीजिएगा ठीक है पताईएगा जवाब दीजिएगा जी बिल्कुल परिंदे कानी के पाद रहे C, D, E जूली येमंती सुधा ठीक है ये हमारे परिंदे कानी के पात्र है आगे चलेगे question number two है निम लिखित में से चंद्रदेव से मेरी बाते कहानी के विशय में सही कथर है आपको बताना है आपर पाच पॉइंट है क्या सही है कहानी के विशय में क्या नहीं ठीक है question number two का जवाब दीजिएगा ए पॉइंट है कहानी का परकासन वर्स 1903 है बी पॉइंट है कहानी पत्रात्मक सैली में लिखी गई है कहानी सरस्वती पत्रीका में परकासित हुई इसमें लोर ड्रीपन की पर्तिकात्मक एवं वियंग्यात्मक रूप में कहीं बातों का वर्णाना है इस कहानी के केंद्र मे आर्थ नीती है वाँ राज नीती है चार आपको जबाब देना है कॉस्टर नमबर टू का क्या हमारा जबाब होगा बताईएगा जबाब आप लोग दीजिएगा जी विल्फुल आंसर यहां पर हमारा हो जाएगा बी-सी-ई चंद्रदेव से मेरी बाते में किसका वर्णाना लोड रीटपन का वर्णाना और चंद्रदेव से मेरी बाते का परकासन वर्ष क्या है जंदे से आप लोग कमेंट करकर बताओ मुझे ख्êकlak आगे चलता हैに सही कथन आयी आपको सही में क्या आपको बताना है क्या-क्या ச पुंट है राही काणी बिखरेम होती का इस Young ले er amkin कालिक है यहां में आ hooks करने में किर्फियों में स्थ्राइब टहरों में के लोगने प्रद्रों प्रव्यकति और ना कॉर्ट्स है आप लोगों को जवाब देया है क्या हमारा जवाब को बताईए से जवाब दें जी बिल्कुर आंस्वर हमारा हो जाएगा ऑप्शन टू बी सी डी पी सी डी राई कानी किस कानी संग्रहा में संक्लित है सीधे साधे चित्र में और इसमें क्या है गरीवों के प्रस्ट निबारों को यह सच्ची देश भक्ती माना है आगे चलेगे कॉस्ट नमवर फोर निम लिखित में से दुलाई वाली कानी के विशह में सही कथम है कानी का परकास मास 1937 भी है कानी का प्रारव कासी सहर से होता है यह कानी 36 गर्मित्र पत्रिगा में परकासित है कानी कांत बनारस सहर से होता है यह सरस्वती पत्रिगा के संख्या पाच में पड़कासित हुई थी आपको बताना है इन पाचों में से क्या पॉइंट सही है दुलाई वाली कानी के विसे में चार आप्सन है जबाब आपको देना है कोड बनाकर जो है जबाब दीजेगा क्या हमारा जवाब होगा जो बताइएगा जिक्र भी नहीं क्यों बता रहुक्त कि यह वाला पॉइंट ना को सूकल वाली बुख में दिया हुआ है तो पर बड़ी बात नहीं होगे अगर आपक आजामी यह इतना तीपली पूछ लिया जाएग जाएगा कानी का प्रकासन उनल्यों साथिस्वी है कानी का प्रालव कासी सेस होता है संधर्श्वती पतिर है I इन नर्व 5 सुची वन पॉर सुची अगरे कई तनाम ठीकर यह घुजिए हैं एक ड चुम्हआफम favori के पाते हैं दूसरी तरह पर खिलोने जब लोग इदगा देखने गए तो कौन बच्चा क्या खिलोना लेकर आया था वह आपको बताना है चार और यहां से पेपर में जो है आपकी जब कोड वाले कोशन बनते हैं इदगा कानी से तो एक पुइंट जरूर यह रहता है कि किसने क कौन सा खिलोना लिया अब वह कौन से बच्चे का पूछ ले वह हमें मालूम नहीं लेकिन हमारा काम है कि उसमें पाठ्च्छा पात्र है पाठ्च्छा बच्चे जो खिलोने खड़िते हैं वह सभी याद हो ठीक है तो आपको जवाब देना है मिलान करना है बताईएगा प वकील मौसिन विस्ती सम्मी घंजरी मैमूद सिपाय देख सकते हो आप यहाँ पर मैंने लिखी भी दिया है ठीक आगे चलेगे कोसर नमबर सेक्स खुदा के वास्ते मुझे एक पल के लिए फासी से उतार दो ताकि अपने दिल के आकरी आर्जु निकाल लूँ यह सुनते ह चारों तरफ सर्णाटा च्छा गया लोग अचंबे में आकर ताकने लगे काज्यों ने एक मरने वाले आदमी की अंतिम्याचना को रद करना पूचित नहीं समझा और बदनसीब पापी खाला चोड़ जरा देर के लिए फासे से उतार लिया गया को प्रोक समवाद दुनिया का सबसे अन्मोर रत्म काहने के किस पात्र का है दिलफिगार दिलफरे मुझ्रिम एक वुझूट आपको बताना है चार यहां पर ऑप्सन है जवाब दीजिएग प्रोक सब्सक्राइब किसकी पंक्ति आए दुनिया का सबसे अन्मोर रत्म कानी में जो मुझ्रिम था काला चोड़ देख सकते हैं यहां पर जाया भागा मुझ्रिम चीक कर बोला भागा मुझ्रिम कौन जो काला चोड़ था ठीक है कि फुद आपने वास्ते मुझे एक पल के लिए खासी से उदार दो ताकि अपने दिल के आपने आर्जुन निकाले ठीक हो सब्सक्राइब पंक्ति देकर यह पूछ ले कौन सी कहानी की है तो याद रखेगा दुनिया का सबसे अन्मोर प्रत्म आगे चलते एक उसन नमबर सेविन एक टौक्री बर मिट्टी नामक काली में जोपड़ी के छुटने पर पोती ने क्या छोड़ दिया था टैलना खाना सोना रोना बताईएगा जवाब दीचीएगा सब्सक्राइगा जाएगा जाएगा ऑप्शन टू खाना देख सकते हैं वह बताती है कि जब से जोपड़ी चुटी है तब से मेरी पोती ने क्या है खाना पीना छोड़ दिया आप सोच चुरोंगे पेज कैसे है जो मैं आपको दिखा दियो पहली बात ते जो कहानी है जो क्या हुआ है तो कि मापको 21 आपके पैट्टे करम में कानी लगी हुए है तो 21 की 21 कानी लाइन बाइन इसी यूट्यूब चैनल पर बिलकुल फिरी में पढ़ा कर आ चुकी हूँ तो जब मैं आपको कानी पढ़ाती थी तो जितनी भी इंपोर्टन चीज होती थी वह हाइला अवालिस रीपन आपको बताना है आपसर नमबर एट का जवाब तेना है जी बिलकुल बन लाइन रहा आनसों रंबरा हो जाएगा रोड कर जग आगे फिरन नमबर नाइन राही नामकानी में राही को किस अपराद में सजा हुई थी चोरी करने के अपराद में माल्पीट क करने के अपराद में गोली मारने के अपराद में प्रोक्त में से कोई नहीं को सन नमबर 9 का जवाब दीजिए जी बिल्कुल आंसर हो जाएगा चोरी करने के अपराद में राइ को सजा हुई थी करने को सन 9 तीन को सन नमबिक सिता नमक पातर के अमर के हैं 9 वर्स 10-12, 12 नहीं HAMur 13 ये भी बताएब है सीता नामक पातर है किस कानी में तीजिए बिल्कुल ये सीता पातर है held दूलाई वाली काहानी में दूलाई व ली काहानी की बात रख सіता के उम्र्ग आपको बताना है ये आ मैंज वर्स 12 आवे ये आप देख सकते हो दूलाई वाली जो की फिक राइटर राचेंध भालग रहे जाती है 되면 से जानी जाती सुधिस्कारण है कि या पर बताता है कि जिसका बाप हमीद सी बात हो रही थी हैज में बताया गया ठीक है ये लाइन देकर ये भी पूछा जा सकता है किसके माता-पिता की बात हो रही है किस बच्चे की माता-पिता की बात हो रही है तो क्या जवाब हो जाएगा हामिद ठीक है important है ध्यान रखेगा है जे की भेट जो है और पिता का क्या नाम ता वो भी आद रखेगा आविध हामीदी के पिता का क्या नाम ता आविध वो भी आद रखेगा ठीक है कि आगे चलते हैं को सबसे अन्मोल रत्ल कानी किस कानी संग्रह में संक्लित है सोजे वतन प्रेम कुर्णिमा मानसरोबर भागवन मानसरोबर भाग टू जी बिल्कुर आंसर अमना हो जाएगा किस में सोजे वतन में जाहिए संक्लित है दुनिया का सवसे अन्मोल कर उन्मोल भागवन को अंब कर चूला खेद कमरा घर जी बिल्कुल क्या बनाना चाहती थी चूला कोसर नमबर 14 इंपोर्टेंट है ना चंदर देव से मेरी बाते कहानी नहीं एक निबंध है कि चंदर देव से मेरी बाते कानी के संब्द में प्रोक कथन किसका आपको बताना है भवदेव पांडे लक्समिसागर वैस्त नभी गोपाल राग्चंदर सुपी जवाब दीजिएगा कोसर नमबर 14 का क्या हमारा जवाब भूपर जी बिल्कुल आंसर हो जाएगा लक्समिसागर वैस्त नभी आगे चलते कोसर नमबर 15 राही नामक खानी में राही ने क्या चोरी किया था पैसे बिस्कृट की चोरी नाज की गट्री सोने चांदी के कह दे जी बिल्कुल आंसर क्या नाज की कठ्री चोरी कीती कोसर नम्बर 16 निमली किती में डुलाई कि अगर आपको लग रहा है कि जलदी हो रहा है आपको ज्यादर टाइम चाहिए तो जैसे किसी हो प्रकूंश्ट कर लो और आमसे पढ़ लो चुछ तो जब आगे पर आकर इसका सई आप लोग देख सकते हो ऑस्यांसाहां आप पर हमारा और हो जाएगा प्रकूंश्टाहिए मिर्जापूर, कलकत्ता, और आग्रह. इन तीन का जो है चिक्र क्या गया है दुलाई वाली कहनी में. Question number 17, इदिगा कानी मांसरोवर के किस भाग में संकलित है? मांसरोवर भाग फार बाग वन, मांसरोवर भाग टू, मांसरोवर भाग थ्री, मांसरोवर भाग फॉर. जी बिल्कुर आंसर हमारा हो जाएगा मांसरोबर भाग वर्ण बढ़ी आगे चलते हैं कॉस्सर नमबर 18 दुनिया का सबसे अन्मोल रत्म कहानी की नाई का दिल फ्रे किस सैड की रहने वाली है डिनोसबाद मिनोसबाद मिर्जापूर फरीदाबाद बताईएगा जवाब दीजीगा जी बिर्गो आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन टू मिनोसबाद आगे चलते हैं यहां पर देख सकते हैं जो दिल फिगार अपनी मासुका दिल फ्रेव के सहर मिनोसबाद को चला तो जो है कापर जो है कि दिल फ्रेव को उनसर सहर की रहने वाली थी मिनोसबाद की ठीक है आगे कोसा नमर नाइंटीन एक टॉक्टी पर मिट्टी नामत कानी में जमीनदार किस बात से गर्वित वह अपना करताप्या भूल गए थे बुद्धी कहने थनमद उप्रोक्त में से कोई नए ताहिएगा जवाब दीजिएगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन 3 धनमद यह पर आप देख सकते हो जमीनदार साथ धनमद से गर्वितों अपना करताप्या भूल गए थे पर विद्वा के उप्रिक वच्चा सुनते ही उनके आखे खुल गई यह पिल्कुल कानी के आखरी पंक्ति आया ठीक्या और इसमें नहीं के वाली पंक्ति याद रखेगा यह विद्वा की पंक्ति इ पंक्ति यह पूचा जा सकता है किसकी पंक्ति है तो याद रखेगा विद्वा की ठीक है आगे कोसर नमबर 20 एक टोकी में मिट्टी नामक कानी में जमीनदार विद्वा को क्या पापिस करता है जोपरी गैने घर पैसे कोसर नमबर 20 अचिंसोर हमारा हो जायगा जोपरी कि आगे एक कॉस्टर नमबर 21 चंदर देव से मेरी बाते को हिंडि की पैली राजनीती कहानी किसने माना है भव्धेव पाप्डे, लक्षमिरागर वैस्तन भी, gopall raya, रामорт चंद्रशूपल सुपन। किसने जो हैं हिंदी की पहली राजनितिक कहानी माना है चंद्र देव से मेरी बातिय तो जी बिलकुन आशर हो जाएगा भवदेव पांडेया कौसर नमबर 22 चंद्र देव से मेरी बातिक आने में किस सहर का जिक्र है दिल्ली कोलकॉत्ता पानीपत जैबुत अब जैबुत्त पाल कत्ता जो है जिक्र है आगे को साथे चित्र नामक कानी संग्रह में कुल कितनी कानिया संक्लित है 11 12 13 14 देखो कहानी के बारे में याद रखेगा जो आपके पार्टे करम के 21 कानिया कौंसी कानी संग्रह में उस कानी संग्रह में कुल कितनी कानिया ठीक है और उनके नाप क्योंकि आपके पेपर में पूछे जा चुक है तो यह चीज़े आपको याद रखने होगी कि आपके पार्टे करम की कानी कौंसे कानी संग्रह में उसमें कुल कितनी कानिया औ आगे चलते हैं कोसा नमबर 24 राही कानी की निम्न पंक्ति को पहले से बाद के करम में लगाए पाच पंक्तिया इनको पहले से बाद के करम में लगाना है बताना आपको क्या हमारा जवाब होगा और आप जब यह पंग्ति वाला करम देखो ना तो हमेशा जो है यह याद रखना कि आपको उस कानी की पांच मैंतुन पंग्ति एक जंगे मिल जा रही है जी विर्कोल आपर हमारा अंसर हो जाएगा ऑप्शन टू बी एई सीटी सबसे पहले आएगी बी पंग्ति उस दिन घर में खाने को नहीं था बच्चे भूख से तरप रहे थे बाजार में भूत देर तक मांगा बोजा डोने के लिए टोक्रा लेकर भी बैठी रही चपुछा जा सकता है यहाली पंग्ति देकर कौन सी कहानी की है हम सब सब को खाने पैनने का समान अधिकार चु JENN THU recipient क्या बात है कि कुछ लोग तो बहुत अराम करते है और पेट के लिए चोरी करते है इंप्रतेट है तो उसके बाद आएगी यह पंगती हमारी तात पर यह है कि हम जितनी बार जेल जा चुके होते हैं उतनी ही सीरियम देश भक्ति और त्याग से दूसरों के उपर उठ जाते हैं किसकी पंगती आएगे खानी में यह पंगती अनीता की क्या कह रही है कि जितनी बार हम जेल जा चुके होते हैं उतनी हम सीरी जो है देश भक्ति और त्याग की दूसरों से उपर उठ जाते हैं इसके बाद बल पर जेल से छुटने के बाद कॉंग्रेस को राज के सत्ता मिलते हैं मिनिस्टर इस ठानिया संस्ताओं के मेंबर और क्य में हैं इसके बाद हमारा वास्तिक जीवन तो देहातों में ही है किसानों की दूर्दस से हम सभी थोड़े बहुत परीचित है पर इन गरीबों के पास ने घर ने दुआर तिक है यह मैं तुन पंग्तिया राही कानी की दिहान रखिएगा ठीक है नहीं मैंने तो कोई प्लेइस का नाम चेंज नहीं क्या है आगे चलते है कौसर नमबर 25 निम लिकित में से दुलाई वाली कहानी के पात्रह आपको बताना है सीधा सीधा जानकी जैनी मसीद वनसीदर पाच पात्रह आपको बताना है चार ओप्सन है जवाब दीचिएगा जी यहाँ पर हमारा जवाब हो जाएगा A B E कौन-कौन सीधा जानकी और वनसीदर देख लेते हैं दुलाई वाली कानी में चारी पात्रह वनसीदर नवल की सोर दुलाई वाली जानकी देई वनसीदर की बैन और सीधा जानकी की बैन ठीक है यह चार पात्रह में मिलते हैं दुलाई वाली कानी में आगे कौन नमबर 26 नहीं एक देशी धोती पहन कर आना था सो भूलकर विलाईती ही पहनाए नवल कट्टर सब देशी हुए वे बंगालियों से भी बढ़ गए है देखेंगे तो दो चार सुनाई बिना नहीं रहेगे और बात भी ठीक है नाख बिलाईती चीजे मोल लेकर क्यों रुपे की बरवादी की जाए देशी लेने से भी दाम लगेगा सही पर रहेगा तो देशी में कि पुप्रोप पंक्ती दुलाईवाली कानी के किस पात्र की विशह में आपको बतानी है वंसी धर जान की नवलकिस और सीथा चार आपको जवाब देना है कॉसर नंबर 26 का क्या हमारा जवाब हो ची बिलकुल आउसर हमारा हो जाएगा ऑप्सन ए बंसी धर आगे चलते एक ऑप्सन नंबर 27 मांसरोबर भागवन में कुल कितनी कानिया संकलित है 25 26 27 28 बतायेगा मांसरोबर भागवन में कितनी कानिया संकलित है जी बिलकुल आउसर हमारा हो जाएगा 27 कानिया संकलित है आगे एक ऑप्सन नंबर 28 एद का कानि में कितने रोजों के बाद एद आई है 10 15 20 30 बतायेगा जवाब दीजिएगा जी बिलकुल आउसर हमारा हो जाएगा 30 30 दिनों के बाद जो है एद आई है साकाि कौन नंबर 29 सोजय वतन कानि संग्रहैं में कुल पाज खानिया संकलित है 5-6-7-8 मैं ग्री Cab kiss सग्रेइभ पूछी रहा हो अपनी मा का बेटा और भारत का सपूतु यह कहते कहते उसकी तियोडियों पर बल पड़ गए पीला चारा गुस्से से लाल हो गया और आपदार समसीर थिर अपना जोगर दिखाने के लिए चमक उठी उप्रोक पंक्ती दुनिया का सबसे अन्मोर रतल कानी के किस पात्र का है दिल फिगार दिल फड़ेव सिपाई एक बजूर्ट पॉसन नंबर थर्टीन जी बिलकुल आंस्वर अमारा हो जाएगा सिपाई की यह पंक्ती है दुनिया का सबसे अन्मोर प्रतल काहने के लिए रहे कुन वीरों की तरह बोला हो सिपाई की क्या तू नहीं नहीं जानता है इस पोड़ेट है चाहिए तो आप इनका स्कीन सोट लेकर यहां पर जितनी आइलाइट पॉंगति आना सम्मैक्तुल पॉंगते हैं आगे कौसर नंबर थर्टी वर्ट संबेगना की जनकी अभिव्यक्ति की दिष्टी से हिंदी की पहली कानी के रुप में म मिट्टी कानी के बारे में ठीक आपको बताना है भवदेव पांडे लक्सम सागर व्यासनवी गोपाल रायर रामचन शुक्री इन चारों में से किसका यह कथन है एक टोक्री वर्टी कानी के संबंद में जबाब दीजिए जी पिल्पुल यहां पर हमारा अंसर हो जाएगा कोपाल रायर आगे है कोसर नमबर 32 एक टोक्री बर मिट्टी कानी की पंग्ति को पहले से बात के करम में लगाए चार पंग्तिया पहले से बात के करम में आपको लगानी है के पंग्तिया मारी जमींदार साब पहले तो बहुत नरा जुए पर जब बार बार हाथ जोड़ने लगी और पहलो पर गिरने लगी तो उनके मन में कुछ दया आगे बी पंग्तिया किसी स्रीमान जमींदार के मैल के पास एक गरी बनात विद्वा की जोपरी थी जमींदार साब को अपने मैल का आता उस जोपरी तक पढ़ाने की इच्छा हुई सी पॉइंटे एक दिक स्रीमान जोपरी के आसे पास टैल रहे थे और लोगों को काम बतला रहे थे कि वह विद्वा हाथ में एक टोक्री लेकर हाँ खूज जमींदार साब धनमच से गर्वी तो अपना करता बें भूल गए थे पर विद्वा के पर्युक्तर वच्चन सुनते ही उनकी आखे खूल गई कृत करम का पर उन्होंने विद्वा से च्छमा मांगे और उसकी जोपरी वापस दे दे चार उप्सन है आपको जबाब देना ह करम से लगाना है कौन से पंक्ति पहले आएगी यह करम वाले कोसन ना कहानी के इजी ली सोल हो जाएगा अगर आपने कहानी तो कोई स्टोरी की तरह ही होता है हमें पता होता है कि यह वाली घटना पहले घटी और यह कानी में बाद में ठीक है तो उसके कहानी वाले जो पंक पिर आएगी सी पंग्ति उसके बाद के और सबसे आगरी में टी जो कि मापको अभी पीछे कानी का पेज लगा कर दिखा कर व्याद चुकिए आगे कौसर नमबर 33 चंद्र तेप से मेरी बाते कानी में किस महामारी का जिक्र हुआ है है जाप लेग चिकनपूर्णिया मलेरिया चार ओ आपको बताना है किस महामारी का जिक्र हुआ है बतायएगा जबाब दीजिएगा कोसर नमबर 33 ची आनसर हमेरे हो जाएगा नवनीन नारिमुक्ति का संगर्ष रंक दर्सन उपरोप्त में से कोई नई अब बताना है कौन से कानी में जो है इसको हुणि की पहली राजनिति उस तक माना है चीव बिल्कुर आंसोर हमारा हो जाएगा नारी मुक्ति का संकर्स आगे एक उसर नमबर 35 निम लिकित में से कौन सी कानी सीध्य साधे चित्र कानी संग्रया में संक्लित है आपको बताना है इन पाच में से कौन-कौन सी कानी संक्लित है बिख्रे मोती, उनमादिनी, राही, रूपा, तीन बच्चे चार ओप्षन है और बना कर जवाब दीची जी, बिल्कुल आंसर हमाय हो जाएगा, C, D, E, राही, रूपा, और तीन बच्चे रेख लेते हैं, सुबद्रा कुमारी चौन का सीधे साधे चिकर, तीसरा गांतिन खानी संग्रे, यह कानी संग्रे, 1947 में छपा, इसमें कुल 14 काहनी है, हींग वाला, राही, तांगे वाला, गुलाव सिंग कानिया, राष्टे विश्यों पर आधारित है, हम क्यों पढ़ र रूपा, कैलासनानी, बियाला, कल्यानी, दोसाथी, प्रोफैसर मीवा, दुराचारी, मंगला, कान के बूंदे, हींग वाला, राही, राही आपके पाठ्ठे करम क्यों हो गई, तांगे वाला, गुलाव सिंग, तीन बच्चे, ठीक, आगे चलता है, पॉस्टर नमबर 36, र एक से दो सेर, तीन से चार, पाठ से चाह, आट से नो, कितना सेर जो है, नाज चोरी कहता, आपको बताना, बताएए भई, कॉस्टर नमबर 36 का जबाब दीजिए, और किलास आपको अच्छी लग रही है, आपको कॉस्टर पसंद आ रहे है, हैना यूजफू लग रहे है, एक बार सेर जरूर पर दीजिएगा, जी विल्कुल, आंसोर हमारा हो जाएगा, ऑप्शन थिरी, पाठ से, छे से, आगे चलबे कॉस्टर नमबर 37, अरे तुम क्या जानों, इन लोगों की हसी ऐसी ही होती है, हसी में किसी के पराण भी निकल जाए, तो भी इने दया नय जी, फिल्कुल, काठसर हमारा हो जाएगा, जानकी की ये पंग्ती है, ठीक है, पंग्ती वाले में आपकी दोग्दरे के किस्टन सोल हो जा रहे है, एक तो कौन सी कारी कारी ये पता चल जाता है वो पों से फ distillती है, ठीक है, आगे चलता है, 48, दुलाई वाली कारी की में लागाना यह पंग्तिया तुम आज कहती हो हमें तो अभी जाना है बात यह कि आज ही नवल कि सोट कलकत्य से आ रहे है आरे से अपनी नई बोव को भी साथ ला रहे है भी पंग्तिया कासी जी के दसास में गाट पर इसनान करके एक मनुस्रे वड़ी व्याग्रता के साथ गोदोलिया की तरफ आज प्राता इंपोर्टेंट है कासी घाट यह दो नाम भी आद रखेगा दुलाई वाली काने के संबंद प्रिक्तिया आज ही जाना होगा यह क्यों भलाज कैसे जाना हो सकेगा ऐसा ही था तो सबे मेरे भाईया से कह देते तुम तो जानते हो कि मुह से कह दिया बस छुट्टी हुई ती पंक्ति दोनों मित्र अपने अपनी घरवाली को ले राजी खुशी घर को उचे और मुझे भी उनकी राम कानी लिखने से छुट्टी मिली चार ओप्सन है आपको जवाब देना है प बताईएगा जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा बी सी ए टी आगे कोसर नमर ठाटिनाइट इदगा कानी में इदगा जाने के लिए कितने कोस का पैदल रास्ता था तो कोस तीन चार या पाच बताओ भई जी बिल्कुल कितने कोस का रास्ता था तीन कोस का आगे चलते हैं पर आप चलो एक बार देख लेते हैं रमजान के पूरे 30 रोजों के बाद इद आई ठीक है उसके बाद यह वाली पंक्ति इंपोर्टेंट है यहीं से इदगा कानी का प्रारम होता है यह पंक् प्राइब कितना प्रवाब है विर्सों पर अजीब भड्यालिया है खेतों में कुछ अजीव रोनक है आस्मान पर कुछ अजीव लालीमार है ठीक है तो यह इंपोर्टेंट है इतनी पंक्ति दे दोगे तो पंक्ति देगा कि इद का निक है उसके बाद अगर यह आगी कि आज का सूर्य देखो कितना प्यारा कितना सीतल है यानि संसार को इद की बदाई दे रहा है को में कितनी हल्चल है ठीक उसके अलावा यहां पर तीर कोस का जो है पैदल रास्ता था ठीक उपोर्टेंट आगे चलते हैं कोसर नमभा पूर्टी निम में से इदगा कानी के पा चार ओप्सनाव के पास है बताईएगा क्या हमारा जवाब हो जी बिल्कुल आंस्वर हो जाएगा एभी डी आभी चोद्री कायामली सम्या को लग रहा होगा कायामली का से आगे तो आप देख सकते हो यहां पर ना चोद्री कायामली का नाम आया है ठीक है और इस तरह अग नाम ठीक है लेकिं चोद्री कायामली यह याद रखीएगा एक तो चोद्री कायामली और एक आबिज अबिद कभी एकी जया जिक रहा हमिद के पिता करा डेख लेते हैं ईद्गा कानी के पातर हमिद साथ में मैंने लिगा है तेकी कृट्प indices लेकर गए था है की यह भी मेहमूद बारे पैसे लेकर गया था आबिद कोन है हामिद का पिता चोद्वी काया मली तीनों के पैसे याद रखेगा हामिद के मौसिन के और मेहमूद के ठीक अगे एक होसर नमबर फोर्टी वर्ड दिल फिगार नादान दिल फिगार यह क्या बुझ दिलो जैसी अरकत है तुम मौबत का दावा करता है और तुझे इतनी भी खबर नहीं कि मजबूत इरादा मौबत के रास्ते की पहली वंजिल है मर्द बनकर हिम्मत ने आग पूरव की तरह पे एक देश है जिसका नाम हिंदोस्तान है भाजा और तेरी आरजुपूरी होगी उप्रोक संबाद दुनिया का सबस्रें मौल रतन काने के किस पात्रिका है दिलफिगार दिलफ्रेव सिपाई एक बुचुड़क कोन कहता है कि तू उधर पूरव की तरफ एक देश है जिसका नाम हिंदोस्तान भाजा और तेरी आरजुपूरी होगी जो दुनिया का सबस्रें मौल रहा है कि वह आपको उधर सायरीन मिलेगा कोन बताता है उसको बिलकुल एक बुचुड की जो है बताते हैं देख सकते हो यहां पर जो बुचुड गया बोलते हैं यह वाली पहुंते हैं इंप्रोटेक्ट है जब यह सोच रहा था दिल्फिगार कि अब मुझे दुनिया का सबस्रें मौल नहीं मिल रहा तो इस सच है कि मैं पार पर चड़कर निचे पूद करो तो कभी एक बुचुड काते हैं औ मौबत का दावा करता है उसे इम्मत देते हैं और तुझ इतनी भी खबरने की मजबूत इरादा मौबत के रास्ते की पहली मंजिल है ठीक है मर्दबन यह इम्मतनार पूरों की तरह पर एक देश है जिसका नाम इंदुस्तान है महाजा और तेरी आरजू पूरी होगी ठीक तो दुन्या की सबसे अन्मोर रतन चीज आपको बताना है उपरोक शमभा दिलो और आपको क्या मिला तो इन तीनों में से आपको बताना है जब यह मिलने के बाद उसके मनमें है कि पक्का यही है दुनिया का सबसे अन्मोर रहता है कि सत्ती की चिता की राग खून का आक्डी कत्रा वतन की वाज़त दुर्य कौसं को द्यां से परकर जवाब दीजिए घंब अंतु अंसर हो जाएगा कैदी की आसू जब उसको कैदी की हैं सब्सक्किल के मिलते हैं कि नहीं कि की यही छो है एक है और यही दुनिय डुनिया की बेस्क प्राइप मंठ घिक थीज賽 ठीक है आगे चलते हैं कोसल नमबर 43 एक टोक्रीवर मिट्टी कानी के विशाय में सही कथन है कानी का परकासन वर्स 1900 ओब लिंग करकर 1901 भी लिख लेना 1921 भी है यह कानी 36 गर्द मित्रपतिरिका में परकासित हुई यह एक बहुती बड़ी और करतव्य से इस्ट कानी है कानी आज की अथार्ट से जुड़ी हुई है कानी वर्ड़ के भेद पर आधारित नहीं है चार उप्शन आपको बताना है क्या हमारा जबाब होगा पॉसर नमबर 43 जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन 4 a b d देख सकते हैं आपर आपको बता देती हूं एक आनी बहुती बड़ी और कर्टब वेसे इस कानी है यह इतना बाद का पॉन तो सही है यह गलत है बड़ी नहीं छोटी कानी है एक ही पेज की कानी है ठीक है और यह वर्ग बेद पर आधारित है अगर नहीं सब धटा दे तो सही हो जाएगा तो सी और ई गलत क्यों है मैंने आपको बता दिया सही करकर वे आपको बता दिया ठीक आगे चलते एक और चंद्रदेव से मेरी बाते कहानी की पंग्ति को पहले से बात की करम में लगाई है चार पंग्तिया इनको आपको पहले से बात की करम में लगाना है इसलिए मैंने एक टॉक्टी वर्मिट्टी में का कि 1901 दोनों याद रखेगा, ठीक है, बताइए बिलकुल यहाँ पर जो है, चंद्रदेव से मेरी बाते में, इसी करम में पंक्ति है, जिस करम में यहाँ पर रखी हुई है, A, B, C, T, ठीक, आगे चलते हैं, ओसर नमबर 45, र जी, बिलकुल, नहाँ पर जो है, उनको साल बढ़ की सजा मिली थी, 46, रामक कानी किसे में राई चोरी करने पर क्यों मजबूर हुई थी, उसने चोरी की थी, क्यों की थी, क्यों वो मजबूर हुई थी, आपको बताना है, Option 1 है, बच्चे बूख से तरप रहे थे, उनके ल खाना है, बताना है, जबाब देना है, आपको, जी, बिलकुल, आंसर हमारा हो जाएगा, Option 1, बच्चे बूख से तरप रहे थे, उनके लिए खाना लाने के लिए, आगे, Option 47, निमलिकित में से तुलाई वाली कानी के विशा में सही कथन है, पाच पोइंट आपको बताना है क्या सही है, क्या गलत है, बंसी दर इलावाद के रहने वाले हैं, बंसी दर की मिर्जपूर में सहसुराल है, बंसी दर के सहसुराल में दो साले साली और सास के सिवाई कोई और नहीं है, इपोइंटर नवल किस ओर इनके बंसी दर दूर के नाते में मेरे भाई है, पर दोनो बनातर जो है आप लोग जवाग दीची करें जी बिल्कुल आंसर कमारा हो जाएगा यहां पर कि वर्सिढर की साल में 10 तो सास के सिवा कोई नौल की सोड कहा है दूर के नाते में नाते में मित्रता का मित्रता का ख्याल इंदीक है कि आगे कॉसर नंबर 48 कि दुलाई वाली काने में बन से दर से गारी वाले ने स्टेशल पर जाने के लिए कितने रूपया किराया मांगा आवाज नहीं आ रिया क्या बहीं कि एक रूपया डेर रूपया दो रूपया धाई रूपया आपको बताना है पॉसर नंबर 48 का जवाब दीचे जी बिल्कुल आंसर अमरा हो जाएगा टेर रूपया आगे है इदगा काने में इदगा जाने के लिए मेमूद के पास कितने पैसे दे तो नकल हो गई में पीछे आपको बता कर आगी कोई बात ने बताईए तीन पैसे दस पैसे बारह पैसे 15 पैसे जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा बारह पैसे आगे चलते हैं कॉसर नंबर 50 वे जीन जो क्यों आराम नाल बैठो वे रव दिये बंद्यों कुछ होस्ट करो प्रोक संबाद किस कानी से है ये पंक्ति कौन सी कानी से आपको पताना है अमरिस सरागया है उसने कहा था अपना अपना भागया इस्पेक्टर माता दिन चान्थ पर जीन जोगयों अराम नाल बैठो वे रव दिये बंद्यों कुछ होस्ट करो कि इन विल्कुल यह हैं अमरिससर आ घाय है कार्णी से और किसकी पॉंगती ए जो वे वुडिया थी कार्णी में इसकी पॉंगती है आगे है 51 एदगा काली में एदगा जाने के लिए मौसिन के पास कितने पैसे थे पीछे पूसा था मैमूद के पास यहापर आपको बताना है मौसिन के पास किल्कुल मौसिन के पास कितने पैसे थे 15 पैसे थे मैमूद के पास 12 मोसिन के पास 15 और हमिद के पास 3 कि आगे कौसर नमबर 52 अगर तुम मुसाफिर है तो आ और मेरे पून से तर पहलों में बैठ जा क्योंकि यही दो अंगुल जमीन है जो मेरे पास बाकी रहे गई है और जो सिवाए मोद के कोई नहीं चीन सकता अफसोस है तो यहां ऐसे वक्त माया जब तेरा अधित्या सदकार करने ओके नहीं हमारे बाप दादा का देश आज हमारे आज से निकल गया और इस वक्त हम बेवतन है उप्रोक संबाद दुनिया का सबसे अनमोरतन काने के किस पात्र का है दिल फिगार दिल फरेव सिपाई ए आंसर हमारा हो जाएगा सिपाई आगे है कॉसर नबर 53 दिल फिगार बेसक तुन ने दुनिया के एक बेस कीमत चीज दूर निकाली तेरी हिम्मत और तेरी सूजगूज की दाद देती हूं मगर यह दुनिया की सबसे बेस कीमती चीज नहीं इसलिए तो यहां से चाप और फ आपकी तेरे हाथ में मोती लगे और तेरी किसमत में मेरी गुला में लिखिए हूं यानि एक वोड लाया वह धूंड कर चीज तो बताती है दिल फिरेव कहते हैं कि यह है तो दुनिया की बेस कीमत चीज तो यह दुनिया की सबसे अन्मोट चीज दूर नहीं है तो यहां प हो चुकह दुनें के अनुमोल छे़ गातिश भंगी दोनिकी में। लेकर पंग्ति यहां से प्रॉच ले ना पंग्ति को तुछ है तक क्यों से प्रॉट दिनकले रिएका पीध में बिलकुल कंफिडम्स में, लगा कर मता, बिल्कुत यहां पर यह हो जाएगा हमारा कैदी के आसु के बारे में ही बोला था कैदी के आसु के बारे में वह बोल चुके हैं हाँ पर यह है सती की सिता की राब ठीक है इसको हटा दीजेगा बाकी में इसको एक बार प्रोश चेक कर आपको बताऊंगी ट्रेलिग्राम पर ठीक लेकिन इतना कंफर्म है कि यह खून का अखरी कत्रह वतन की फाज़त के बारे में नहीं बोल गया तो जब भी पेपर में प्रंक्ति आए उसको ध्यान से एक बार पढ में जिस खजाने में चाये चले जाए कोई उन्हें देख नहीं सकता लोगे के दर्वाजे तक नहीं रोक सकते जनाब आप है किस ख्याल में हीरे जवारात उनके पास रहते हैं जिससे खुस हो जाए हो गए उसे टौकरो जवारात दे दिये पांच मिनट में को काबूल सुरी लेकिन जो है एक बास भी कोड़ चेक करने में कोई बढ़ाई है आप लोग भी कर लीजेगा मैं भी कर लूगी कानी तो आप सभी के पास है इदिका कानी सबने पड़ी होती है कि क्या जी बिल्गुत आंसर हो जाएगा मोसिन की पंगती है आगे कोसर नमबर 55 अरे एमक उन्हें कोन पकड़ेगा पकड़ने वाले तो ये खूद है लेकिन अल्ला उन्हें सजा भी फूप देता है थोरे दिन हुए मामू के घर में आग लग गई सारा माल जल गया एक बरतन तक नए बचा कई दिन तक दर्खत के साए के नीचे सोए अल्ला कसम फिरने जाने का से कर्ज लाए तो बरतन भांडे आए प्रॉक समवा दीदगा काने के किस पात्रका है मैमूद मोसिन नूरे हामिद आपको बताना है कॉसर नमबर जो है यह आपर 55 का जवाब दीजिए यह पिल्कुल आंसर अमरा हो जाएगा मोसिन आगे चलेगे कॉसर नमबर 55 का जवाब दीजिए आपको बताना है जो तु लाया है जिसमें लोगे को सोना कर देने की सिपत है दुनिया की बहुत बेस्कीमत चीज है और मैं सच्चे दिल से तेरी ऐसान मन दू कि तूने ऐसी अन्मोल बेट दी आपको बताना है किस रत्म के बारे में बात हो रही है तो प्रॉक्स समबाद दिल फ्रेम ने कौन सी बेस्कीमती चीज के विशा में कहा है चार ओप्सन वेसे में आपको बताना है पताईएगा खौसर नमबर 56 जी बिल्कुल आउसर हमारा हो जाएगा सती की चिता की राक देख लेते हैं यहां पर बताती है कि बेस्क यह जो राक जो तु लाया है जिसमें लोगे को सोना कर देने की सिपत है दुनिया की बहुत बेस्कीमत चीज है और मैं सच्चे दिल से तेरी आइसान मंदू कि तुने आसी अनमोल पेट मुझे दी मगर दुनिया में यहां तक पंक्ति पूछी थी ठीक है मैंने कि किस दतन के बारे में बात हो रही है लेकिन आगे लाइन परो मगर दुनिया में इससे भी जादा अनमोल कोई चीज है जाओ उसे तलास करो और तब मेरे पास आ तो यह पंक्ति पढ़कर ऐसा लगेगा कि बा आएल किस दाना ना सरे लिएन जबाद़ करते है तो लिए और सब्सक्राइब कर दो प्लाः की लिए ऐ तृव मेरे ठों प्लाः क्रीस से तो यह जावाद्च से जवदione आगे चलते हैं कॉसर नमबर 57 मिठाई कौन सी बड़ी नेमत है कितार में उसकी बुड़ाईया लिखी है उप्रोक संबाद इदगा काने के किस पात्र का है मैमूद मौसिन नूरे आमित हुआ जी बिलकुल आंसर हो जाएगा किसकी पाउंटिया हामित आगे चौसर नमबर 58 निम लिखित में से कौन सी कानी मांसर ओवर भागवन में संकलित है नसा बड़े भाईसा पूस की रात कैदी बीद्रोई पाज कानी आपको प्रताने किन में से कौन सी मांसर ओवर भागवन में संकलित है जी बिलकुल यहाँ पर आंसर हो जाएगा एबी सीप नसा बड़े भाईसा पूस की रात देख लेते हैं इदगा मांसर ओवर भागवन में है 27 कानि है कौन कौन से देख त्याओं यह देखनी पर रही है कि कौन कौन सी मांसर ओवर के भागवन में है क्योंकि प्रेम चंद की कानी नायाद करने का नतीजा बहुत गलत होगा जाकी गुली टंटा इंपोटेंट जोती दिलकिरानी दिककार कायर सिकार सुभागी अनुबाव लांचन आखरी इला तावाण आसवाली गिला रसिक संपादक मनो विर्थी ठीक है जिन पर इंपोटेंट लगाया वह तो करी लीजेगा हालांकि आपके पेपर में कौन से कानी पूछ रहे कौन से कानी संग्रह में उनकी सभी कानी आपको पता होनी चाहिए ठीक है आगे चलता है ए एक तोक्री वा नामग कानी में आनात विद्वा की पोती की उमर्र है पाच दस पर्णाएंपीस क्या एजीती पोती की बताईएगा कि तीन सो कानी याद में करने हैं मांसोर भागवन में 27 कानी लगे याद करनी है क्यों कि मांसोर भागवन की एक कानी इद्गा आपके पाठ्टा करम में हैं ठीक है पांच वर्स यहां पर आप देख सकते हैं जो यह एक टोक प्रम मिट्टी कानी आनात विद्वायस में उसकी पोती इसमें याद रखेगा जो उसका पिरिया पती और इक लोग का पुत्र भी उसी जोप्री में मरे गया था पतो भी पांच वर्स की कन्या को छोड़कर चलबसी तो कितनी एजदी पांच वर्स ती जो वो ढूष्ट वतिक जो दोई लोग है जो वह वग्होध्या कितनी हुला है और पहुति हम अह ग्रिया है कई आऄ यह वर्स अननल सीग्र है निया सただत्री गवाजाफ खेगा जाष्टेश का रिभड़त उसे खताना है स्विक्र ब affili बताईएगा जबाब दीजीगा जबाब दीजीगा जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा गोल कत्ता हाग एक होसर नमबर 61 है उसके पाथ न्याय का बल है और नीती की सक्ति एक और मिट्टी है दूसरी और डोवा जो इस वक्त अपने को खोलाद कह रहा है वै अजय है खातक है अगर कोई सेर आ जाए मिया मिश्टी के छक्के छुट जाए जो मिया सिपाई मिट्टी की अपने का अपना बाग के इंस्पेक्टर माता दीन चांद पर आ जी विल्कुर आउसर हो जाएगा एद का आगे चलेगे आपर उससे पहले पप्ते देख सकते है आपके कहनी का ही पेज आपर यह बभी ती तीक है आगे चलेगे कोशन नमबर 62 सजन्वा बैरी होगे यह हमारो सजन्वा अरे चीठ्थया होते सब कोई बाचे चीठ्थया होतो हाई करम वा होई करम उप्रोक गीत किस काहनी से है चीव की दावर तीसरी कसम मुख माले गए गुल्फाम उसने खा था परिंदे आपको बताना है कोशन नमबर 62 जवाब दी सब्सक्राइब करें चीठ्थया हो जाएगा तीसरी कसम मुख माले गए गुल्फाम गीत वह इंपोर्टेंट है आपके पेपर में पूछे जाता है गीत सीता निमलेकित में से किस काने की पात्र है यह तो हमारा हो चुगार है वह बिल्कुल दुलाई वाली काने की पात्र ह है ठीक है आगे चलते है खौसर नमबर 64 सुची उनको सुची दो से मैच करने आपको पात्र मैच करने कौन किस कानी का है एक तरफ कानी के नामे इदगा उसने का था परिंदे राई दूसे तरफ पात्र आतर सिंग आबिद अनीता लतीगर चार उप्शन है जवाब देना है बताईएगा क्या हमारा जवाब होगा जी बिल्कुल आउसर हमारा हो जाएगा ओप्शन वर्ण इदगा आबिद उसने का था अतर सिंग परिंदे लती का राही अनीता आगे कौसर नमबर 65 अग्ये की कानी संग्रिया को उनके परकासन वर्ष के अनुसर पहले से करम में लगाई हमेजा याद लखेगा जिस वी आफ जो भी उनिक करत तो परियास करना चाहिए कि कम से कम अग्ये के जितने कानी संग्रैंद है याद विद करम से यादव ऑप हमेशा याद लगना झैद लिये तेरे परतिरूप परमपरा और्ठे की बास सरणार थी चार ऑ जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा C D E A B देख लेते हैं एक बार अग्या की टोटल जो है साथ खानी संग रहे हैं सबको देख लेते देखो अब रिवीजन ही करना है पर तो हम काभी चुके है ठीक हम पढ़ी रहेते पाच्छा महिने से अब हमें रिवीजन करना है भ प्रेड़ नाम याद सब होना चाहिए आगे चलते हैं और चाहिए बाल की खाल निकालने वाले वकीलों के थैली गरम कर उन्होंने अदालत से जोपरी पर अपना कब्जा कर लिया उप्रोपंक्ति किस कानी की है राई इस पैट्र माता दीन चान पर एक टॉक्ली वर मिटी चंदर देव से मेरी बाते हैं पताईए गभी जवाब दीजिए जी बिल्कुर आंसर हमारा हो जाएगा एक टॉक्ति भर मिटी आगे चलते हैं कोसर नमबर 67 है सादगी और सैज्टा विश्म जी की कानी कला की ऐसी कूप्या है जो प्रेम चंद के अलावा ओड कही नहीं दि स्थाइट देती हैं जीवन की विटमना पूर्ण इस्थितियों की पहचान भी इसमसानी में अपरतिम है यह विटमना उनकी अच्छाईयों की जान है प्रोक पंक्ति विश्मसानी के काने के विसमक कि सालों चक्रिया आपको बताना है बच्चन सिंग नामवर सिंग राम ज आंस्वर अमारा हो जाएगा नामवर सिंग के पंक्तिया विस्म सानी के काने के संबल रहे हैं आगे है कॉसर नमबर 68 इसमें प्रेम और गिर्दना के गैन आवेक मेयता की गैरी टकराथ है आकास्तिव काने के विसे में एक अथन किसका है आपको बताना है राम विला सर्मा सु जी बिल्कुल किस का ने काया बच्चन सिंग ने काया किस कानी के संबल में आई है आकास्तिव कानी के संबल रहे है कॉसर नमबर 69 विस्म सानी के कानी संग्रिया को उनके प्रकासन वर्स के अनुसार पहले से बात के करम में लगाई है पाच कानी संग्रिया सोभा यात्रा व जबाब दीजिएगा बताईए जी बलुकुल थांसवर हमारा हो जाएगा ऑप्शन 1 CBAET देख लेते हैं यहां पर विस्मसानी के टोटल जो नो कानी संग्रेया नो के नो में दिद करम से याद होने चाहिए बागे रेखा उनिसाचर निसाचर पाली नवासी डायाड उनिसाचर ठीक और यह ऑठहन्टीक है रामचन तिवानी वाली बुक का पेज है और यह कोटेशन भी आपको जो मैंने पीछे पूछी थी यह इंपर आपको मिल जाएगी नामपर सिंगी यह कोटेशन है आगे है question number 70 निम्ने में से कानों में कंगना काने के पात्र है किन्नरी हीज्रा मोहन सोहन नरेंद्र आपको बताने इन पाच्चों में से कानों में कंगना काने के पात्र कौन से है चार ओप्सन है जबाब दीचिए गाँ जी विल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा किन्नरी हीज्रा और सोहन नहीं है किन्नरी मोहन और नरेंद्र है देख लेता है कानों में कंगना काने के पात्र योगिस्वर जोकी किरन के पिता है और नरेंद्र के गुरु किरन नरेंद्र की पत्नी नरेंद्र कथा वाचक मोहन नरेंद्र का मित्र किन्नरी नाचने वाली और जूई जूई याद रखेगा एक ही जंगे जिक्रुआ है तो कन्फूज हो सकते हैं जूई है या नहीं ठीक है आगे चलते हैं कॉस्टन नमबर 71 तीसरी कसम उपमाले गए गुलफा कहानी के नायक हीरामन ने निवन में से कौन सी कसम नहीं खाई ती जी कॉस्टन है चार ओप तो कोसी नजी कि यमुना नदी् कॉसन नमबर 72 जवाब दीजी क्या अमारा जवाब होगा बताईए जवाब दीजी जी बिल्कुर आंसर अमारा हो जाएगा कोसी नतिर आगे कॉसन नमबर 73 दो फैल में और सूने आंगर में पैल रखते हो यह मुझे ऐसा जान पड़ा मानों उस पर किसी श्राव की छाया मंडरा रही हूँ उसके वातावरान में कुछ ऐसा एकत्य ऐस परस्या किन्तों फिर भी बोजन और परकंप में और घना सा फैल रहा था जी बिल्कुल गैंगरीन कानी का प्रारम इन पंग्तियों के साथ होता है कॉसन नमबर 74 निम लिखित में से कौन सी कानी देश विवाजन की प्रस्पूमी पर लिखी गई है राई अम्रिस्सर आ गया है अपना बाग के कॉसी का घटवार जी कॉसन है बिल्कुल कौन सी कानी अब देश विवाजन पर आधारित है आगे से कॉसन नमबर 75 तोक्री बर मिटी अम्रिस्सर आ गया उसने का यह इस्पेक्टर माता दीन चांद पर आप को बताना है कौन सी कानी पर्थम विविव्ज़न की प्रस्पूमी पर आधारित है तोब छाटीटा पताएगा जी बिल्कुर आंसर हो जाएगा हमारा उसने कहा था आगे चलते हैं कौसर नमबर 76 हरिया नी माई हरिया नी भैने हरिया ते भागी बढ़िया है वो प्रोगित किस कानी से है चीव की दावत तीस्ती कसम उसने कहा था परिते बताईए जवाब ती चेम जीव बिल्कुर यह यहाँ पर चीव की दावत कहानी से आगी चलते हैं कौसर नमबर 77 निम्ने में से एकस्पैट्र माता दीन चांद पर कहानी के पात्र है बलबद्र बलदेर मुंसी अब्दुलकफूर चुनिलाल रामस जीवन आपको बताने इन पाच में से एकस्पैट्र माता दीन चांद पर कहानी के कौन-कौन से पात्र है बलबद्र हवल्दार रामस जीवन यह दोना हवल्दार है कौन बलबद्र और रामस जीवन फिक ग्राय मंत्री सचीब पुलिस मंत्री कोतवाल और मुंसी अब्दुलकफूर यह पात्र है इस्पैक्टर माता दीन चांद पर खानी के ठीक है आगे चलता है कॉस्टन नंबर सेवेंटी एड निम्न में से ग्यान ब्रंजन के कानी संग रहे हैं यात्रा बीच बैस में बयान चंजीवी फैंस के इदर उदर चार ओप्सन है जवाब आपको देना है बताईएगा जवाब दीजीगा आंसर अमारा हो जाएगा ए टीए यात्रा सोरी यात्रा चंजीवी फैंस के इदर ठीक है तीन जवाइन में से ग्यान रंजन के कानी संग रहे हैं कौन-कौन से यात्रा चंजीवी फैंस के इतर होता है आगे चलते हैं कौसर नमबर 79 पिता कानी में परिवार किस नगर में रहता था गंस्याम नगर कृष्णा नगर कोशी नगर कांधी नगर गंस्याम नगर 79 का जवाब दीजीए बताईएगा आगे चलते हैं कौसर नमबर 80 अच्छी बली है भाई के पास जा रही थी तुमने यूई खुद अच्छा बनने के लिए बीच में टांग अच्छा बंगती किस कानी की है आपको बताना है पिता इंस्पेक्टर माता दीन चांद पर एक टौकी बर मिटी चीव की दावत है खौसर नमबर 80 जवाब दीजीए जी बिलकुल है चीव की दावत और कौन किस की पंगती है सामनाथ की पंगती है किस से कह रहा है अपनी पत्नी से कह रहा है और किस के बारे में कह रहा है अपनी मा की बारे में कह रहा है ठीक है आ वस्तन गते हैं बेटीवन सुची उनकिक ऑड़से सुमेलित कीजिए एक तरब आपके więks ग़रानी हैं दो तरब कानी संग्रह आपको बताना है कौसी कानी कौसी कानी संग्रह में संकलित है ठीक्ञा इसाथ बदल गया है जीव की दावड दुन्या का सबactions अन्वोल्डffen तीसरी कसम उपमाले गे गुल फार्म, पिता, आपको बताना है कौन सी काहनी, किस काहनी संग्रया में है, बताईए जवाब दीजिए, तीसरी कसम मुख माले गे गुल फार्म, ठुमरी, पिता, हैंस के इदार उथर्म, पॉस्ण नमबर 82, सुधीर और देवा किस काहनी के पात रहा है, राई, अमरे सरा आ गया है, अपना अपना भाग के पिता, जी, बिल्कुर, आंसर हमारा हो जाएगा, आप्शन फोर्ड पिता, आगे चलते हैं, अपना अपना भाग कानी की पंक्ति को, पहले से बाद के करमें लगाई है, चार पंक्तिया, आपको इंटार पिता, पहले से बाद के करम में लगाना है, यह पंक्तिया, बहुत कुछ निरुद्य से भूम चुकने पर हम सरक किनारे के एक बेंच पर बैठे, नैनिताल याद रखना ठीक है, यहां पर नैनिकाल का जो आपना भाग के में नैनिताल का वर्णना है, नैनिताल की संधिया दीरे द रहती जो और दोस्त लोग है वे दो दोस्ते जो है नैनिताल जो है पूम ने आई थी, तो यह नैनिताल वाला याद रखना अपना भाग के कानी में जिकर है, पीछे हमारा पोलो वाला मैदान थेला था, सामन अंग्रेजों के एक परमोद किरह था, जा स्वावना रसीला ब करकर चलते हुए अपने इंदुस्तानी नोनियाल भी थे, दीप अंक्तिया सब सन्नाटा था, तल्ली लाल की बिजली की रोशनिया दीप मलीका सी जगमगार रही थी, वे जगमगार दो मीर तक खैल हुए परकिरती के जलदरपड पर परतिविंबित हो रही थी, चार ओप् करम में आगे चलते है कोसर नमबर 84 करच कोड का रोग होता है, एक बार लगने से तंतो गलता ही है, मन भी रोगी हो जाता है हुप्रोक पंक्ति किस कहनी की है, राही इंस्पेक्टर माता दिर जान पर एक टॉक रिवर मिट्टी राजा निर्बंसिया, कॉसर नमबर 84, जवाब दीजिएगा क्या हमारा जवाब होगा, जी बिल्पूर, आंसर हमारा हो जाएगा, राजा निर्बंसिया, आगे चलते है जाएग ऑसन नमबर 85, जैसंका परसाद के कानी संग्राय को उनके परकास्न वर्ष के अनुस्वार पहले से बाद के करम में लगाई आकास्टीप, आंधी, छाया, इंदरजाल, प्रति दम्न, पाच कानी संग्राय पहले से बाद के करम में लगाना है, चार आप्सन है, जव बताईएगा, जी बिल्कुल, आंसर हमारा हो जाएगा, देख लेता है, जैसंका परसाद के पाची कानी संग्राय है, चाया, 1912, परति धवनी, 1926, आपकास्दीप, कई कई पर 28 मिलता है, कई पर 29 तो दोनों याद रखेगा, आंधी, 31, इंदरजाल, 36, पाची कानी संग्रा और पर्थम कानी कौन सी है, जैसंका परसाद की गड़ाम है, 1911 में परकासित हुई थी, कौन सी पत्रिकम है, इंदू पत्रिकम, चीक है, आगे चलते हैं, कौसन नमबर 86, निमलिकित में से आकास्दीप कानी संग्राय में संक्लित कानी है, आपको बताना है, इन पाच में से कौन कौसी कानी, आकास्दीप कानी संग्राय में संक्लित है, आकास्दीप पत्थर की कुकार, खंडर के लिए भी, सोड के खंडर में ममचा, चार ओप्सन है, एक फोर्ड बना कर आपको जवाब देना है, जवाब क्या होगा हमारा? जी, बिलकुँ, आंसर हो जाएगा, A-D-E, देख लेते हैं, आकास्दीप कानी संग्राय में कुल 19 कानिया है, और आपको 19 कानी के नाम पता होना चाहिए, एक बार हम भी पढ़ लेते हैं, रिविजन हो जाएगा, आकास्दीप यह तो आपके पट्थर करम में लगे और इस अपरादी, पढ़ने चिन, प्रूप की चाया, चोतिसमती, रमला और विसाद, आगे चलते हैं, कौसा नमबर 87, वे हैं आदे वर्मी थे, जिसके चिन उनकी थोड़ी दव्यूई नाग और छोटी-छोटी चंचल आपकों से इसपस्ट थे, वो परोग पंक्ती परिंदेका जवाब दीजिए, जी बिल्कुल, आंसर हमाना हो जाएगा, डोटर मुकरजी, कौसा नमबर 88, निमलिकित में से राजियन रियादव के कार्नी संग्रया है, खेल किलो ने, तूटना, जालक्समी कैद है, यादरा चंचिवीन पाच में से, राजियन रियादव के कार्नी आपको बताना है, चार उप्सन है, जब आप दीजिएगा, आप यह तो समझ पाले हो नहीं, राइटर के ही क्यों पूच रही हो, क्योंकि आपकी यूनिट 8 में हिंदी कार्नी में ही लगे हुए, जी बिल्कुल, आंसर हमाना हो जाएगा, A, B, C, खेल किलो ने, लूपना, जालक्समी कैद है, तेख सकते हैं, राजिन रियादव के टोटल 9 कानि संग्रह, डेवताओं की मुर्थिया, उनने सो इक्यावन, खेल किलो ने, उनने सो तरेपन, जालक्समी कैद है, उनने सो सत्तावन, अभी मन्यू के आत्मत्या, उनने सो उनसर्ट, छोटे-छोटे जाजमेल, 1961, किनारे से किनारे तक, 1962, तोटना, वेरिंपोटेंट कानि संग्रह, 1966, अपने पार, 1968, डोल और अन्यकानिया, उनने सो बात्तर, हासिल तथा, अन्यकानिया, 2006, टोटल कितने, 9 कानि संग्रह, ठीकि, आगे चलते हैं, उसन नमबर 89, निम्ध में से लाल पान की ब जवाब कीजेगा, जवाब कीजेगा, जी बलकुल, आंसर हमारा हो जाएगा, B, C, T, रंगी, जंगी, सुनरी, ये तीन हो जाए, लाल पान की बेगम कानी के पादी, देख लेता है, लाल पान की बेगम मर्फने सो नातरे नुद्वारा रचित कानी है, ठीक, इसमें जितने पात्रा, उनका रिवीजन करेंगे, इसमें पात्रा देखेंगे, बिर्जु की मा, कानी में इसी नाम से आईए, वे बिर्जु की मा, ठीक है, बिर्जु, चंप्या, मखनिफुआ, जंगी की पुतव, जंगी, रंगी कौन, जंगी का पेटा, सिद्दु की बहु, सववाइ सुनरी, रादे की बेटी और लरेना की बीबी, ये पात्रा है लालपान की बेगम कहनी के, आगे चलेगे, कॉस्टर नमबर 90, निमने में से सिक्का बदल गया कहनी के पात्रा है, फिरोज, सरोज, जैनी, मसीद, आस्मा, चार ओप्सन है, जवाब देना है आपको, कौन सिक् जी बिलकुल, आंसर हमारा होगा, A, C, D, फिरोज, जैनी, मसीद, सिक्का बदल गया, कानी, कृष्णसोप की द्वारा रचित है, इसमें टोटल इतने पात्रा है, देख लेते हैं, लिवी जग हमारा हो जाएगा, सानी, साजी, थानेदार, दाउद खा, पटवारी, जैनी कोना सेरा की मा, हसैना, जिगरा, फिरोज, रसुली, ठीक है, यह याद रखेंगा, आगे है कॉसर नमबर 920, टीटी, निमलेकित में से किस कानी का पात्र है, हम रिस सर आ गया है, गैंगरीन, दुलाईवाली, यीदगा, बिल्कुल, जो है, यहाँ पर गैंगरीन, कानी का पात्र है, गैंगरीन, जो है, रोज, दूसरा नाम, अग्या द्वारा रचित है, चार इसमें पात्र है, कौन-कौन से पात्र है, इसमें, मालती, जो की मुख्यां पात्र है, महिस्वर, मालती के डोक्टर, पती, टीटी, म कालती का बेटा मैं यानि की कहनी का ठीक है आगे चलते हैं कौसर नमबर 92 निमलिकित में से कौन सी कानी सोजे वतन कानी संग्रया में संकलित है यह मेरा वतन है सेक मक्मूर मुक्ति दन नसा दुन्या का सबसे अन्मोर प्रत्मी चार उप्सन है जबाब दीची पताईए जी बिल्कुल आंसर अमरा हो जाएगा A B E यह मेरा वतन है सेक मक्मूर दुन्या का सबसे अन्मोर रत्मी सोजे वतन की बात करो तो इसमें टोटल जो है है यहाँ पाच कानी संकलित हैं सोजे वतन में पहली कानी इसके दुनिया में हुब्ब वतन हिंदी में नाम बोले तो सां सारिक प्रेम और देश प्रेम दूस्ते कानिया दुनिया का सबसे अन्मोर रत्म थर कानिया यह मेरा वतन है फोर्ट सेक मक्मूर फिप्त सिल्ले मातम यानिकी सोब का फुरसकार आगे चलते हैं कौसर नंबर 93 राजा निर्बंस्या कानी संग्रया में कुल कितनी कानिया संकल पंद्रया सत्रया उननीस इकिस आपको बताना है पुर्सर नंबर 93 का जवाब देना है यह जी बिलकुल आंस्वर हमारा हो जाएगा 19 कहान तो कहने है स्कृर्ण नम देख लेते हैं राजा निर्बंस्या में ऊंचाहिए 19 से थैपन कोई आटावन बिदादां प्रक आसन वर्स्क्तिक है 19 कानि संग्लित है नाम देख लेते हैं कौन कोई से वे उननिस मानि निस ख सुब्य का सपना मुर्दों की दुनिया आत्म के वाज राजा निर्वन से तो पठ्ठ करम में हैं तीन दिन पहले की रात कर्मियों के दिन बठके हुए लोग चाहे गर्ड शोक चिन इनसान और हैवान नोगली पेसा गाए की चोरी सच और जूट बेकार आदमी ठानेदार आपकी कानिया है वह को सिक अकटपर कानी संग्रहें में संक्लित है टोटल उसमें 10 से 11 कानिया है ठीक है हम रिस्तर आ गया पट्रिया कानी संग्रहें में संक्लित है टोटल कितनी कानिया उसमें 14 कानिया है ठीक है आज कही है हमारा हिंदी कानी वाली उनिट का अंतिम कौसन ह तिंदी कारणीवाल उनिट के कॉशन समात्त होते है यहां पर है हमारे हिंदी कारणीवाली उनिट के कोशन समात होते हैं बुरी यूनिंग चलो तो अपनी क्लास सुरू करते हैं जैसा कि आपको पता है जो बच्चे रेगुलर है उनको पता होगा जो पहली बार किलास में उनको मैं बता देती हूं करना क आपको करना के आप एक पैन जरूर लेकर बैठ जाना दर्सक बनकर मत देखना कि अपना ए शी ना रामस वो चलास देख रहे नहीं थोड़ा कपी पैन लेकर बैठ ना और नंबरिंग कर लीज़ेगा वन तो 3 4 चाहि कर लीजेगा आप देखेश्य को ओने सोब कर little गया है अपने जवाब ढूरा नएन जवाबं दिखि तो ड़िए प्रेट जो क्यों सा प्रोप्स अनरी टोपिक क्यों कर लीज़ेगा कौन सा कौसन गलत है टोपिक अनतटक को मैं कर लेना defining और लात टोपिक रहें गलत है पंगते के करम वाला गलत हो यह पात्र वाला गलत है अंक के बात रहीं ढूल लुह कर दो किह पर साथ को क्रिकत हो सब्सक्राइब अच्छे ढ़ुब म capable कि बीजिए अब शीo कर लेना है उस टॉपिक का जहां से आपके कोसन गलत हो रहे हैं टोटल जैसा कि मैंने बताया है कि लास के बाद में मुझे बताईएगा कि आपके 250 में से कितने कोसन सही हो रहे हैं यह बताना आपके अपनी सुर्म की जिम्मेदारी है वीडियों में कमेंट कर रहे हैं और यह जब ही बता पाओगे यदि आपने चीजे नोट करी है करम से आप किलास देखते हुए चले हो मुझे पता है कुस बच्चे सुरुबास से आखनी तक रहने वाले हैं कुस बीच में आएगे कुस बच्चे कोसन देखकर बीच में गायाब हो जाएगे क्योंकि कोसन का सामना कर पाईगे की को संहार है था हो नहीं करते लेकिन आपको बता देती हूं कि अगर यहां पर को सामना कर लोगे आजव Nick directly को देआसे बहुतउनosर he चाहे अभी देखो चाहे बाद में देखो कभी भी देखो लेकिन यह कॉस्टन जो है 250 के 250 कॉस्टन सोल जरूर कर लीजेगा अब हम सुरू करते हैं अपनी क्लास आज की कॉस्टन नंबर बन देखेंगे याँ पर अंदेर नगरी नाटक के संबन में सत्य कथन है आपको बताना है कि इन पाचों में से अंदेर नगरी नाटक के बारे में क्या क्या सही पॉइंट है कॉस्टन को ध्यान से पढ़िएगा NTA के प्रकॉस्टन है सारे ए पॉइंट है नाटक के आरम में गुरु मैंत अपने दो चेलों के साथ गाते हुए आते है बी पॉइंट है नाटक का मूल परतिपाद्य लोग और भोग से संबन्द से है सी पॉइंट है यह नाटक भारतेंदों ने जगरनाथ में नैस्नल ठेटर के लिए दो दिन में लिखा था डी पॉइंट है अंदेरनागी नाटक का परकासन 881 में हुआ था यह पॉइंट है तीसरा अंठ बाजार का है जो लोग के लिए सीधा उप्धिपन है आपको बतान मैं आपको बता देती हूँ जो आज के 250 कोशन है यह आपने कभी ना कभी मेरे चैन्यानं पर शोल किये हुए है ठीक है इसलिए मैंने मैराथन भी रखिया ठीक है क्योंकि कल ऐसे यह था तरह तो इसलिए मैंने तो जाए एक दिन पहली है यह आपको अपको मैराथन किलास र हो जाएगा option 3 a b d c और e गलत क्यों है क्योंकि भारतियंदु ने नाटक एक दिन में लिखा था और का पर बनारस में नैशनल ठेटर के लिए ठीक है और यह दूसरा अंक जो है पाजार का है पीछे क्या लिखा था तीसरा अंक यह आपके रिवेजन क्लास है अगर आज आप य पाइदा होगा नमबर 2 ए चंद्रुगुपनाटक के पर्था मंक में कितने दिरिष्टे हैं 11 10 9 14 आपको बताना है इन 4 में से पर्था मंक में कितने दिरिष्टे है चंद्रुपनाटक में हाँ यह mcqm आपको बता देती हूं 250 के 250 कोसन मेरे द्वारा बनाए गया है फुद नफ्काइबटक के इसलिए इजी कोसन था जबआप हो जाए Gandhi कितने लिए कि लनगे कि न सबझ के नाम से दोनों नेन्विनों सूर दास भहिक अभीकुल राई राम के नाम से घास जंगल की तुरसी दास भहिया बजी रभुराई परस्तुत गीत में जो यह नसाई और जो यह राई सब्दाया ना इसका अर्थ बताना आपको इसका अर्थ क्या है ठीक है चार पाच आपके सामने अगर आपने नाटक पराए मेरे साथ पराया तो आपने देखोगा नीचे उनके अर्थ दिये हुआ तो जब एक स्टेप आगे जाएगे तो अब यह गीत नहीं पुछा जाएगा काफी बार पूछा जा चुका है तो क्या होगा इन गीत का करम पुछा जाएगा या इनका अर्थ पूछा जाएगा इन दोनों में से कोई एक चीज पूछी जाएगा तो क्योंकि सुरुबाद में नई स्टुडेंट आते हैं उनको थोड़ा बताना होता है समझाना होता है फिर दीरे दीरे फ्लो अपना भी बनता चला जाएगा जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो ज अर्फोर राज नमबर फॉर नाटक के संबन में सकते कथन आपको बताना इन पाचों में से क्या क्या पौइंट मेंछी सा मोगी बिल्कुल ऐसरे मैं में भाराज्ड़ी चाहिझा इसाधा नाके में Việt 9。」 पाच पॉइंट आपको बताने इन में से क्या सही है क्या गलत है चार आपके सामने आपके स्कीन पर आपको दिखाई दे रहे होगे एक चीज और बता देती हो अब तक क्या होता था आपके में परकासन वर सन में पूछते थे लेकिन अब संवत में भी पूछा जाने लगा त पेपर निया किसी भी रच्चना का संवत में समय पूछे तो करना क्या क्या है आपको क्या करना इसमें पहर शामने समय निकल कर आ जाएगा तो कि इसमें गबलाना नहीं कि याद करना है नहीं बस हमें जो है यह पता होना चाहिए कि संद में से संबत कैसे निकालते हैं जी बिल्कुल यहां पर हमारा जवाब हो जाएगा ऑप्शन थ्री ए बीडी बिल्कुल सही है तीनों पॉइंट योगी गाते हुए आते हैं राष्ट्र चेतना को प्रतिविंबित करता है और तीसरे अंक इस्थान मैदान है गलत क्या परकासमर्स क्या 880 पीछे क्या लिखा हो दा 881 ले गलत हो गया ठीक है और साथ अंक नहीं है भारत दूर्दसन नाटक में कितने अंक है छे अंक है आगे चलता है कौसान नंबर फाइग जागो जागो रे भाई सोवद नीशी बैस जागो जागो रे भाई नीशी की कोन कही दिन वित्यों काल राती चली आई देखी परत नहीं हित अनित कच्छू परे वैसरी बस जाई भारत उर्दसन नाटक कि किस अंक में यह पंक्ति है आपको बताना है कि कौन से अंक यह पंक्ति है पर्थमंग तीसरांग चोथांग जैसे पंक्ति इसके बारे में दो तीन कोसर बन सकते हैं कोंसे अंकी है किसकी पंक्ति है ठीक है और साथी इन मेंसे दो तीन पंक्ति देकर इनका करम भी पूछा जा सकता है हाँ भारा दूर्दसा और अंदेर नगवी दोनों में जो यह चैचे अंकी है जी पिलबुल आंसर हमारा हो जाएगा कौन से अंकी पंगती है छेटे अंकी पंगती है ठीक है किसकी पंगती है भारत भाग्या की पंगती है ठीक आगे है कोस्न नमबर सिक्स अंधायोगुग नाframes कि अंगों को पहले से बाद की करम में लगाई यह तो यह तो नहीं है पहले से बाद के करमा को लगाना है जो अंक पहले आया उसको पहले रखना है जो बाद में रखना है चार ओप्सन आपको आपकी स्कीन पर दिखाई दे रहे हैं जवाब दीजिए आप्सन नमबर सिक्स का जी बिलकुल यहां पर हमारा आंसर हो जाएगा cdave अंदायूग नाटक में कितने अंक है टोटल पाची अंक है ठीक है पर्थम अंक क्या नाम है कोरव नगरी दूसरे अंक का नाम पसुका उद्या तीसरे अंक का नाम अस्वत्थामकार्दसत्या फोर्ड गांदारी कस्राव मैं आपको बता देती हूं जब तक आपके पेपर में अंदायूग भारत दूर्दसा चंद्रगूप्त इसकंद्रगूप नाटक लगे रहेगे उनके अंकों के नाम जो है आपसे पूछे ही जाएगे कितने अंक है यह भी पूछा जाएगा और उन अंकों के नाम भी नाट्बर किजिए पाच यहां पर प्वांट आपको बताने इन पाचों में से थ्वा ज़िएं पांग में लाता है अंद और दीou नाटख में जाएग हाँ जब inform system सब्सें कि और जब भी work of options आता है ना तो आपको करना क्या होता है Elimination method जो है U करना होता है जैसे इसमें सबसे easy point किया है Parcasan verse वाला easy point है नायटक में कितने आंग है ये भी easy point है तो हमें पता है नायटक में जैसा कि में पीछे बताकर भी आयो 5 चंग है तो हमें पता है दी पॉइंट गलत है तो दी जिसमें है वो एलिमिनेट कर लो उसके बाद हमें पता है अंदहिवनाटर का परकाशन 1905 में यह परकासित हुआ था तो दोनों में से का पर है यह है तो यानि हमारा फॉर्थ जबाब हो जाएगा एलिमिनेशन मैंतर यूज करोगे तो आपके कभ यहां पर अंदहिवनाटर का आरम का पर इस्थापना सिर्शक्स होता है ठीक है और नाटक में पाच जंग है इसलिए हमारा सी और डी पॉइंट गलत है आगे चलता है कॉस्टन नमबर एट इसकंदुपनाटक की स्तिरी पातर है आपको बताना है इन में से कौन-कौन से इस अगे चलते हैं आपर उससे पहले इसकंदुपनाटक के सभिस्तिरी पातरों के नामें एक बार देख लेते हैं देवकी अनंतेवी जैमाला देवसेना वीजया कमला रामा मालिवी आगे चलते है कॉस्टन नमबर नाइन सूची वन को सूची दो से सुमेलित कीजिए एक तरह पर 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 एक तरह पर उनकी भूमी का कोन क्या था आपको मैच करना है प्रंदत मात्रगुप खिंगिल मुद कर दोसी तरह पर हून आकरमन कारी कावय करता कालिदास मगद का महाना है विदुसक आपको मैच करना है यहां पर चार ओप्सन आपके सामने है कॉस्टन नमबर नाइन का जवाब दीजिए बताईए बही जवाब दीजिए जी बिल्कुल आंसर यहां पर हमारा हो जाएगा ओप्सन टू प्रंदत मगत का माना है मात्रगुप कावय करता कालिदास खिंगिल मुणा करमन कारी मुद्गल विदुसक आगे चलते हैं यहां पर ये श्कन्रगुप नाटक के पुरुषपातरों के नाम है पता ही आप सभ अब प्रित्य आंक में कितने डिस्या तर्ग को पताना है तेस्या अपन कितने डिस्या चार आपोप्सषरे में 11 यह फितन fire कमोपको बताना नंबरर 10 DEójine तकhuto 10 जेवाब भी, क्या दो और आपो इन पार ही तो नो चाहिए कुन से आंक में यांक हो द keynote%, साह Mister, और या आपको यह पर आंस्वर नहीं हो जाएगा नो दिरिष्ए है इस चंदरुगूप नाटक के इंप लिखा भी हुआ है मैंने यहां पर देख लेते हैं चंदरुप नाटक में टोटल चार अंग है पर्तम दिरिष्ए है दूसरे अंग में 10 तीसरे अंक में 9 और चथुरत अंक में 14 ठीक है याद रखेगा इंपोर्टेंट है पिछले बार आपके पेपर में 4 अंक में पूछा गया था कितने दिरिश्या है एक स्टेप आगे जाएगे तो इनके नाम भी पूछे जाएगे ठीक आगे है कौसन नमबर 11 चंद्रगुपनाटा के पर्थम अंक के दिरिश्यों को पहले से बात के करम में लगाएए ए मगत समराट का विलास कानन बी सिंदू टटपर दांडयान का अस्रम सी कानन पत में अलका डीप फार्टली पुतर के में एक बगन कुटिर ए तकसिला के गु जी बिल्कुल यहां पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑफशन फोर देखो तकसिला के गुरुकुल का मठें इसे नाटक का पढ़ारम होता है तो सबसे पहले तो मैं हमेंसा कहती हूँ जब यह दिरिश्यों का करम वाला कौसन आएगा पहल और आकरी आपको पता होना चाहिए वह कि अवाज कि वह वफटिंग होड़ी है कि अब बता हुए एक बार बच्चो तो देखो एक इसमें है यह दो में है यानि दो तो हमारे इलिमिनेट होई गए क्योंकि हमें पता है पर्थम अंके पर्थम दिरिश्य का नाम यह है तो इसलिए जो है मैं हमेंसा कहती हूँ पहल को जा रहें नाम यह आप रखे हुए है तो कि आप लोग टेक लेचेहिए आगे चलता था है कोछसव इसन आपको बचानास को कोन सी जिशा में भेघते हैं अoirटे कि सुरुमांट थी कि तो बहु जा तो यह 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 अवाज को लेकर तो आप लोग एक बार अपना पुद क्योंकि अगर मेरी तरफ से कोई परिशानी होती तो सभी बच्छों को होती पताईए जबाब तीची जी बिल्कुल आंसर हो जाएगा पूरब दिशा में बेजते है नाराय अंदास को और गोवर्दर अंदास को कौन सी दिशा में बेजते हैं पस्षिन दिशा में ठीक है दो कोसा नमबर 13 देख जो कुछ सीधा सामागरी मिले तो सिरी साल ग्राम जी का बालबोद सित्र को अंदेर नगरी नाटक में यह संबाद किस पात्र का है आपको बताना है नाराय दास गुरुमेंत को वर्दन दास जातवाला ब्रहमत कौसा नमबर 13 जवाब दीजे जी बिलकुल आंसर हमाय हो जाएगा गुरुमेंत की यह पंगती थी आगे चलेगे कोसा नमबर 14 भारत दूर्दसा नाटक में चोथे अंक में आए पात्रों को पहले से बात के करम में लगाई है रोग मदीरा आलस से अंदिकार सबसे पहली बात तो आपको यह पता चल गई कि भारत दूर्दसा नाटक के फोर्ट अंक में कौन-कौन से पात्र आते है यह चारों आते है रोग मदीरा आलस से अंदिकार बस अब आपको क्या करना है कि कौन सा पात्र पहले आया है कौन सा बाद में आया है ठीक है चार ओप्सन है और यह चीज नोट कर लीजेगा भार जी बिल्कुल आंस्वर कमरा हो जाएगा A C B D सबसे पहले रोग फिर आलस से फिर मदीरा और सबसे आखरी में अंदिकार आगे कौन नमबर 15 बारा दूर्दसा नाटक के पर्थम अंक की पंक्ति को पहले से बाद की करम में लगाईए यहां पर आपको पाच पंक्तिया पहले से बाद के करम में लगाना है ए पंक्तिया लड़ी व्यदिक जैन डुबाई पुस्तक सारी बी रोहू सब मिली गई आवू भारत भाई पंक्तिया अंग्रेज सुक साज सजे सब भारी डी पंक्तिया सब के पहले जेही इसवर देह बल दिनो इपंक्तिया जैबई साथक्या हरी चंदरू नौस यहाती पाच पंक्तिया आपको इनको पहले से बाद के करम में लगाना है चार ओप्सन है जवाब दीचिएगा कॉस कॉसन नमबर 15 का जी बिल्कुल यहां पर हमारा जवाब हो जाएगा बी डी ए सी देखो इसमें दो तीन पंक्ति तो बहुत ही परसीद है एक तो यह रोगुसम मिली के आवु भारत भाई अंग्रेज सुक साज सजे यह इतनी परसीद पंक्तिया और जब करम वाला कॉसन बन आपने देखो होगा पार्च में से दो तीन पंक्ति बहुती जो परसीद है जो बार बार पेपर में पूछी जा चुकी है वे करम में जरूर मिलती है ठीक है तो इन दोनों पंक्तियों को खास तोर पर ध्यान रखेगा आगे चलता है कॉसन नमबर 16 अंदयू गुनाटक के सीर्शक का क्या नाम है पंक पहिये और पट्या पंक्तियों हवा और रद पर्गो की मिलती हूँ अंदयू आपको बताना है जो तीसरे और चोते अंग के बीच में अंतरा लाता है अंदयू गुनाटक में उसका नाम क्या है बताईएगा कॉसन नमबर 16 का जवाब दीजीग जी विल्कुट यहां पर हमारा जवाब हो जाएगा ऑप्शन वन पंक पहिये और पट्या है ठीक है आपका स्वागत है अनुतिवारी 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 आपकी फर्स्त लाइप किलास है अंदयू नाटक में यहां पर एक बार देख लेते हैं उन्निसो पच्छ पासित हुआ गीति नाट्या पाच यंक है ठीक है हम सभी नाम देख चुके सुरुवाद में मिलती है अंदयूग नाम से बीच में अंत्राल मिलता है पंक पईय और पट्या और आखनी में समापन मिलता है परभु की मिल्ट्यू ठीक है यह वियात रखेगा आगे चलते है कॉस्टन नमबर सेवन्टी बच्चल सिंग के अनुसार अंदयूग नाटक के संबन में सत्य कथन है पाच यहां पर पोइंट है आपको बताना है इन पाच जमिल से क्या क्या पोइंट सही है बच्चल सिंग के अनुसार आपको बताना है ठीक है एक पोइंट भारती ने मुल्यों की तलास में तीन नाम दिया है सास सवतंतर्ता और सिर्जन की अंदयुक कदापी ने लिखा जाता यदि उसका लिखना ने लिखना मेरा वसकी बात रहे गई होती पाच है पोईंट यहां पर आपको बताना है बच्च शिंग के नुसार कौन-कौन से हुआ है जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा option 2 केवल b c d b c d यह तीनों जो कोटेशन है किस किया बच्चन सिंग वाली बुक में आपको मिल जाएगी और यह और e किस किया यह भूमिका में एक दी हुई है पंक्ति धरमवीर भार्दी की दोनों कोटेशन है ठीक आगे चलता है question number 18 इसकंदगुप नाटक के संबन में सत्य कथने आपको बताने इन पाच्चों में से क्या-क्या पॉइंट सही है इसकंदगुप नाटक के बारे में जो कोई नहीं नहीं है लेकिन यह आंसर भी तो नहीं है ना आंसर तमारा B C D है ना तो वह तो है option में तै कुबित है जो गया आपको बताना है यहां पर क्या रहे हो कि सहारय और 4 options सेमने कभी है अलग अलग है यहां पर शकंद पनाटक की बात हो रही है आपको बताने इन में से क्या सहिए क्या क्या तैस्तरिस दिरिस्स है नाटक का पढ़कासन निस्ए औराफाइस 12 में हुआ पर्थमंग में 6 दिर्ष्ट है नाटक में कुलपाच अंग है चतुर्टंग में 6 दिर्ष्ट है चार ओप्षन है जवाब देना है आपको 18 का जवाब दीजिए बताइए क्या हमारा जवाब होगा आपको 18 का जवाब दीजिए जी बिल्कुल आणसर हो जाएगा A B D देख लेते हैं यहां पर एक बार डिटेल में इसका अपनाटक परकासन कव है 1928 कितने अंग है पाच अंग है टोटल कितने दिर्ष्ट है 33 कॉम से अंग में कितने दिर्ष्ट है यह भी आमें पता होना चाह आगे चलता हैो सुस्त नमब необходимо चाहिए और काुसर को नियुक्द दिर्ष्ट के पर्थमन के दिर्ष्टो के नामें आपको पहले से बाद के करम में लगाना है ए पत्मे मात्र गुप्त बी उज्यनी में गुप्त सामराज्य का इसकंदावार सी अवंती के दुर्ग में देव सेना वी जया जैमाला डी अंत्यपूर का दुवार इन नगर प्रांत के पत्मे ठीक है पाच पॉइंट आपके इनको पहले से बात की करम में लगाना है चार ओप्सन है कॉसर नंबर नाइंटीन का जवाब दीजिए क्या हमारा जवाब होगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्सन टू बीए डीए सी देख लेते हैं इस कंदू पुनाटा के पर्था मंग में साथ दिरिश्य साथ के साथ के नाम यहां पर रखे हुए हैं कम से कम पर्था मंग के दिरिश्यों के नाम तो यादी करकर जाना ठीक आगे चलता है कौसन नंबर 20 सुची वन को सुची दो से ब्लान करना एक तरह पर पात्र दोसी तरह पर उनकी भूमिका आपको बताना है कौन से पात्र क्या भूमिका थी सक्टार फिलिप्स देवदत नागदत मुदगर नापन की भूमिक है तकसिला का राजकुमार कौन थ आपको बताना इन में से स्रिकंदर का चितरफ मगद का मंत्री मालवगन के पदाधिकारी चार ओप्शन है कौसन नंबर 20 का जवाब दीजिए जी पिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ओप्शन 3 सक्टार मगद का मंत्री फिलिप्स सिकंदर का च्छतरफ देवदत नागदत मालवगन के पदाधिकारी आंबिक तकसिला का राजकुमार आगे चलते हैं आपर कौसन नंबर 21 पर चंद्रगु पनाटक के संबंद में सक्त् पाइन पाँच व Beitろ चंद्रगुफनाटक के बारें तरी पर्मच में परिवर्थित रूप है परकासन 1935 में अभिनवत चंद्रगुप्त के नाम से किया गया है चंद्रोगुप नाटक का पड़कासन 1931 में हुआ नाटक के स्रूण कंदर के से सुरु करकर के सेर्ल्यूकस स संदी तक का विस्तार है पाच पोइंट आपको बताने इंग में से क्या सही है क्या गलत है चार ओप्सन है को सन नंबर 21 का जवाब दीचे बताइए क्या हमारा जवाब होगा इतना फीवर चल रहा ना याद रहते है बस जी पिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्सन 3 केवल A.C.E. परकासन कब वह था उनने सो तैटीस में अविनव चंद्रगुप्त के नाम से परकासन कब वह था उनने सो तैटीस और नाटक में कुल चार अंक है ठीक है यह तोनों पीछे यहां पर गलत लिका हुआ ता इसलिए हमारा बी और डी गलत हो जाएगा तिक आगे चलता है कौसर नमबर 22 फिर इस राज में सादुम आत्म इन्हीं लोगों की तो दूर दसा है अंध्यान अग्री नाटक में यह संवाद किस पात्र का है आपको बताना है पहला प्यादा गुरुमैन गौवरदंदास दूसरा प्यादा आपको बताना है कौसर नम माना हो जाएगा पहला प्यादा अगे कोसर नमबर 23 रंगमंज की दिश्टी से उनका मैंत्पूर नाटक अंध्यर नगरी नोटंग की शैली पराधारित यह नाटक अपने किर्यात्मक सब्दों से व्यंग्यात्मक गीतों से ऐसा नाट्टे भी परस्तुत करता है जो सब्सक्राइबाज भी बच्चन सिंग राम सब्रूप चतुर्वेदी चार यहां पर ऑप्सन है कॉस्टन नमबर 23 का जवाब दीजिए बन लाइनर यहां पर हमारा जवाब पर जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा ऑप्सन 3 बच्चन से यहां पर यह बच्चन सिंग के अंकों के नाम है आपको बताने इन पाच्चों में से कौन कौन से भारादूर दसन नाटक के अंकों के नाम है वी थी गंवीरवन का मध्यबाग राजसबा किताब खाना लोगसबाग चार उप्सन है जवाब दीजिए फॉसर नमबर 24 का जी पिल्फुल आंसर हमारा क्या हो जाएगा केवाल ए भी डी भी थी तो यह वी थी गंवीरवन का मत्यबाग और किताब खाना देख लेते हैं यह आपर बायादूर दसन नाटक 880 परकासन वर्स नाटक रासक क्या लाता है यह छे आंक है पहले आंक का इस थान बी थी दू दूसरा अंक समसान टूटे फूटे मंदिर तीसरा अंक मैदान चौथे अंक में इस्थान नहीं दिया हुआ है पाच्व अंक में किताब खाना छटे अंक का इस्थान गंभीरवन का मत्यों का अगे चलते हैं कौसर नंबर 25 इस बार आपको बताना है भारत उर्दसन नाटक जल्द समक्राइब और 25 इस बारिया ने नहीं संठे दूशा ऊंक में पूचा आपको बताना है निलज़ता भारत भारत भाग्या भारत तुर्देव आसा चार उप्सें जवाग तीजे गां मेरे याद नहीं कि भीति टाइमिंग वो जो है टाइपिंग मिस्टेक है क्या कह कोई स्टुडेंट कहता है कम स्पिर में अपने अगर ज्यादा बच्चों को परिशान होगी तो बताएगी हमारे तुफान आ गया है मैंजी हमारे इतर भी जो आ गया मुझे गड़र हो रहा था वाइ-फाइ बनना हो जाए क्योंकि सारे तीन बजे के लगब जा मौसम खराब हुआ था तो मुझे डरता कभी बाइ-फाइब बनना हो जाए कि लास को लेकर इतनी प्लैनिंग की हुए कि आज किलास हो जाने चाहिए हमारी जी बिल्कुल आंसर यहां पर हो जाएगा केवाल A B E निरलजता भारत और आसा इन तीनों का परिश जो है दूसरे अंक में होता है कि आगे कौसर नंबर 26 इस कीर्थी का पूरा जटिल विदान जम मेरे अंतर में उब्रा तो मैं असमंजस में पड़ गया थोड़ा ड़ भी लगा लगा कि अभी सब्द भूमी पर एक कदम भी रखा कि फिर बचकर नहीं लोटूंगा आंदायूग नाटक के विशे में यह कथन किसका है आपको बताने है रामचन शुकल नामवर सिंग बच्चन सिंग धरमविर भारती का यह संबाद है यह कथन है ठीक है यहां से पंक्ति आप से कुछ है भूमी का वाकिम आपको पढ़ा कर आई चुकिए आगे चलते हैं कोसन नमबर 27 मंगला चरने नाराया नम नमस्कृत्य नरम चैम नरपतमा देविम सरस्वतिम व्यासम ततो जै मुदियरेद उप्रोक्त मंगला चरन किस नाटक के आर 27 का क्या हमारा जबाब हो कि जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा किस नाटक के आरह मंगला चरना से होता है अंधायूक नाटक कौसा नमबर 28 रक्ष्णियक उस भी नहीं थाया संस्कृति थी एक बूढ़े और अंदे की जिसकी संतानों ने मायूद गोशित किये जिसके अंदेपन में मर्यादा गलित अंग वैस्यसी परजा जनों को भी रोगी बनाती फिरी उस अंधी संस्कृति अंधायूक नाटक म चार ओप्सन है कौसा नमबर 28 का जवाब दीजिए बताइए क्या हमारा जवाब होगा जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा प्रहरी टू आगे चलते है कौसा नमबर 29 कवी ता करना अनंत कुन्या का फल है इस दुरासा और अनंत उतकंठा से कवी जीवन व्यतित करने की इच्छा कुई संसार के समस्त अभावों को ऐसंतोष क्याकर हिर्द्य को धोका देता रहा इसकंदगुप नाटक में यह समवाद किस पात्र का है आपको बताना है मात्रगुप बतार इसकंदगुप परख्यात कीर्दी को संसार नंबर 29 जवाब दीजे क्या हमारा जवाब होगा और अगली मेराथन जो होगी हिंदी निवन्द पर होगी तो हिंदी निवन्द किलास हो जाइब बिलकुँ यह पर हमारा जवाब होगा ओप्शन मन मात्रगुप पहले को संसे नमबर 30 विजह का चननी कुला सिर्दय की भूप मिटा देगा दोनों इंपर्टैंट है फिछल चक्रपालित संसाल में जो सबसे मान है वे है क्या है त्याग का ही दूसरा नाम महत्व है बढारानों का मोत त्याग देना वीरताकर ऐसे important है त्याग का ही दूसरा नाम क्या बता है महत्व यह भी important है इसकंद्रुगुप नाटक में यह संवाद किस बात्र कौन से पात्र का आपको बताना है मात्रुगुप बटार किसकंद्रुगुप पढख्यात की इर्थी कॉसर नमबर ठर्टी जी बिलकुल आप्सवर हमारा हो जाएगा ऑप्सवर इसकंद्रुगुप नाटक के पर्थम पंक्ति को पहले से बात के करम में लगाई यह याद रखेंगे आपको पाच मैतुन पंक्ति मिल जा रही है अगर किसी को नहीं पता है तो जाकर पुछ से देखना अपने नोर्स में जाकर पाच पंक्ति मैंने इंपोर्टेंट में करवाई हो लिए टिक ए पॉइंट है आर्यवर्ट का वविश्य लिखने के लिए कूछ चक्र और परतारना की लेकनी और मसी परस्तुत हो रही है बी पॉइंट है संसार भड़की नीती और सिक्सा कार्थ मैंने यही समझा है कि आदर सम्मान के लिए मर मिटना ही दिव्य जीवन है सी पॉइंट परमादमी मनुस्य कठोर सकते कभी अनुभब नहीं करता दी पॉइंट एक अगनी में गंदक का स्रोत आर्य वर्थ के लोस्त्रगार में बुसकर विश्पोर्ट करेगा इपॉइंट अतीर सुको के लिए सोच के और नागत भविश्य के लिए भै के और वर्थमान को मैं अपने अनुपूर बनाई लूँगा फिर चिंता किस बात की पाच पॉइंट है यहाँ पर जवाब देना है चार ओप्सन है कॉसन नमबर ठर्डी वाद बताईएगा जवाब दीजिएगा जी बिल्कुल हमारा हो जाएगा A B D E C सबसे पहले आर्यवर्थ का वविश्य उसके बाद संसार भड़की नीती फिर एक अगनी में गंदक का सुरोत वाली पंगति उसके बाद अतीज सुकों के लिए सोच क्यों पर सबसे आकरी में चानक्या की पंगति परमाद में मनुझसे कठोड़ सकते हैं कभी अनुबब नहीं कर ठीक है आगे चलते है कॉसन नमबर ठर्डी टू चंद्रगु पनाटक के स्त्री पात्र है एलिस नीला देवसेना अलका राम इन प जी बिल्कुल आंसर हमारा क्या हो जाएगा A B D एलिस नीला और अलका ये तीनों चंद्रगु पनाटक के स्त्री पात्र है आगे चलते हैं यहां पर एक मिनट यह टाइपिंग मतलब बुक में ही मिस्टेक है लीला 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 यह ठीक है यह याद रखिएगा लीला लिखा हुआ था ना जी आगे कॉसन नमबर 33 उन दोनों में स्रिंगार और रोद्र का संगम है वैभी कितना आकर्सक है कितना तरं सेवानी की है भारा सम्राठ होने की उसमें कितनी विनैसील वीरता है चंद्रुप नाटक में यह समबाद किस पात्र का है अलका मालविका कार्नेलिया कल्यानिया आपको बताना है कोंसे पात्र का यह समबाद है कॉसन नमबर 33 आपको हार लगेगा लेकिन मैं आपको बता इसलिए रखा है क्योंकि एक बहुत ही मैत्पुन बुक में मुझे मिला है तिक अगर यह कॉसन गलत हो गवरानमत समझा दूंगी सूची वन का सूची दों से सुमेलित कीजिए आपको बताना है यह चंदर्भुप्नाटक से संबंद इता है इसमें कथा यह जैसे तंधी किसमुष्ट कथा से बाताना है इन आम हैं इंचारों में मैच करना है कौन क्या है ठीक है पॉसर नमबर ठर्टी पॉर का जवाग दीजिए जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन फोर दृत्य और तृत्यांग की समस्त कथा बिंदू पर्वतेश्वर का पर्शन पतागा सिकंदर और अन्य व्यक्तियों के छोटे चोटे परसंग परकरी सेल्यूकस और चंद्रगुप्त की संदीक कारिये देख लेता है यहां पर यह बुक है रामचन तिवारी की बुक है आर्थ परकिर्थी आम पढ़ते ही है बीज बिंदू कता का परकरी कारिये तो हम जब कॉन कोन कॉन सी क्या चीज परकरी क्या विंदू यह पता क्या आपको पता होना चाहिए पेपर में अर्गों सिक्क गिंतियों कि हर बच्छा नहीं कर पाएगा इसकी कारंटी टिक है तो अगर आएगा तो आपकी बाद बन जाएगी क्सक्षं के इंपर्ट एंटर रामचन पुरानी लोग कता है जिसे भारतेंदु ने नई दिष्टी से व्यंगार्ट संपन बनाया है बी पॉइंट अंदेनगरी नाटक में हास्य का प्राधान्य है सी पॉइंट तीसरे अंक में राजसभा का दिरिष्ट से है जिसमें विलासी बड़स वीरू राजतंत्र या परसासन पर व्यंगेट किया गया है दी पॉइंट चोथे अंक में समरद्धी के विरूद चेतामनी क्योंकि वही परलोबनों को जनम देती है इपॉइंट पांच में राजन्य की मोज बनाता हुआ गोवर्दन अंदे नगरी के गुंगाता है जाज चीजों का भेद गाया हो गया है चार ओप्सन है जवाब दीजेगा फॉसन नमबर थर्टिफाइब इस कंद को अपना तक कभी मुझे मिलाए बोलो राना ठीक है जी बिल्कुल यहां पर आंसर जवाब हो जाएगा ऑप्सन वन केवल ए बी ए जो गलत है वो मैं हाइलाइट करकर उसको सही करकर लिख देती हूँ जवाब में ठीक है आगे कॉसन नमबर थर्टिफिक्स चना खावे तोकी मैना बोले यह अच्छा बना चबैना चना खाए गफूरन मुन्नी बोले यह और नहीं कुछ सुनना चना खाते सब बंगाली जिनकी धोती डिली ठाली आपको बताना है प्रसुत इट्वे जो यह तोकी मैना गफूरन म है निर्ट मुनिस अदिया क्या विपड़ाएं यह कासि की तत्काल परशिद्वक्सिया है बंगाल की तत्काल परशिद्वद्वेया कासी की तत्काली परशिद्वक्सिया ॥ previous पर देख पारे होगे आपर वन लिखा हुआ है तो की वन मैना वन ना वन इसका वन आर्थ दिया हुआ है कि कासी की ततकालिन परसिद वैस है अंदेर नगरी नाटक में दूसरे अंक में मिलती है आगे कोसन नमबर 37 लोग पाप का मूल है लोग मिटावत मान लोग कभी नहीं कीजिए या में नरक निदान अंदेर नगरी नाटक कि किस अंक में यह पंक्तिया आपको बताना है चार ओप्सन है बताएए पर्थमंग तीसरंग चोथांग छटंग कोसन नमबर 37 जवाब कीजि पर्थमंग की पंक्तिया लोग पाप का मूल है लोग मिटावत मान किसकी पंक्तिया गुरु मैंत की पंक्तिया आगे कोसन नमबर 38 अंदेर नगरी नाटक की दूसरे अंक में आए पात्रों को पहले से बात कि करं में लगाई अप देखते हो ना नगरी में दूसरे अंक में अिया बाजार का दिरिश्ची है तो पोल्षभ मारी यह तो तो उसी करं में आपको बने बात को पहले आता है व्योूं बाद में नारंगी वाली घासी राम चना बेजने वाला जात वाला ब्राह्मन मचली वाली बनिया चार उप्सन है जवाब दीजिए कॉसर नमबर 38 का बताईए जवाब दीजिए जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा बी-ए-डी-सी-ई दूसरे रंक में आने वाले सभी पात्रों का करमनुसर मैंने आपकर रख दिया है इसको अगर आपने अभी तक अपने नोट्स में नहीं किया तो कर लीजिएगा सबसे पहले कॉन कबाब बाला आता है फिर घासी राम फिर नारंगी वाली फिर हलवाई फिर पुंजडिन फिर मुगल फिर पाचक वाला मचली वाली जात वाला पनिया ठीक है यह करम रहता है आगे चलता है कॉसन नमबर 39 आपको बताना है भारादूर्दसान नाटक से एक कॉसन है पात रह सूची दों में सूची वन में उनकी वेस पूसर क्या हाब आपके उनकी क्या बोसा थी उसके बारे में आपको मैच करना है बताएगा पात्र भारत दूर्दे भारत मदीरा आलस से कॉसन नमबर 39 चार आप्शन ने जवाब दीजीगा फिर मापको एक बार होड़ अच्छे से समझा दूए जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ओप्शन वन फटे कपरे पैने सिर पर अर्थ किर्ट हाथ में टेकने की चरी सिथिल अंग कि कौन भारत का परवेश होता है ऐसे कुरूर आदा क्रिस्तानी आदा मुसल्मानी बेश हाथ में नंगी तलवार ले किसका परवेश होता है ऐसे भारत दुर दे मोटा आदमी जबाई लेता हुआ धीरे धीरे आवेगा पता ही चल रहा है पड़कर आलस से सावली सिस्तरी लाल कप्रा सोने का गयाना पैर में गुंगू मदीरा आगे चलता है कौसर नंबर 40 को नई पकरत मेरो हाथ बीज कोटी सुथोत फिरत मैं हाआ होए अनाद जाकी सरन गैत सोई मारत सुनतने को दुगात दीन वन्योई सो उन डोलत टकरावत निजमात भारत द चार ओप्सन है कौसर नंबर 40 का जवाब दीजी आगे चलते कौसर नंबर 41 यह देखो भारत मरता है जल्दी से घर उठा ले चलो भारत उर्दसन नाटक में समगाद किस पात्र का आपको बताना है आसा भारत निरलज्टा भारत दुर्देव कौसर नंबर 41 जवाब दीजी आगे चलते कौसर नंबर 42 इसका लुप नाटक के पात्र धातु सेन के संबाद है आपको बताने इन पाच्चों में से कौन और कौन से धातु सेन के संबाद है एस समय पुरूस और इस्तरी की गेंद लेकर दोनों हाथ से खेलता है बी अधिकार सुप कितना मादक और सार हीन है सी पॉइंटर कुरूस है कोतुर और पर्सन और इस्तरी है विसलेशन उत्तर और सब बातों का समयदान डी पॉइंटर में सोना नहीं हूँ क्योंकि उसकी रक्सा के लिए भी धातु क्या आवसकता होती है वह है लोगा इस पॉइंटर संका नहीं करो स्रद्दा करो स्रद्दा का फल मिलेगा पाच पॉइंटर आपको बताना है इन पाच्चों में से क्या क्या सही है चार ऑप्सन है कॉसन नंबर 42 का जवाब देना है जी बिल्कुल आउसर हमारा हो जाएगा ऑप्सन थिरी केवल ए सी टी ए सी टी यह तीनों किसकी पंक्त है धातो सेन की परों आगे चलते हैं कॉसन नंबर 43 धनवानों के हाथ में एक ही माप है वे विद्या सोंदर्य बल पवित्रिता और तो क्या हिर्द्य को भी उसी से मापते है वे माप है उनका एस्वर्य है इसका लगुपनाटक में समवाद किस पात्र का आया आपको बताना है रामा देवसेना विजया जैमाला कॉसन नंबर 43 गुर्यूनिंग क्या जागी कैसे हो आप जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा क्या देवसेना आगे चलते कॉसन नंबर 44 मैं तुम लोगों के भूत वविश्यत और वर्तमान का नियामक रक्सक और दर्स्टा हूं इसकंदु पनाटक म आपको बताना है मात्रुगुप भटार इसकंदुप परपंच बुद्धि पोसन नंबर 44 जवाब दीजिएगा जी बिल्कुल आंस्वर हो जाएगा क्या परपंच बुद्धि का यह संबाद है और इंपोर्टेंट है पोसन नंबर 45 निम्न में से अंदायूग नाटक की पात ध्रितरास की पंग्ति आपको बताना है इन पाचों में से कौन-कौन सी ध्रितरास की पंग्ति है जीवन में पर्थम बार आज मुझे आसंग का व्यापी है बी आज मुझे भान हुआ मेरी व्यात्वी सीमाओं के भार भी सत्य हुआ करता है सी पोइंट है याद मुझे आता है तुमने का था दूंद अनिवारिया है क्योंकि उससे ही जय होगी कौरव दल की डी पोइंट है उनकी गती में ही समाइत है सारे ख्यासों की सारे नक्सक्रों के तैवी गती यी पोइंट है नियती नहीं है पूर निर्धारित उसको हर्चन मानव निर्णे बनाता मिटाता है पाच पंग्ति है पाच लम्हां को बताना है कौन सी पंग्ति दृतरास्खी है चार ओप्शनयाच जवाब दीजिए बताईए क्या हमारा सुबाओ को होगा गषb दैबी गति विदुर की पंगति है नियती यह बड़ी इंपोर्टेंट पंक्त हो मेरी बड़ी पसंदीदा पंगति नहीं पूर्ण निर्दारित उसको हर्चन मानव नीर ने बनाता मिटाता है या चक्य पंगति है अगे चलता है लिए लिए प्लॉल्थ मतलब बर अच्छा कोसन है अगर अज्जामिनर का ध्यान गया तो जरूर इस तरह का कोसन बच जाएगा प्योंकि पंक्ति काफिवार पूछी जा जोगे अंदा युग Alma नाटक के विदूर पात्र की अनुसार किस्किस किसने का था कि मुर्याद मत तोरो तोरी हुई मुर्यादा कुछ लिए अजगरशी आपको पताना है किस्किसने का था विदूर की अनुसार नाटक में विश्म ने, गांदारी ने, त्रोन ने, याचक ने, कृस्न ने, पाच में से तीन लोगों ने कहा था, कोर्ड वाला परसन है, जवाग दीजेगा, चार आप्सन है, कोर्शन नमबर 46 का जवाग दीजेगा, किस ने कहा था, पताईए, जवाब दीजेगा, अची बिल्फूद, आंसर याँ पर हमारा हो जाएगा, A, C, E, किस, किस ने कहा था, विसम ने कहा था, दुरौन ने कहा था, पिरस्म ने कहा था, देख लेते हैं, एक बारे, जेखो, यह पंक्तिया, यह वाली, यह वाली पंक्तिया, आपके प तो रहो किसकी पंगति तो विदूर की पंगति हो जाएगी लेकिन विदूर क्या कहा था इसी अंत्यपूर में आकर किस्ट ने कहा था तो यह पूचा जा सकता है विदूर के अनुसार किस ने कहा था ठीक है इंपोर्टेंट याद रखेगा आगे चलते हैं कौसर नमबर 47 नी से ली गई है कथन दो अंदा यूग नाटक में मा भारत के 18 दिन की संध्या से लेकर परवास तीर्थ के क्रिश्न की मिर्थियों के चंतक का वर्णन है आपको बताना है इन में से क्या सही है क्या गलत है चार जवाब दीजेगा कथन एक और दो दोनों सही है कथन एक और दो जी बिल्कुर आजाएगा हमारा ओप्शन वर्ट दोनों कथन बिल्कुर सही है यह प्याद रखेगा जो यह अंपरिवर्थन वाली जो योजनाय कहां से किस पतिती पर है लोक नाटक परपरासिं ठीक है आगे कॉसन नंबर 48 भाया तुरदासा नाटकी आसा नामक पातर किस वेस में मंच पर आती है लड़का के वेस में वैसिया के रूप में या लडगी के रूप में नर्तकी के आपको बताना है कॉसन नंबर 48 जबाब दीजिए और बही एक बार किलास को देखो शेयर कर दीजेगा जैसा रेस्पोंस होगा उसी के अनुसार आगे की मैरा थन आए टू कर देख लो क्या है लडगी के वेस में आती है कॉसन नंबर 49 मैंने जब वेदना सब की भोगी है तो जो सत्य पाया है वे अकेले मेरा कैसे हुआ एक धरातल ऐसा भी होता है जा निजी और व्यापक का बाहिया अंतर मिट जाता है वे भिन नहीं रहते कईत भिन्य भिन अंदयुग नाटक की विशमी एक अथन किसका है आपको बताना है रामचंशुकल नामवर सिंग बच्चन सिंग धरमवीर भार्दी कोसन नंबर 49 जबाब दीजी क्या हमारा जबाब होगा जी वन लाइनर जबाब है आंसर हो जाएगा धरमवीर भार्दी आगे चलते है कोसन नंबर 50 इंपोर्टेंट कोसन है गोवर्दन दास किस पातर से या परसन पूछता है क्यो बच्चा इस नगर का नाम क्या और राजा का क्या नाम है यानि गोवर्दन दास नातक में कौन से पातर से पूछता है कि इस नगर का नाम और राजा का नाम क्या नारएन दास से पूछता है, जातवाला से या हलवाई से, कौसन नमबर फिवट्यों, जैसा कि मैंने बताए, इंपोटेंट कौसन है, जी, फिल्कूल, आंसर हो जाएगा, हलवाई से पूछता है, वा औरदन दास पूछता है, क्यों बच्चे, इस नगर का नाम क्या, जोपट राचा आगे चलता है कौसा नमबर 51 नारंगी ले नारंगी शीलट की नारंगी बुटवल की नारंगी परस्तुत पंक्ति में जो यह सीलट सब्द आया है इसका क्या अर्जय आपको बताना है नेपाल का एक कस्वा बंगलादेश का एक नगर मुलाया मीठी नारंगी कौसा नमबर 51 जबाब देना है क्या मारा जबाब होगा जी बिल्कुल इसका आणसर हो जाएगा बंगलादेश का एक नगर सिलट पर बंगलादेश का एक नगर बुटवल तू लिखा हो यह क्या आट है बुटवल का नेपाल का एक कस्वा ठीक है नीबू तीन बरा और सकते हो जो यह 123 लिखा रहता है वो आगे चलता है को सन नंबर 52 इंपोर्टेंट को सन ध्यां से करका जवाब कीजिएगा सेथ सेथ सब एक से जा कपूर का पास ऐसे देश कुदेश में कभूने कीजिए पास अंदेर नगी नाटक के उप्रोग पंक्ति के संबन में सत्य कथना आपको बताने इस पंक्ति के बारे में क्या-क्या पॉइंट सही है एक पॉइंट यह पंक्ति नाटक के दूसरे अंक से है बी पॉइंट यह पंक्ति नाटक के तीसरे अंक से है सी पॉइंट पंक्ति में आये वाया सब्दकार्थ खोया है टी पंक्ति में दार्डिम सब्द जी, बिल्कुल, आंसर हमारा हो जाएगा केवल B, C, E, पंक्ति तीसरे अंकी है, बायस सब्द कर्थकोया और यह पंक्ति गुरुमेंथ की है, यहाँ पर आप देख सकते हो, और आपको सब ही मिल जाएगे, इसे दार्डीम का क्यारत है, अनार, पीछे क्या लिकाता है, हम्रुजों की गलत है, लिए अनार, और यह तीसरे दूससे अंकी पंक्ति नहीं तीसरे अंकी पंक्ति है, आगे question number 53 अंदेर नगरी नाटक के अंको के नाम है अरन्य जंगल गास सभा किताब खाना लोक सभा आपको बताना है इन पांचों में से अंदेर नगरी नाटक के अंको के नाम है चार उप्शन है जवाब दीजिएगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा option 4 केवल A B C अरन्य जंगल राजसभा यह तीनों जो अंदेर नगरी नाटक के अंको के नाम है देख लेते हैं अंदेर नगरी नाटक के पारे में मैंने आपको पहले भी काया जब तक अंदेर नगरी आपके पार्ठेकर में इस इस जाएगा पता जल जाएगा ठीक कि अंदेर नागरी पड़काशन वर्स 8801 प्रैशन यह कहलाता है छे आंके पहले अंका इस्थान बाहिय स्थान बाजार तीसरे अंका इस्थान जंगल चोथे अंका इस्थान राजसभा पाफ्वी अंका नाम अरन्य और छेटे अंका क्या आगे चलता है कॉसन नमबर 54 मदुप खब एक कली का है पाया जिसमें प्रेम रस सोरा वोर स्वाग बेसुद हो उस कली से मिलता भर अनुराग ब्यारी कुंज गली का है चंद्रोगुप नाटक में एगीत किस पात्र काया आपको बताना है अलिका मालविका कार्नेलिया कल्यान सब नाटक के अनुर इसका कि इसकीप नहीं है 14 नाटक के ट्यारीया रखो अभी 54 कॉसन हुए सब नाटक के कॉसन विले जी पिल्कुल आंस्वर्ण क्या हो जाएगा मालविका किसका गीत है यह मालिका कॉसन नमबर 55 कथाने क्या चंद्रोगुप नाटक में चारंग और 47 द पर्थम दिर्ष्टा का नाम तक्सिला के गुरुकुल का मर्ट है कथंदो कह रहा है चंद्रुपनाटक का नायक दिरोधात नायक है आपको बताना है क्या सही है और क्या गलत है चार जवाब दीजेगा पॉसन नमबर 55 जी बिल्कुल आंसर हो जाएगा प्याला कथन हमारा गलत है गलत क्यों आप लोग बताईएगा पर चंद्रुपनाटक में कुल कितने दिर्ष्टा है बताईएगा और कथन हमारा बिल्कुल सही है दिरोधात नायक है चंद्रुपनाटक में टोटल 24 दिर्ष्टा है आपर क्या लिखा है 47 इसलिए गलत है आदा यह सहीत है चार रंग भी है पहले दिर्ष्टा का नाम तक सिला के गुरुकुल कमट वह लेकिन 47 दिर्ष्टा नहीं है 44 44 है ठीक है किया आगे। दिर्ष्टा सक keyword नंबर 56 इन इसलिए प्रेममाई रजनी आपों में सपन वनी सखेवे प्रेममाई रजनी कोमल दुरुंदल निस्कम्प रहे ठिटका साथ चंद्र खरा, मादब सुम्नों में गूंथ रा, तारों की किरा ननी सखेवे प्रेम में रजी चंद्रों को पुनाटक में गीत किस पात्र का है आपको बताना है, चार ओप्सन है, सुवासिनी, मालविका, कार्नेलिया, अलका पॉसन नमबर 56 ची बिल्कुल आपको नमबर 57 चंद्रों को पुनाटक के पात्र चानक्य की संबाद है, इंपोर्टेंट है, चानक्य की संबाद हमेशा पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है, आपको बताने हैं इन पाच्चों में से कौन-कौन से पंक्ति चानक्य की है, 1. मैत्वकांसा का मोती निष्ठूर्टा की सीपी में रहता है, बी परमाद में मनुस्य कठोर सत्य का प्यानुभव नहीं करता, 2. भूमा का सुक और उसकी मैत्तक जिसको आवास मात्र हो जाता है, उसको ये नस्रचंकीले परदर्सन नहीं अभिभूत कर सकते, 2. यदि प्रेमी जीवन का सत्या तो संसार जो आलमूखी है, 2. दो बालू का पून कगारों के बीच में एक निर्मा स्रोस्रोईनी का रहना आवश्यक है, 5. पंक्तिय निम्हें साहब को पताना है कौन-कौन सी चानक के किया है, 4 उप्षन है जवाग दीजेगा, 5. जी, विल्कुल, आंसर हो जाएगा हमारा उप्षन को केवल A, B, E. आगे चलते कौसर नमबर 58, कहा गया भारत मुर्ट, जिसको अब भी परमेश्वर और राज-राजिस्वरी का भरोसा है, देखो तो अभी इसकी क्या-क्या दूर्दसा होती है, भारत दूर्दसा नाटकी किस पात्र किया पंगती है, आपको बताना है, जबाब देना है, निरलजता भारत भाग या भारत दूर्देव, कौसर नमबर 58, जी, बिल्कुर, आंसर हमारा हो जाएगा भारत दूर्देव के पंगती है, कौसर नमबर 59, काफर काला नीच पुकारू, तोडू, पैरो, हाथ, दू, इनको संतोज, उसामत, कायरता भी साथ, इंपोटेंट पंगती है, भारत भारत भाग या भारत दूर्देव, आपको ब आते हैं, टाइम तो लगेगा, अगर आप ये चारे हो, 250 परसन एक घंटे में हो जाए, तो ये पोसी वली नहीं है, ठीक है, चलती हम करते हैं, इसलिए हमारे पेपर में भी आतो ये कौसन गलत होता है, आम ध्यारे के साथ पढ़ना नीच चाहते हैं, जी, बिल्कुल, आंस करम, बराया चुआ चूद का करम, हो के जैचंद हमने एक बार फोली दिया हिंद का दुआर, भारादूरदसन आटकी किस पात्र की अपंगतिये जवाब दीजिएगा, निरलजता, सत्यनास, खौरदार, भारत भागया अंधिकार, चार ओप्शने जवाब दीजिएगा, त तो आप लोग भी थोड़ा देरे रोखो, जी, बिल्खुर, आंसर हमारा हो जाएगा, सत्यनास, खौरदा, आगे, कॉसन नमबर 61, मेरा परभाब जगत विधित है, मेरा परभाब जगत विधित है, कू पत्थय का मित्र और पत्थय का सत्रू मैं हूँ, इतनी लाइन भी द बारात उर्दासान नाटक में इस समवाद किस पात्र काया आपको बताना है, रोग, मदीरा, आलस्य, अंदिखा, चार ओप्सन है, जवाब दीजिएगा, कॉसन नमबर 61, मैं तो रामसी पराडियो में, अगर टारगेट है, कॉसन अज कंप्लीट कराएं का, वह मैं जी, बिल्कुछ, आंसर हमारा हो जाएगा, रोग, कॉसन नमबर 62, जगत सम्मानत मेरी यान, मेरी ही टट्टी रची, खेलत निति, सिकार भगवान, मिर्ट्यू कलंग, मिटावत मेही, मोसम औरने हान, परम पिता हमी वैद्यन के अतारन के प्रान, आपको बताना है, किस अंक्ये पंक्ति हैं, बाया दूर्दसा ना टकी, पर्थमंग, तीसरंग, चोथंग, छेटंग, जवाब दीजिए, कॉसन नमबर 62, जी, बिल्कुल, आंसर हमारा हो जाएगा, चोथे अंक्ये पंक्ति है, आगे कॉसन नमबर 63, रचन पदिती और नाट के गुन के विचार से परसाद का सुरोत्तर नाटक इसकंद गुप्त है, इसकंद गुप्त नाटक की विशे में एक अतन किस आलो चक्का है, रामचन सुकल, नामबर सिंग, बच्चन सिंग, जगरनात परसाद सर्मा, कॉसन न किया जगरनात परसाद सर्मा, मुझळ पता ज्यादा और बच्चन सिंग की तरफ जाएगे नहीं, यह ऑगति पन्तिया है, जगरनात परसाद सर्मा, यह दिधो, आपको मिल जाएगा रामचन थिवारे की एक अनिगों, लिगों इस बच्चन सिंग के उंगाथ जगरनात है आगे कोसर नंबर हमारा सिष्टिफोर कथन के रहा है इसकंदुक नाटक में पास साथ्य और भारते नाट्य सास्त्र के सिद्धान्तों का वैवारी करयोग बड़ा अच्छा हुआ है कथन्दों के रहा है इसकंदुक नाटक में वस्तु तत्म चदित रंकन संवाद और दे नमस्ते विक्रान चोगार कैसे हो भगाप जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन वन आगे कॉसर नंबर 65 है चंदुक नाटक है आपको बताना है जो एक हमारी कोटेशन है ना किस ने चंदुक मोरे को महा कावयात्मक नाटक में का है ठीक है चंदुक नाटक की व जबाब दीजिएगा रामचन शुक्ल नंदुलारे बाचपी बच्चन सिंग रामसर्वुक चतुरवेदी बताइए जबाब दीजिए जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा बच्चन सिंग की एकोटेशन है आगे कोशन नमबर 66 चंदुक नाटक के दुट्य अंके द्रिश्यों के नाम है आपको बताना है चंदुक नाटक के इन में से कौन कौन से दुट्य अंके द्रिश्यों के नाम है परवतेश्वर का परसाद मालव दुल का भीत्री बाग पत्मे चरो राक्सस विपासा टटक का सीवी मालम में सिनहरन के उद्ध्यान का एक आंस आपको बताना है पाच जवाब दीचेगा पाच पोइंट है पोड़ वाला जवाब है चार उप्सन है बताइए जी बिल्कुल आंसर यहां पर हमारा हो जाएगा ऑप्सन वन केवल एबी परवतेस्वर का परसाद मालम दुर्ण का भीत्री वाग मालम में सिनहरन के उद्ध्यान के एक आंसर आगे चलता है कोशन नंबर 67 आपको बताना है इंपोर्टेंट है पहली बाते बता देत्यों कोश कौन कौन से दुट्यांग के गीत है ठीक है ए निकल मत भार दुरुबल आहा लगेगा तुझे हसी का सी बी तुम कनक किरन के अंत्राल में लोग छिपकर चलते हो क्यों सी अरुनिया मधुमें देश हमारा डी पर्थम योवन मदीरा से मत प्रेम करने को थी परवा यी बिख दूसरे अंके जवाब देना है चार ओप्सन है पताईएगा जवाब दीजिएगा जी बिल्गों आंपर अधर मारा हो जाएगा थिरी केवल सी डी प्याली पंक्ति किसकी है ये राक्सस की है और दूसरी तुम करन किरन की है तो आपको पता ही है जल्बी से कमेंड करकर बता आगे अगला कोस्टन है आपको इदर सूची वन में कुस पंक्ति है सूची दो में पात्र आपको मैच करना है कौन से पंक्ति कौन से पात्र के है कोस्टन का से है यह हमारे अंधेर नगरी नाटक से पात्र है गासी राम गुरुमेंत गौर्डन दास पाचगवाला सूची में पंग्तिय मैच कीजिए चार उप्शन है जबाब दीजिए जी बिल्गों आंस्वर हमारा हो जाएगा ऑप्शन टू अंदा दुंद मच्यों सब देशा मानू राजा रहत विदेशा किसकी गौवर्दन दासकी जाने धरमने बुद्ति नहीं नितीने सुजन समाज चूरन साहिब लोग जो खाता सारा हिंद हजम कर जाता पाचक वाला आगे कोसर नमबर 59 है नीचे दो कथन दिये गया है कथन एक है अंधेन नगरी नाटक कतकाली सासन व्यवस्था पर अतियन तीखा व्यंगय है जो नाटक की पूरी संरचना में घुल मिल गया है कथन दो ह इस नाटक का व्यंगय मुख्यत है तीन इस तरों पर उबरता है राजनितिक सामाजिक और आर्थी आपको बतागा है इन दोनों पत्नों में क्या सही है क्या गलत है चार आप्सन आपके सामने है जवाब दीजिए कॉसर नमबर 69 बताएए क्या हमारा जवाब होगा चीव बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा दोनों कथन बिल्कुल सही है कथन एक और कथन दो दोनों सही है आगे चलते कॉसर नमबर 70 भगवान सोमकी में करन्या हूँ पर्थम वेदों ने मदू नाम से मुझे आधर दिया यह इंपोटेंट रखेगा सबसे पहले पर्थम व नियग्य की सरष्टी हुई ठीक है आपको बताना है समगाद किस पादिकाया भारतूर दसा नाटक में रोग मदीरा आलस से अंदिकार चारों जबागी जेगा कॉसर नमबर 70 पांसर हो जाएगा ऑप्शन टू मदीरा आगे कॉस्टन नमबर 71 जै जै कली यूग राज की जै महामो महाराज की अटल छत्रे स्री फिरत थाप जग मानत जाके काज की भारतूर दसान नाटक कि किस पात्र की यह पंगती है रोग मदीरा आलस से अंदिकार आलस से अंदिका चार ओप्शन ने जबागती जी पिल्कुल आंसर महारा हो जाएगा अंदिकार की यह परूंटी है पॉस्टन नमबर 72 मैंने कहा ता दुर्योदर से धरम जिदर होगा और मुट उधर जै होगी धरम किसी और नहीं था लेकिन सबी थे अंदि परविर्तियों से परिचालिद जिसको तुम कहते हो पर हो उसने जब चहां मर्यादा को अपने हित में बदल दिया वंचक है आंदायुक नाटक में असलाद किस पात्र काया आपको बताना है अस्वत्थामा प्रियारी टू विदूर गांधारी चार ओप्सन है जबाब दीजे कॉसर नमबर 72 जी बिल्कु आंसर हो जाएगा गांधारी कॉसर नमबर 73 आत्म घात कर लू इस नपूंसक अस्तित्व से छुटकारा पाकर यदि मुझे पिछली नरकागनी में उबलना पड़े तो भी सायद इतनी यातना नहीं होगी आंदायुक नाटक में संबाद किस पात्र काया आपको बताना है अ कोक्षन नमबर 73 जबाब दीजिये जी विल्कों आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्षन वन अस्वत्था में कोक्षन नमबर 74 निम्न में से अंदायुक नाटक की पात गांधारी की पंक्ति को पहले से बात की करम में लगाई पाच पंक्ति और पाच पंक्ति किस क्या कांधारी की है इंपोटेंट एक ज़िए नोट कर लेना अगर अब तक नहीं किया पाच पंक्ति और किसके कांधारी की आपको क्या करना है इनको पहले से बात के करम में लगाना है A. सब्द यह जलाते हुए लोई की सलाकोसा मेरी पसलियों में घस्ता है B. निर्णे के चन में विवेक और मर्यादा व्यर्त सिद होते हैं आए सदा C. पत्थर की खानों से मन्या निकलती है D. सारा तुमारा वंस इसी तरह पागल कुत्तों की तरह एक दूसरे को परस्फर फार खाएगा किसी घने जंगल में साधान व्याद के हाथों मारे जाओगे E. उनसे कहना अपनी स्राप की पर्थम समीदा मैंगी हो पाच पॉइंट आपको इनको बताना है पहले से बाद के करम में लगाना है पाच पॉइनिंग पूजा कैसे हो बही है आप जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा B. A. C. D. E. ठीक है मैं आपको का पाच पॉइंपोर्टेंट गांदारी की पंक्तिया नोट कर लेगा आगे कोसर नमबर 75 जो समर्पित नहीं अधूरा है मनों बुद्धि तुम अर्पित कर दो मुझे घैसे मुक्त होकर तुम प्राप्त मुझे ही होगे इसमें संदे नहीं आंदा यूग नाटक में संवाद किस पात्र का आपको बताना है अस्वत्थामा प्रेहरे टू विदूर का अंधारी चार ओप्सन है जबाब दीजेगा कॉसर नमबर 75 जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा विदूर का ये संवाद है कॉसर नमबर 76 सुन्य गगन में खोजता जैसे चंदर निरास राका में रवनिय ये किसका मतुर पड़कास हिरत्या तो खोजता किसको छिपा है कौन सा तुझ में मचलता है बता क्या दू छिपा तुझसे ने कुछ नुझ में इस कंदु को पुनाटक में गीत किस पात्र का है आपको बताना है रामा देवसेना वीजया जैमाला पॉसर नमबर 76 जबाब दीचे क्या हमारा जबाब होगा जी बिल्फुल आंशन हमारा हो जाएगा देवसेना आगे पॉसर नमबर 77 एग बुरु धूम कि स्याम लेरिया उल्जी हो इन अलकों से व्याकुलता लाली के डोड़े इधर भसे हो पलकों से इस कंदु को पनाटक में एगीत किस पात्र का है आपको बताना है रामा देवसेना वीजया जैमाल चार ओप्षन है कॉसर नमबर 77 का जवाब देना जी बिल्कुल इसका कीत है यह वीजया का कीत है 78 यह तो गीत आपको पता ही होगा कापी परसित गीत है अहां वेदना मिली विदाई मैंने भ्रह्मवस जीवन संस्चित मदु करियों की भीक लुटाई चल चल थे संध्या के स्रमकन आसू से गिरते थे पढ़ती चन मेरी यात्रा पर लेती थी निरवता नन्य अंग्डाई इसकंदुक नाटक में गीत किस पात्र का है आपको बताना है रामा, देवसेना, वीजया, जैमाला चार ओप्षन है जवाब दीजेगा फॉसन नमबर 78 बिलकुछ, देवसेना का ये गीत है, इंपोर्टेंट गीत है, पॉसन नमबर 79, अरपित कर दो मुझको मनोबुद्धी, उसने कहा है यह, जिसने पिता मैं के वानों से आथो, अपनी सारी ही मनोबुद्धी को दीदी, उसने कहा है यह, जिसने मर्यादा को तो रहा है बार अंदायुक नाटक में ये संवाद किस पात्र काया आपको बताना है, अस्वत्थामा प्रेरिटू विदूर का अंधारी, जी बिलकुल ही जी है, यह आपर बिलकुल, यह हमारा हो जाएगा गांधारी की पंगती है, कॉसन नमबर 80, नीचे दो कथन दिये गया, आपको बता सबूत परस्तुत करती है, उससे यह थार्ट का नवीन पाक्स उद्रगारटिंट होता है, कथन दो है, यह थार्ट के नवीन पक्स या नए योथार्ट चित्रन के फल सबूग कला में सिरजन के समस्या उठनी है, बास्तों चुने ही, चार ओउप्सन है, आपको बताना है, क जी बिल्कुर, आंसर हमारा हो जाएगा, कथन एक और दो दोनों सही है, आगे चलते है, कुसर नमबर 81, भारातूर दसान नाटा के पाच्चों अंग में साथ सप्यों की है, कमेटी में कौन कोन, आप जानते हैं, पाच्चों अंगे किताब खान, उसमें साथ सप्यों की कमेटी बैट दिया, तो आपको बतानों साथ सप्यों में कौन कोन है, एक बंगाली, एक पंजाबी, एक महराश्ट्री, दो देसी मास से, दो खवी, चार उप्सन है, जबाब दीजिएगा, आपको पॉसन अच्छे लग रहा है, आप एक बार बता देना है, और क्या कहते है, रिवीजन आपको हो रहा है या नहीं, आप रिकॉल कर पारे हो चीजों को या नहीं यह भी बताईएगा, जी बिलकुल, आंसर हमारा हो जाएगा, A, C, D, एक बंगाली, एक मायाश्ट्री, दो देसी मास, यह आप देख सकते हो, किताब खाना साथ सभ्यों की, साथ सभ्य लोगों की कमेड़ी बैठी है, उसमें एक सभापती हो गया, जह सभ्यों में कोन होगी, एक बंगाली, एक माराश्ट्री, एक अक्वारादमिली एडिटर, एक कवी और दो देसी मास है, ठीक है, आगे चलते है, कॉस्टन नमबर 82, भायात उर्दसानाटकी किस आंक में डिस लोयल्टी, डेस द्रोह का परवेश होता है, तीसरांग, पाच्वंग, चोथांग, छेटांग, आपको जवाब देना है, कॉस्टन नमबर 82, पांसोर हमारा हो जाएगा पाच्वंग में डिस लोयल्टी का परवेश होता है, कॉस्टन नमबर 83, अंदेन नगी नाटक में कुल छे आंक है, गुरु मेंत, गोर्दन दास, नारेंदास इसके परमुपातर है, कथन एक है ये, कथन को कह रहा है, अंदेन नगी नाटक का अंत, जहान धरम ने बुद्धी नहीं, नीती ने सुजन समाज पंक्ति से होता है, आपको बताना इन दोनों कतनों में क्या सही है, क्या गलत है, कॉस्टन नमबर 83, जवाब दीजिएगा, जी, बिल्कुल, आंसर माया हो जाएगा, दोनों कतन बिल्कुल सही और इंपोटेंट है, आगे 84, अंदेन नागी नाटक की चोथे आंक, आप जानते हैं, फोर्ट अं पातरों को पहले से बात के करम में लगाना है, आपको पताना एक फर्यादी आता है, अपनी फर्यादी लेकर उसके लोग आते जाते हैं, तो आपको बताना है कौन सा पात्र कब आता है करम से आपको लगाना है, पाच है पुएंट, बिस्ति, कारिगर, पोत्वाल, चूने वाला कर लो जबाब दीजेगा कॉस्टन नमबर 84 बताईए प्रवार में सबसे पहले फड्यादी आता है अपनी फड्यादी कर्म देख लेते हैं जो फोर्ट अंग में आते हैं दरवार में सबसे पहले फड्यादी आता है अपनी फड्यादी लेका है उसके आप फिकल्लू बनिया कारीगर चूने वाला विस्ति कसाई कर्डेरिया कोत्वा इंको याद रखिए दूसरे अंक भी मैंने पीछे आपको करवा दिया और फोर्ट अंक भी तूंक की इंपोर्ट अंदेनगर मालविका के गीत है पाज गीत है आप बताईएगा कौन से गीत मालविका के हिमादरी तुंक स्रिंग से परभुद सुद भारती सुम परवा समुझवला सकतंत्रता उकारती वी बजरई बंसी आठो याम की सी मदुब कभ एक कली का है डी सुदा सिकर से नेला दोगी और मेर आपको बताना है कौन से मालविका के गीत है चार ओप्सन आपको आपके स्कीन पर दिखाई दे रहे होगे जवावती जी पिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा बजरई बंसी आठोयाम की मदुब कभ एक कली का है और मेरी जीवन की स्मर्ति ये तीनों पंक्ति जो है मालविका पहree जाए चेंड़ chil Ayraha इंस भढ़ जी आइटी-जीषिक्स बहर्चन सिंग के अनुसार संद्रों नाटक के संबल में सत्य पथन है आपको पता ना चार को है fy है चंधरों में बिनीबिन संत्र राज्जियों में डढ़ऊ इसको एक कंतर में बांध कर यवन आकर्मन कारियों से देश को मुक्त किया जाता है बी पॉइंट इस नाटक में युद के दो मोर्चे हैं विदेशी आकर्मन कारियों के विरुद मोर्चा और विदेशी संस्कृति के विरुद भारते संस्कृति का मोर्चा सी पॉइंट है चंद्रगुत में एक दूसरा पड़ा भारी दोस आ गया है जो पात्र यूवक के रूप में आरम में दिखाई पड़े वे नाटक के अंत में भी उसी रूप में सामने आते हैं दी पॉइंट है पूरे नाटक पर मात्मा गांधी के ने तर्थ में चलने वाले राष्ट्रे अंदोलन की गहरी चाब है चार पॉइंट आपको इनको बताना इन में से क्या क्या पॉइंट सही है चार ओप्सन है जब आग दीजिएगा पॉसन नमबर एटी शिक्स का अचीए बिल्कुल पांसर हमारे हो जाएगा केवल एबी टी एबी टी तीसरी पंगती किसके है यह रामचंद शुकल किया है रामचंद शुकल जी है ना जो उनकी पंगते चंद्रूप नाटक के संबद है आग एक उसन नमबर एटी सेवन जब काला जब काली घटाओं से आकास गीरा हो रह रहकर बिचली चमक जाती हो पवन इस्तब्दों उमस बर रही हो और आसार के आरंबिक दिनों तब किस बात किस पातर का आपको बताना है चानक के सिकंदर चंद्रोगु शक्टा अगर यह पंगती दे दिया और पूछ लिया किस नाटक के और आसार के एक दिन उप्शन में दे दिया तो आसार के एक दिन तरफ मत जाईएगा ठीक है पंगती परकर आपको ऐसा लगेगा जी पिल्कुल आँसवरा मारा हो जाएगा चानक कि पॉस्टा नमबर 88 अंदे नगरी नाटक के पात्र को वर्दन दास की पंगती को पहले से बात के करम में लगाना है अंदा दुन मच्यों सब देशा मानू राजा रैत विदेशा बी जात पात पूछे नहीं कोई हरी को ब सी व्यास्या जोड़ू एक समाना बक्री को एक करी जाना दी उच नीच सब एकी सारा मानू ब्रह्मा ज्यान विस्तारा इधरम एधरम एक दर्साई राजा करे सो नियाव सदाई पाज पंगतिया आपको पहले से बात के करम में लगाना है चार ओप्सन है कोसन नमबर 88 जी बिल्कुर आंसर नमाया हो जाएगा B C E A D आगया है कोसन नमबर 89 मानने योगया नहीं होत को को रोपत पाए मानने योगया नरते जे केवल पढ़ित जाए निन में से किस नाटक में या पंगती है बारातूर दसा अंदेर नगरी चंद्रगुत इसकंदगुत कोसन पाउति को जी बिल्कुर अंदेर नगरी चंद्रें में पंगस्राइब कोनू से चैराने गाया थ्थानल्गुति इसकंद्रग निन Babyनल में पसल दसान नमumb bastante या पंगत जी सभयना में नाद्ग मोण में मैंने जरफ नलन पहां करो सोता है छटे अंग का इस्थान गंबीरवन का मध्य भाग है भारत भागया जागो और जागो भाई गीत गाते हुए आता है छटे अंग का इस्थान कमरा है छटे अंग में भारा दुरदेवेक पेड़ के नीचे अचेत पड़ा है चार ओप्सन है जबाग दीजिएगा पॉस्टन नमबर 90 का बताईएगा जबाग दीजिए जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा यहां पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी भारत दुर्देव नहीं भारत जो एक पेर के नीचे और छटे अंकरिस्थान कमरा नहीं क्या है गंबीर्वन का मध्याबाद देख सकते हो भारत एक वर्स के नीचे अचेत पराएगा पॉस्टन नमबर 91 नीचे दो कथन दिये ग कथन दो है इस नाटक में वीर और करून रस का मिस्रन है आपको बताना है इसमें से क्या क्थन सही है क्या गलत है चार ओप्सन है जवाग दीजिएगा बताईए को सब्सक्राइगा नमबर 91 अचे बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ओप्सन वन कथन एक और दो दोनों सही ह आगे कोसर नमबर 92 आज इस प्राज्य की बेला में सिद्वा जूटी थी सारी अनिवारियत वविश्य की केवल करम सत्य है मानाब जो करता है इसी समय उसी में नीत है वविश्य यूग यूग तक का अंदायू नाटक में समवाद किस पातर का आपको बताना अस्वत्थामा विरिद्याचक विरूद विदूर कांधारी जी बिल्कुल यह किसकी आज समवाद है विरिद्याचक का पॉस्ण नमबर 93 इंपोटेंट पॉंग की है वद मेरे लिए नहीं नीती है वे है आप मनोवरंथी अंदायू नाटक में समवाद किस पातर का आपको बताना है कोसर नमबर 93 जी बिल्कुल यह समवाद है हमारा स्वत्थामा आगे चलते कोसर नमबर 94 इस पर विसाद मत करो युशू अज्ञानी भै टूबे साधान लोगों से यह तो मिलता ही है सदाउने जो कि एक निश्चित परिपार्टी से भोकर पर्थक अपना पत अपने आप न अंदायूग नाटक में समवाद किस पात्र काया आपको बताना है अस्वत्थामा विडियाचक विदूर कांधारी कोसर नमबर 94 जवाब दीजिए पिसकी पंग थैं वितुर की की वह अगये कौसर नमबर 95 इस कंठकुप नटक के पंचम अंके दिरिश्यों के नाम है आपको बताना है इस पंचम गूप नातक के पंचम अंकें दिरिश्यों के नाम है पत्मे मुद्गर, B. मालक दुड का भीत्री भाग, C. स्तूप का एक पार्स, T. उद्ध्यान का एक भाग, E. मालम में सिनहरन की उद्ध्यान का एक अंस, पार्च पोइंट आपको इनको बताना है, पहले से जो आएक बताना है कि इन में से कौन-कौन से दिरिश्यों के नाम पाच्वें अंके हैं, चार उप्षन है, जवाब दीजेगा, कौसर नमबर 95, जी, बिल्कुल, आंसर हमारा हो जाएगा केवल A, C, D, पत्मे मुद्गर, इस्तौप का एक पार्स, मुद्ध्यान का एक आग, यहां पर आप देख सकते हो, पाच्वें अंक में 6 दिरिश्यों आग एक उप्षन नमबर 96, बार-बार क्यों कह रखा था, लूंगा मैं अवतार, उमर रहा है, इस भूतल पर दुख का पारा बात, बाडव ले लिहान, जीहा का करता है विस्तार, परल्या पयोदर बरस रहे है, रख तस्रूप की थार, इसकंदगुप नाटक में गीत, और पॉस्ण को पर पंच बुद्दी और जया हमाला, पॉस्ण नमबर 96, बिलकुल, हाँ, सूर हमार हो जाएगा, और बातर को तोड़ मुदुद का, आगी है, पॉस्ण नमबर 97, सेवन हम लोगों की चिंतन ने करो भी इस्तिरियों की ब्रामनों की पीरितों और अनातों की रक्स में प्रान विसर्जन करना च्छत्रिय का धर्म है इसका दुप नाटक में समवाद किस पात्र का आपको बताना है रामा देवसेना वीजया जैमाल चार ओप्समें जवाब दी जी बिल्कु तमाना अंसर हो जाएगा ऑप्सम फोर जैमाल को सब्सक्राइब नमबर 98 पवित्रिता की पाप है मलिंता सुखका अलोचक है तुप पुन्य की कसोर्टी है पाप इसकंदुप नाटक में समात किंदो पातरों के मध्या होता है इसकंदुप को दातों सेन देव सेन और विजया स्रमनाग और पढख्यात कीरती जैमाला और रामा को सब्सक्राइब नमबर 98 जी बिल्कु आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्सन टू देव सेन और विजया आगे को सब्सक्राइब नमबर 99 कादम कामिनी कंचन वनमाला के पहले अकसर करना होगा इने के लिए करम करना होगा मनुस्य को यदि इन क्या वर्गों की चार्ट नहीं तो करम क्या करे करम में एक पू और जोड़ दे तो अच्छी वनमेद्री होगी इसकंदगु नाटर में समबाद किस पात्र का आपको बताना है स्रौणाग भटार इसकंदगुत परख्यात कीरती फॉसन आज मुझे जैप राज्य का विचार नहीं है मैंने एक एलोकिक वीर्था का स्वर्ड के दिरिश्य से देखा है होमर की कवीता में परी हुई जिस कलपना से मेरा हिर्द्य भढ़ाया उसे यह पर्त्यक्स देखा चंद्रगु कुनाटक में समबाद किस पात्र का है आपको बताना है चानक क्या सिकंद्र चंद्रगु सक्टार और जबाब दीजिए क्या हमाया जबाब होगा जी पिल्गु आंसर हमाया हो जाएगा ऑक्षन टू सिकंद्र आगे कोसर नमबर 101 यवन लोग आर्यों की रननीती से नहीं लड़ते वे हमी लोगों के यूद्र हैं जिनमें रनगुमी के पास ही किर्शत स्वच्छनता से हल चलाता है यवन आतंक फ्याला ना जानते और उस चंद्रूप नाटक में समवाद किस पाठर का है आपको बताना है चानक की है सिकंदर चंद्रूप सक्टार चार आप्सन है जब आप दीजिए कोसर नमबर 101 जी बिल्कुत चंद्रूप का यह समवाद है आगे चलते हैं कौसर नंबर 102 चंद्रूप नाटक की पातर अलका के संबाद है आपको बताने इन में से अलका के संबाद कौन कौन से है मैं राजभवनों से डड़ती हूँ क्योंकि उनके लोग से मनुस्य आजीवत मांसिक कारवास भोगता है समझदारी आने पर योवन चला जाता है जब तक माला गुन्ति जाते है तक फुल को मला जाते है मेरे पाहर मेरे नद्यय और मेरे जंगल ब्राह्मन राजय करना नहीं करना भी नहीं चाता। सबस्क्राइब बनाना जानता ई मनवस्स सरों का अपने मार्क पर चलाने लिए रुक जाता है और अपना चलना बंध कर देता है पांच यह आपर संवाद आपको बताने इन में से कौन-कौन से अलका की संवाद है चार उप्षन है जब आप दीजिएगा पॉसर नंबर 102 जी बिल्पूर आंसर हमारा हो जाएगा केवल कोशन नंबर 103 गुरुमेंट अपने सिस्य गोवर्दन दास को कौन सी दिशा में विक्सा लेने बेशते हैं पीछे आपने देखा था नारायन दास लेकिन यह भी मैं आपको बता चुकी थी बिल्कुल इसमारा जवाब हो जाएगा पस्षिम दिशा में बेशते हैं और पूरा विक्सा में आपको बताना है गोवर्दन दास को चीब बिल्कुल आंसर हो जाएगा साथ पैसे मिलते हैं कोशन नंबर 105 गोवर्दन दास कितने सेर मिठाई खरीदता है तीन सेर सारे तीन सेर चार सारे चार प्रसन नंबर 105 और इंपोर्टेंट इस तरह के कोशन आपके प्रसन नंबर 105 गोवर्दन दास कितने साथ पैसे लाया हो और कितनी मिठाई ली सारे तीन सेर की मिठाई ली में कोशन नंबर 106 भारत उर्दसा नाटक में कुछ 6 अंका और 19 पात्र है कथन एक कह रहा है कथन दों कह रहा है उनमें से भारत निरलज्टा आसा भारत उर्देव रोग आलस्या मदीरा अंधकार डिस लोयल्टी भारत पात्र हैं आपको बताने इनमें से क्या सही है क्या गलत है चार उप्सन ने जबाब दीचेगा कोशन नंबर 106 का क्या हमारा जबाब होगा कि जी बिल्कुल आंसर हमारा उजाएगा उप्सन में कथन एक और दो दोनों सही है कोशन नंबर 107 भारत उर्दसनाटक में कौन सा पात्र आत्मत्या करता है भारत सत्यनास फोसदार भारत भाग्या अंधकार चार उप्सन है जबाब दीचे कोशन नंबर 107 का कौन सा पात्र आत्मत्या करता है जी बिल्गोर भारत बागे जो पात्र आगली में आत्मत्याप बढ़ ले एक सौइट और सनम्बर मदवा पीले पागल जीवन पीतियो जात बिनुमद जगत सार कचुनई मान हमारी बात पी प्याला चक्चक आनन से नीती सांज और प्राद जूमत चल डगमगी चाल से मारी लाज को लाज़ को बाराथ उर्दसाथ नाट के किस पात्र की अपंगति आपको पताना है मदीरा अलस से अंधिकाण बंगी प्रसन नॅब्र एक सौड जवाब पीज़े पी है आखे नहीं खुलती है अंदों को सत्य दिखने में क्या मुझको भी अंदा ही होना है बी पॉइंट मैं भी यदि आज नहीं बचता सेज किन्तु कहा व्यासने मरेगा नहीं संज्य वध्य है कैसा यह श्राप मुझे व्यासने दिया है सी पॉइंट में दो पईयों के बीच लगा हुआ एक छोटा रत निरथक सोबर चक्रूब जी गूंगो के सिवा जोर कौन बोलेगा मेरी जे यह अच्छा था यदि मैं कर लेता समझोता ऐस सत्य से वाज पंग्तिया आपको बताना है इसमें संज्य की कौन कौन सी पंग्ति है कि कह चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा कोसर नमबर एक सो नौ जी बिल्कुल आंसर नमरा हो जाएगा केवल ए बी सी तीनों पंग्तिये संज्य की है गुंगो के सिवा जोर कौन बोलेगा मेरी जे जे जित्राज अच्छा था यदि मैं कर लेता समझोता है सत्य से यूरिश ठीक कोसरं 110 अंधायु नाटक में अस्कृत थाम किसकी गला गोड़तकर अत्यक कर देता हैं संज्य की अरजुन वृति पिरेत मेरी फ्रीश और फेल्स प्रवें थोरे पैलेगा युद याजक लकुल है प्रिश औसके नाहट यूgam परेशान मतो सभी नाटक के को सब्सक्राइब करना और विपनों के लिए अपने द्रह्म के लिए देश के लिए पढ़ान देना किस पात्र काया आपको बताना है स्रमनाग बंदु वर्मा इसकंदगुद परख्यात कीर्थी जोजी पॉसन नंबर 114 जी बिल्कुल रहांसर हमारा हो जाएगा बंदु वर्म आगे कॉसन नंबर 112 वीर्था उनुमाद नहीं है आंधी नहीं है जो उची तनुचित का विचार नहीं करती हो क्यों सस्त्र बल पर टिकी हुई वीर्था बिना प्यार्गी होती है उसके द्रिक भित्तिया न्याइड किस कंदगुद नाटक में या संबाद किस पात्रका है स्रवनाग कंदुवर्मा गोविंद को परख्यात की रिदिए कोसन नंबर 112 जवाब दीजिए जी विलकुत आंसर अमारा हो जाएगा गोविंद को पॉसन नंबर 113 निवनिवन से अंदर गुनाटके पात्र यू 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 की पंगती है आपको बताना इन पाचों में से कौन-कौन से यू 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 की पंगती है मैं उस पैये की तरह हूँ जो पूरे यूद के दोरान रत में लगा था पर जिसे अब लगता है कि वे है गलत धूरी में लगा था हिर्द्य तुम्हारा पत्थर का है कांधारी सी पॉइंट व्यास ने मुझको दिव्य दिश्टी दी थी केवल यूद की अबदी के लिए पता नहीं कव्य सामर्थे मुझसे चीन जाए डी पॉइंट मेरा प्रासी पितना है सत्य पर रहा में द्रिग यह पॉइंट अंतिम परिनिती में दोनों जरजर करते हैं पस चाहे सत्य को हो अत्वा एस सत्य का चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा पॉसन नंबर 113 जी इसमें जो है A, D, E मैं उस पहिये की तरह जो गलत दोरी में लगा था मेरा प्राशिप इतना है सत्य पर रहा में दिरो और अंतिम परिनिती में दोनों जरजर करते हैं यह तीनों पंक्तिया यह तुम्हारा पत्थर का एकांदारी विदुर की है और व्यास ने मुझको दिवेदिष्टी दी यह संजय का संभाई कौ היosun no.114 अंधाटा का कौंसा पातर आत मत्या करता है न चार्म में से कौन सा पातर आत्मत्या करता है आपको बताना है जी बलकुल यह शुच जो है पातर आत्मत्या करता है कौशन नमबर 115 यह रोने का नई आनंद का समय है कौन वीर इसी तरह जनम भूमी की रक्षा में पढ़ान देता है यही मैं उपर से देखने जाता हूँ किस कंदुख नातक में यह समवाद किस पात्र काया आपको बताना है स्रवनाग पंदुवर्मा गोविंद को परख्यात की रुदिन चार आप्षन है जबाब दीजेगा बिलकुल जो है पंदुवर्मा का यह समवाद है पॉस्टन नमबर 116 कस हिर्दय की कसोटी है तपस्या अगनी है सम्राड यदि इतना भी नहीं कर सके तो क्या सब चनिक सुकों का अंत है जिसमें सुकों का अंत नहीं हो इसलिए सुक करना ही नहीं चाहिए मेरे जीवन के देवता और उस जीवन के प्राप पे छमा इसकंदुवर्माटक में समवाद किस पात्र का है आपको बताना है चार ओप्सन है रामा देवसेना वीजया जैमाला जवाब दीजिए भई कोसर नमबर 116 का जी बिल्कुर आंसर हमारा हो जाएगा देवसेना का यह संबाद है जौर गरम बाभू मेलाया मजेुदार चना जौर गरम आग्रह शैर बराडोल-दस्ता जिसमें बनता चन यह खस्तां पैसे वाले को सिधा रस्ता आकर खावे चने ये खसता खाकर जाए मदर से हसता चना जोर करम तो परोग पंक्ति किस नाटक की है आपको बताना अंदेर नगरी भारादूर दसा आगरा बाजार बकरी चार ओप्सन है पॉसन नमबर 117 का जवाब दीजी जी पिलोगों हमारा जवाब हो जाएगा आगरा ब पात्रों को पहले से बाद के करम में लगाएं कौन सा पात्र पहले है उसको पहले रखना है जो बात मैं उसको बाद में रखना है लड्डू वाला तर्बूज वाला फकीर बड़क वाला कक्री वाल कि आपको इनको पहले से बाद के करम में लगाना है चार ओप्सन है लगा आगरा बाजान नाटक में लड्डू वाले नामक पात्र ने तिल के लड्डू को किसके समान मीठा बताया है बूरा के समान सक्कर के समान मिश्री के समान चीनी के समान कौसन नमबर 119 जबाब दीजिए बताएए किसके समान मीठा बताया है जी बिल्कुन आंसर हो जाएगा हमारा option 3 मिस्ट्री के समार आगे question number 120 एक और दोना चारे नाटक में निवनी में से कोरानिक पात्र है आपको बताना इन पाचों में से कोरानिक पात्र है आपको बताने पाचों में से कोरानिक पात्र कौन कौन से है जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा बी-सी-डी एक लव्य है बिस्म सैनिक यह तीनों जो है पुरानिक पात्र पात्र है कोसर नमबर 121 किस दो कथने आपको बताना है क्या सही है क्या गलत है कथने कह रहा है एक और दोना चारे नाटक पूरवाद मध्यान और उत्रात तीन भागों में विभाजित है कथन को कह बीज था है गया चार और आप्स नहीं से जबके जीएगा कौसर नमबर 121 किया हमारा जेबाब होगए क्योंकि पूर्वाद उत्रां दो भागों में ही eigenlijk कथन बहुंड है दुरं हो बल्कुर सही है जबालें में सत्य कतने आपको बताना है दुरुष आमने नाटक के बारे में कि आपको इन सही है क्या गलत तो इस द्रिश्ट में परकासण 1933 में उन्हें था नाटक में फुल 6 द्रिश्ट में पाचंग है यह नाटक विसाग्य देवी चंद्रुगुप्तम के अधार पर लि जी बिल्बूर परांसर हमारा हो जाएगा option 4 केवल A B E A B E कुल तीन दिर्ष से है परकासन 1933 में और देवी चंडरुक्तम के आधार पर लिकार गलत है जा पाचनी तीन अंका और तीनी दिर्ष से है कहसान नंबर 120 दुरुष सामनी नाटक के अनुसार कौन इन पाथ इस तरी वेस में जाकर सकराज का वध bind करता है छिंगिल और मीर Rod resting के इन चौरुअ मंचारी उंसे इस तरी वेसándag staff करता है जी बिल्कुर का अंसर हमारा हो जाएगा चंडरुकुप छुए सक्राजकवत करता हैं पॉस्ञ नमब्र 124 दुरुस्वामिनी नाटक कि स्तिरी पात्र है मंदाकिनी नीला दुरुस्वामिनी कोमा प्रामा इन पाचों में से कौन-कौन दुरुस्वामिनी नाटक कि स्त्रिपात्र आपको बताना है जबाब देना है चार जबाब दीजिएगा कॉस्टन नमबर 124 का जी पिल्कुत आंसर हो जाएगा A C T मन्दाकिनी धुरुपस्वामीनी और कोमा यह तीनों जो है धुरुपस्वामीनी नाटक के पार दोए कॉस्टन नमबर 125 आध्य अधूरे नाटक के संबन में निम्लिकित वातों पर विचार कीजिए नाटक की पात्र छोटी लड़की की उम्र 14-15 के बीच में है बी नाटक का पड़कास नुनिस सोनत्तर में हुआ था नाटक का पहला मंचन दिल्ली में दिसांतर द्वारा सिरी ओ नाटक का प्याला मंचन जुलाई उनिस सोनत्तर में हुआ नाटक में एक ही व्यक्ति को पाच घंडों में विवाजित किया गया है पाच पॉइंट आपको बताना है इन में से क्या क्या सही और इंपोर्टेंट कोस्टन है ना से जो कोड़ वाला पॉस्टन बनेगा तो एक जी बिल्कुल आणसर हमारा हो जाएगा केवल बी सी की बी सी बिल्कुल सही ते एक गलत क्यों था छोटी लड़की को उनक बारे से ते रहे के बीच वह मंचन का पर फरवरी में हुआ पाच पॉस्टन नम्बर एक रोच ब्ली सूची उनको सूची दोसे सुमिलित कीजे का स आपको सूची वन को सूची दोसे मैच करना है आपको बताना है पुरुष एक कौनता दो कौनते तीन चार चारो पुरुष के आपको नाम बताने है सूची दोमन के नाम दियो है जुनेजा जगवन सिंगान्य महिंद्रनाद चारो उप्सन है जबाब दीजी जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा option बन पुरुस 1 महिंदरनाग पुरुस 2 सिंगान्या पुरुस 3 जग्मौन पुरुस 4 चुनेजग आगे एक option number 117 इस इसमार चारो पुरुस के हाँ जो आप वेस्पूसा बताने किसकी क्या वेस्पूसा थी आप आपकी स्क्रीन पर दिखायते रहे होगे जब आप दीजीगा क्या वेस्पूसा सुची रोम उनकी वेस्पूसा थी हुए पत्रुन बंदगले का कोट पत्रुन कमीच पत्रुन टीशर्ट आगया इनकी कमीच पत्रुन के साथ कुरानी कार्ट कर लगब को अठाया जो लोग MP का पेपर देने जा रहे हो ना मैं भी MP जाओंगी नो जून को तो जिनको मिलनों बता देना एक जंगा फाइनल करकर मिल लेगे ठीक है क्यूकि नो जून आप सब जा रहे हो गए एक जाम देने ठीक है तो जुनों बच्चा यह MP जा रहे है एक जाम देने और मिलना चाथे है मुझसे तो बता दी जेगा क्योंकि मैं भी जा रहे हूं MP तो हम लोग मिल लेगे 9 जून को या 10 जून को जब भी मिलों ठीक है सब्सक्राइब के साथ पुर्णी कार्ट का लंबा को आगे चलते हैं कौसर नमबर 128 आसार का एक दिन नाटक के संबंद में निवलेखित बातों पर विचार कीजिए आपको बताना इस पाच्चों में से क्या सही है क्या गलत नाटक के परूपात्र कालिदास मलीक अंभीका है नाटक का पढ़कासन 1958 इस्वी में हुआ था नाटक की भूमिका धरमवीर बारती ने लिखी है नाटक के रूप की दिश्टी से आसार का एक दिन सूग अठित यथार्थवादी नाटक नहीं है नाटक में कुल तीन अंक्या आपको बताने इन में से क्या सही है क्या गलत है ठीक है चार ओप्सन है बताईएगा कॉसन नंबर 108 का जवाब कीजिए टोटल 250 कॉसन है तो टेलिग्राम पर ही कॉंटैक कर लेना नहीं तो मैं अपना नंबर दे दूंग या नहीं आपको देख लीजेगा न मुझे मैसेज क कर दे ताकि मैं उनसे कॉंटैक्ट में रह सकूँ ठीक है जी बिल्कुल आंसोर हमारा हो जाएगा केवल A,B,E गुमी का किसने मौन रहा किसने खुद लिखे और या थार्टवादी नाटक नहीं अगर नहीं सब्द को उटा दे तो हमारा ये पोईट पर सही हो जाए आगे क कॉचन नमबर 139 सुची उनको सुची दो से सुमेलित कीजिए एक तरफ पात्रे एक तरफ कुमी का है बताएगा मैच कीजिएगा कालिदास रंगिनी निच्छे प्रियंगु मजिन बताएगा चार ओप्सन है कॉचन नमबर 139 का जबात दीजिएगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ओप्सन टू कालिदास कभी रंगिनी नागरी निच्छे प्रियंगु मंजरी राजकर्ण्या कभी बत्मी आगे कॉचन नमबर 130 इंप्सन पंक्ति है विलोम क्या है एक सफल कालिदास और कालिदास एक सफल विलोम हम कई एक दूसरे क के बोग निकट पड़ते हैं आसार का एक दिन नाटक में संवाद किस पात्र काया बताना है चारों आप्सन है विलोम कालिदास मलीका दंतुर चारों आप्सन है बताईएगा कोसा नमबर 130 का जवाब दीजिए किसके आएगे संवाद विलोम कर पोसा नमबर 131 आगरा बजार नाटक की पात्र बे नजीर कहा की रहने वाले दी हुसनपूरा इस्तनगर आगरा जसनपूरा इन चारों मसा आपको बताना है कहा की रहने वाले दी बे नजीर जी बिलकूर आंसर हमारा हो जाएगा आगे चलता है कोसा नमबर 132 नीचे दो कथन दिये गए कथन एक आगरा बजार नाटक नजीर अक्वराबादी के नजमों पर आधारी पहा है कथन दो है नजीर अक्वराबादी के काल को अपने काल के पडिप्रेश्चा से जोड कर ही उनके नजमों को परयोग हवीव तन् जी बिल्कुर दोनों कथन हमारे सही आगरा बजा नाटक के बाया में बिल्कुर सही है यह याद रखेगा यह नजीर अक्वराबादी के नजमों पराधारित नाटक के आज आगरा बजा पॉस्ण नमबर 133 यूद्य सरवनास मेरी दियूई विद्या हजारों बलिदान लेगी क्योंकि मैंने केवाद सब्सक्राइब चलाने की सिक्सत ही है मैंने उसके आगे ऐसा कुछ नहीं सिखाया है जो मनुस्या को मनुस्या बनाता है एक और दोनाचारिया में नाटक में संव क्यारिकाता आपका सपोर्ट होगा आप लोग सेयर करोगे क्लास आपका रैस्पोंस अच्छा होगा तो यह आगे मैंने क्लास में कंटिन्यू करूँ जी बिल्कुल आंसवर हमारा हो जाएगा ऑक्शन टू द्रोनाचारिया आगे खोसन नमबर 134 उस दास्ता ने मुझे यूद का उन्माद दिया उनका उपयोग अपने स्वार्थ के लिए किया कि मैं हर दिन छोटा आदमी होता गया एक और द्रोनाचारिया नाटक में संबाद किस पात्र का आपको बताना है अर्विल द्रोनाचारिया भिस में दिन लें दो पॉसन नमबर 134 जी बिल्कुल आं आपके पात अर्विन विमलेंदू यदू अस्वत्थां दोसी तरह आपको मैंच करना है फोन क्या था चार ओप्शन है बताएगा कोसर नमबर 135 जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ओप्शन थी अर्विन फ्रोफेसर परूंपात विमलेंदू मृत शिक्सारिया नाट यदू जूनियर प्रोफेसर अस्वत्थामत रोनचारिय का कोसर नमबर 136 दृवस्वामनी नाटके पात है सक्राज सक्टार मुद्गल सिखरस्वामी मीर्देख पाच यहां पर पात रोखे नाम लिएगा आपको बताना है चार ओप्शन है कोसर नमबर 136 जी बिल्कुल आ आज़ा हो जाएगा A.D.E. सक्राज सिखरस्वामी मेर्देख पाच नमबर 137 कुब्रा बोना हीज्रा आदी पात्र किस नाटक में है चंद्रोफ्वामी नी इसकंद्रोफ्वामी जबाव दीजिए जी बिल्कुल दृफ्वामनी नाटक के पात्र है Q.133 आद्या दूरे नाटक में नीमनी में से किस पात्र का नाम उलिखित है सिवजीत वर्ना मनोज अपड़ना सरोज पाच पात्र आपको बताना इन में से कौन कौन से आद्या दूरे नाटक के पात्र है चार ओप्षन है जवाब दीचिएगा Q.138 आद्या दूरे नाटक में कौन सा पूरुस सावित्री को कूकू कहकर बुलाता है पूरुस एक पूरुस टू पूरुस थी पूरुस चार जी बिल्फूर आंसर नमाया हो जाएगा पूरुस तीन कौसर नमबर 140 आद्या दूरे नाटक के पात्र हसोप को सोप की कहकर कौन कहता है कौन बुलाता है सोप की कहकर उसको कौन बुलाता है बड़ी लड़की पूरुस टू छोटी लड़की सावित्री टू फिप्टी कौसर है बड़ी जी बिल्फूर आंसर हमारा हो जाएगा छोटी लड़की आगे कौसर नमबर 141 आसार का एक दिन नाटक में निमनी में से किस पात्र का नाम उलिखित है अनुस्वार अनुनासिक श्वार व्यंजन संगेली इन पाचों में से आपको बताना है चार ओप्सन है जबाब दीचेगा पॉसर नमबर 141 का जी बिल्फूर आंसर हमारा हो जाएगा केवल ए बी ए अनुस्वार अनुस्वार अनुनासिक संगित कॉसर नमबर 142 आसर का एक दिन नाटक में इंप्रोटेंट कॉसर निम्ने में से काली दास की कौन-कौन से रचना का उलेगा आपको बताना है इन पाचों में से कौन-कौन से रचना का जिक्र आया है नाटक में रितु संगार रघुवंस विकर्मवंस्यम अभिज्यां साकुंतलम मालविकागनी मित्लम चार ओप्सन है जबाब दीजेगा कॉसर नमबर 142 का आंसर हमाय हो जाएगा केवल ABT वितु संगार रधुप डगुवंस अभिज्यां साकुंतलम कॉसर नमबर 143 आसार का एक दिन नाटक में कौन सी रचना के लिए काली दास को सम्मान देने के लिए आचारे वर्णुची उज्जनी ले जाने आते हैं लितु संगार रगुवंस कुमार संभव अभिज्यां साकुंतलम कॉसर नमबर 143 अगरा बज्यां नाटक में तो बता देना तो बता देना ठीक है मिल ले जी बिल्कुव आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन वन वीतु संगार आगे पॉसर नमबर 144 आगरा बज्यां नाटक में तस्निफाद सब्त का क्या आर्थ है अध्यापन कीर्तिया आलोचना सिधस्त इन चारों में से क्या आर्थ है आपको बताना है पॉसर नमबर 144 आगे पॉसर नमबर 145 आगरा बज्यां नाटक का पातर सोधा कौन से नगर में रहता है आपको बताना है कौन से नगर में रहता है सोधा हुसनपूरा इस्तनगर आगरा जसनपूरा आगरा जसनपूरा पॉसर नमबर 145 जी बिल्कूर आंसर हमारा हो जाएगा इस्तनगर मे रहता है किया जैने हाथ क्अगुठा दाएन न्युनly मुछल्ताक टेंशार लग ऐसे अमगते हैं किया मांगते हैं आइने आथ का अंगुठा इस ताइने हाथ का अंगुठा दाइने पैर का अंगुठा अधिक यह वह को में विद 쪽 ऊनल्य Kin 2016 दाई ने हाथ का अंगुच आगे चलता है question number 147 एक और दोना चारे नाटक की बात creepy, अपने पुतर अस्वत धामा को दूद के नाम पर क्या पलाया था आटे का गोल, चावल का गोल बिस्किट का गोल, उक्रोक्त में से कोई नहीं question number 147 जी बिल्कुर पुरुसों ने स्त्रियों को अपनी पसु संपत्ति समझ कर उन पर अत्याचार करने का जो अभ्यास बना लिया है वैं मेरे साथ नहीं चल सकता यदि तु मेरे रक्सा नहीं कर सकते अपने कुल की मर्यादा, नारी का गोरब नहीं बचा सकते तो मुझे बेच भी नहीं सकते हो हाथ तुम लोगों को आपत्ति से बचने के लिए मैं स्वा मियां से चली जाओ दुरुस्वामी नाटक ने संगाद किस पात्र का आपको बताना है दुरुस्वामी नहीं, मन्दा की नहीं पॉमा, मीर देव चार पात्र आपको बताना है कॉसर नंबर 148 हूँ बिल्कुल एल्प हो जाएगी पार्थ हाँ, MP के अर्मिट कार आगया है जिनका MP वाला एज्जाम है डाउनलोड कर देना आपको बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा दुरुस्वामी भी आगे कॉसर नंबर 149 सीवीर का पिछला भाग उसके पीछे प्राचिर जैसी परवतमाल है सीवीर का एक कोना दिखाई दे रहा है जिससे सटा हो जंद्रा तब टंगा है प्रोब पंक्ति से दुरुस्वामी नाटक के कौन से दिरिश्य का आरभ होता है आपको बताना है पहला दिरिश्या दूसर दिरिश्या तीसर दिरिश्या इनमें से कोई नहीं कॉसर नंबर 149 MP प्रोफेसर वाला एज्जामे ठीक है किन्ने उन्हें पूछा बीट्या नहीं जी बिलकुल फोट दिरिश्य का आरभ होता है आपको प्रोफेसर नंबर 150 एक औरत को इस तरह चलना चाहिए इस तरह बात करनी चाहिए इस तरह मुस्कुलाना चाहिए क्यों तुम लोगों के बीच हमेसा मेरी पोजिशन खराब करती हो और वही महिंद्र जो दोस्तों के बीच इस दब्बू सा बना हलके हलके मुश्पुराता है घर आकर एक दरिंदा बन जाता है पता नहीं कब किसे नोच लेगा कब किसे फार खाएगा आध्या दुरे नाटक में समवाद किस पात्र का आपको बताना है बड़ी लड़की पुरुष्चार छोटी लड़की सावित्री आठे का गोली तो यह आंसुर थी बारी नाटक देख लेना एक बार अगर आपको पन्फीजन होना जी बिल्कुल यह सावित्री का संबाद है पौसर नमबर 151 आध्या दुरे नाटक के कुस पात्र है आपको उनकी उम्र मैच करने हैं ठीक है इस तरी सावित्री बड़ी लड़की बिन्नी छोटी लड़की किन्नी लड़का सो उम्र है चालिस की छूती बारे तेरे के बीच 20 से उपर नहीं किसके आसपास आपको मैच करना है किसके उम्र कितनी है चार ओप्शन है इस तरी सावित्री उम्र चालिस की चूती बड़ी लड़की बिन्नी लड़की 20 के ओपर नहीं छोटी लड़की बार्य तेरे के बीच लड़का 21 के आसपास आगे कॉसन नमबर 152 यह आले एक इस्तरपा इस्तरी पुरुष के बीच के लगाव और तनाव का दस्तावेज है आद्या दुरे नाटक की विशे में एक खथन किसका है आपको बताना है सुधा सिप्पूरी ओम सिप्पूरी इब्राइमलका जी बच्चन सिप्पूरी पॉसन नमबर 152 जवाब दीजिए जी पिल्कुत आंसर हमारा हो जाएगो ओम सिप्पूरी पॉसन नमबर 153 बच्चन सिंग नेमी चंजयन राम गोपाल बजाज हैसर अलखाजी कॉसन नमबर 131 बताईएगा जवाब दीजिएगा जी बिल्कुत आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन टूर नेमी चंज जाएगा आगे कॉसन नमबर 154 राजनीति साहित्या नहीं है उसमें एक चंज का मैत्व कभी एक चंज के लिए भी चूप जाए तो बहुत बढ़ा निस पहुंच सकता है राजनेतिक जीवन की धुरी में बने रहने के लिए व्यक्ति को बहुत जागरुख रहना पड़ता है यह आज करते हैं आज इतनी कोसन रखते हैं कल को कर लेगे आगे पीछे ने खट जाए आसार का एक दी नाटक में समवाद किस पात्र का है आपको बताना है विलो मली का प्रियंगो मंजरी तंतु चारो ऑप्सन है जबाब दीचेगा खुसन नंबर एक सो चोगा क्योंकि मुझे भी आदत ने है इतनी लंबी क्लास लेने की सब़ा दो गणते हो चुक्या है तो अब परहसान हो रहिए क्योंकि हैबिट बिलकुल ने है उतनी लंबी क्लास लेने की देरे देरे क्या पता है इविट हो जाए ठीक तो अभी 100 कोशन बचे है 154 है 250 मैंने कोशन बनाएते है जी बिल्कुल आसवर मारा हो जाएगा फिरांगु मंजरी चलो तो जब आज ही कह रहे हो तो आज ही कर लेते हैं करोगे आगे कोशन नमबर 155 किसी संबन से बचने के लिए अब आप जितना बरा कारण होता है अब ज्याशन पोर्थी से बड़ा कारण बन जाती है इस साहर बन तो इसके वर 22 तो किससे का आपको बताना है चार ऑप्शन है मलिका द्वारा अंबिका को कहा गया, अंबिका द्वारा मलिका को कहा गया, थारो अप्शन हटा दीजेगा, सेम अप्शन है, तो और अंबिका द्वारा गिलों को कहा गया है, पताईए, कॉसन नंबर 155 का जवाब दीजे, जी बिल्कुल, आंसर हमारा हो जाएगा, अंबिका मैं तो अब उर्दो फार्से की किताबों से भर पाया मैंने फैसला किया है कि देली से अंग्रेजी जबान में एक अकबार साया करूँ मैं आपसे यही कहने आया हूँ कि आप यह धंगा छोड़िये और अकबार और रसाइल के काम में लग जाईए यह नया जमाना है नए जमा गंगा परसाद तजकिरानविस चार उप्सन है बताईए क्या हमारा जबाब होगा कॉप्सन नंबर 156 जी बिल्कुल आस्वर हमारा हो जाएगा गंगा परसाद आगे चलते है कॉप्सन नंबर 157 आपने एक मान पर्तिवा को उबारने से पहले ही कुचल दिया है एक और दो जान चारिय नाठ्यमिसमद किस ने जैसे काहा है आपको बताना है ऐस्यू आपंसंव अर्जुन ने गुरु द्रोशय कि ऐसे आगे चलते हैं कॉप्सन ważne 152 158 तू द्रोनाचारिय व्यवस्ता और सत्ता के कीलों से पिटा हुआ द्रोनाचारिय पित्यास की धार में लक्री के ठूट की तरह बैता हुआ बर्तमान के कगार से लगा हुआ सरा गला द्रोनाचारिय व्यवस्ता के लाइट हाउस से अपनी दिशा मांगने वाले तूटे ज आपको बताना है चार उप्षन है जवाब दीजिएगा कॉसन नमबर 158 जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा उप्षन फोर विमलेंड आगे कॉसन नमबर 169 जो इस त्री दूसरे के असासन में रहेगा प्रेम किसी अन्य पुरुष से कर दिया उसमें गंबीर और व्यापक रस उप्देलित वैता होगा वही तो नहीं जो चंद्रगुफ से प्रेम करेगी वैस्तरी नहीं जाने कब चोट कर बैठी दुरुष स्वामनी नाटक में संवाद किस पात्र काया आपको बताना है दुरुष स्वामनी चंद्रगुफ चार उप्षन है बताईए रहां बिल्कुल करेंगे अभी जो है कल को क्योंकि वैसा तो चुटी रही क्योंकि क्ल मुझे टाइम नहीं मिल पाएगा लेकि मुझे आप लोगों से मिलना भी ता लाइव के लास में आगर तो कॉस्टन भी सोल कर लेगे और मिली बिलेगे ठीक मेरे प्याले में मद बनकर कब तू छली समाया जीवन वंसे के चित्रों में स्वर बनकर लेगा है पल बढ़ रुकने वाले क्या तो पथि कहां से आया दुरुस्वामनी नाटक में गीत किस पात्र का है दुरुस्वामनी मंदा की नहीं कॉमा मीर देव चार उप्शन है पॉसन नमबर 161 मैं मैं नहीं जानता आप क्या समझ रहे हैं मैं कौन हूं और क्या आसा कर रहे हैं मैं क्या कहने जा रहा हूं आप सायद सोचते हो कि मैं इस नाटक में कोई एक निशित इकाई हूं अभीनेता परस्तुत करता व्यविश्थापत या कुछ और आद्या दू जवाब दीजिए वन लाइनर कॉसन है जी बिल्कुल आkaarसन ही हमाया हो जाएगा काले शूट वाला आद्मी जब नाटक कर बिल्कुल प्राराम होता है दूले नाटक में तो आप देखते हो आद्या दूरे नाट में ये संवात किसले किससे कहा है आपको बताना है option 1 इस्तिरी द्वारा बड़ी लड़की को कहा गया option 2 बड़ी लड़की द्वारा इस्तिरी को कहा गया option 3 इस्तिरी द्वारा पुरुस 4 को कहा गया कॉसन नमबर 162 जवाब दीजे और ये किलास अभी सीले ले रही हूँ वैसे में साम को ले थी लेकिन साम को थोड़ा आज किलास नहीं ले पाऊंगी शीले में अभी किलास ले रही हूँ ठीक है मैं मेरा मेसेज देख लीजे क्या क्या नहीं से एक बार दुबारे कर तो प्लीज जी बिलकुर यहां पर आंस्वरों हो बच्चन सिंग, नेमी चंजयन, राम गोपाल बजाज, फैजल, अलका जी ठीक है आपको बताना है कोस्टन नमबर 163 का जबाब देना है आप इस किलास के बाद मैं पले लिस्ट एड़ कर दूगी मैराथन किलास के नाम से मिल जाएगी, सबसे पहली पले लिस्ट मिलेगी, उसमें आज और कल, जो कल किलास होई थी, दोनों पार्ट आपको एक जंगे मिल जाएगी कोस्टन नमबर 163 का जबाब दीजे और आपकी जो अगली मैराथन किलास होगी वह हिंदी निबन पर होगी तो अपना हिंदी निबन वाले नोर्स विवाईज कर लीजेगा कल या परसो में आपकी मैराथन किलास होगी हो वह आपको टेलीग्राम पर इंफॉर्म कर दोंगी जी विल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा बच्चन सिंग किसने का था किसकी कोटेशन है यह बच्चन सिंग किया किस नाटक के बारे में आपके पेपल में कोटेशन देकर यह कि पूछा जा सकता है कि बच्चन सिंग ने किस नाटक के बारे में काया तो याद रखेगा असर का एक दिन नाटक के बारे में सब्सक्राइब कर दो मेरी सुपकामने आपके साथ है निशा जीवटिक है आप फूप परो फूप कामयाब बनो कथन एक कह रहा है कॉस्टन नाटक काली दास के काल्पनिक जीवन विरित पर आधारित है कथन दो कह रहा है बच्चन सिंग के अनुसार यह भी धर्मी परगि नाटक नहीं है दो कथन आपको बताना है क्या सही है क्या गलत है चार अप्सन हमारे पास है जवाग दीजीगर जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा ऑप्सन जो है कथन एक तो बिल्कुल सही है कथन दो गलत है क्योंकि बच्चल सिंख्या नुसारी है वीम धर्मी पढ़गी कात्मत नाटक है अगर नहीं सब्सक्राइब तो कथन दो भी हमारा सही हो जाएगा आगे चलते हैं कॉस्टन नंबर 165 एक और दो नचारी नाटक में इस्तरी पात्र है राधा किरपी अनुराधा रुकमनी लीला आपको बताने इन पाल्चों में से कौन कौन से एक और दो नचारी नाटक के इस्तरी पात्र है बताईएगा जबाब दीजिएगा चार ओप्सन नमारे सामने है कॉस्सन नमबर 165 पिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा केवल B C E किर्पी अनुराधा लीला आगे चलते हैं कॉस्सन नमबर 166 एक और दोना चारिया नाटक में वर्नित है आपको बताना है इन पाच्चों में से क्या-क्या वर्नित है एक और दोना चारिया नाटक में A. गुरू और सिस्थे के रिष्टे में टकरा B. दोना चारिया के रूप में वर्तमान वी संगती का चितरन C. पोरानिक और आधुनिक कथा का समन्विया D. हरिजन परिवार का सोशन E. उच वर्गया परिवार के जीवन यापन का वर्नित पाच पोइंटा आपको बताना है इन में से क्या-क्या वर्नित है नाटक में चार उप्षन है उप्षन वन केवल A, B, E. उप्षन टू केवल B, C, E. उप्षन त्री केवल A, C, D. उप्षन फोर केवल A, B, C. उप्षन नमबर 166 जवाब दीजे जी धन्यवाद री तू कैसे हो भई आप हाँ बिल्कुल जो यहां पर हमारा जवाब हो जाएगा A, B, C क्या गुर्व और सिस्थे के रिष्टे में टक्राब बिल्कुल इसमें दिखाया गया है दौरणाचार्या के रूप में बर्तवान भी संगति का चित्रन है पुर्वानिक और आदुनिक कथा का समन्वे यह त आगे चलता है कौसान नंबर एक सो सरसट हमारा यह कसक अरे आसु सहजा बनकर वीर्नम अभिमान मुझे मेरा स्तित्व बता रह जा बन प्रेम चलक कोने कोने अपनी नीरव गाथा कह जा करूना बन दुख्या वसूधा पर सीतलता फैलाता बहजा दुरु स्वामनी नाटक म नंबर एक सो सरसट का जवाब दीजिए है जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा मंदा के नहीं आगे चलता है कोसन नंबर 168 नीचे दो कथन दिये गया है कथन एक है दुरु स्वामनी नाटक पर इविशन के समस्य नाटकों का परवाब दिखाई देता है कथन दो है दुरु स्वामनी नाटक में नारी के अपने निर्णय और स्वातंत्रय को रेखांकित नहीं किया गय आपको बताना है इन दोनों में से क्या कथन सही है क्या गलत है चार ओप्सन है जब आप दीजिएगा कोसन नंबर 168 का कथन वाला कोसन है और वह किलास को एक बार सेयर कर दीजिएगा किलास सेयर करने की जिम्मेदारी आपकी है सिंदूर की हाठा के समस्यदाक परवाब है तिक दुरूस्वामनी नाथक के समस्य नाथक बलकि इविशन के परवाब है ठिक दुरूसवामनी नाटक पर भी है और दुरूसवामनी नाटक में नारी के अपनी निर्ने और स्वातंत्रे को रेखांकित किया गया अगर नहीं सब धर्टा दे तो कथन दो भी हमारा सही हो जाएगा ठिक आगे चलते हैं कॉसन नंबर 179 पूर्वर्टी नाटक स्वच्छंदतवादी है तो धुरूसवामनी आधा रोमेंटिक और आधा यथार्थ वादी इसकंदकुप नाटक की विशे में एकतन किस आलों चक्क है आपको बताना है रांचन सुकल नामवर सिंग बच्चन सिंग जगरनात परसाद सर्मा इन चारों में से किसकी एकोटेशन है जबाब दीजेगा आपके जो एक प्रोफेसर वाले के आई मिटकार आ चुकी है तो मैं लिंक भेज दूंगे अकल अपना टेलीग्राम गूर्प पर भेज दूंगे परिशान मतलों जी बिल्कुल यहां पर हमारा जवाब हो जाएगा ऑप्शन थिरी बच्चन से आगे चलते हैं कॉस्टन नमबर 170 मैं इस घर से अपने अंदर कुछ ऐसी चीज लेकर गई हूं जो किसी भी स्थिती में मुझे स्वाभाविक नहीं रहने देती आध्या दूरे नाटक में जैए पंक्ति आनी इंपर्टन था मैं आपना प्हले क्या प्लिक से निया इक जो कहते हो मिलेगगा बल्कि उस को से आधर कर बता हूं कि ऌनके पिछली बार अचे होगा ऑलिल्कुल गनिया बडि जाएगा टेल्कार बडी नडडगी को था बीनि का यह संवाद है आगे चलता है question number 171 निम्ड में से आध्यादूर्य नाटक की पात्रिस्त्री सावित्री की पंग्ती है यहाँ पर पाच पॉइंट आपको बताने हैं इन में से सावित्री की कौन-कौन सी पंग्ती है का चिपी है मैं मनुष्ची जो मैं कहता है मैं घर से अपने अंदर लेकर गई हूँ एक मसीन जो कि सब के लिए आटा पीस कर रात को दिन और दिन को रात करती रहती है मगर किसी के मन में जरा सा भी ख्याल नहीं है इस चीज के लिए कि कैसे मैं सी पॉइंट है मुझे पता है मैं कीडा हूँ जिसने अंदर ही अंदर इस घर को खा लिया है डी पॉइंट है अगर मैं कुछ खास लोगों के साथ संबंद बनाकर रखना चाहती हूँ तो अपने लिए नहीं तुम लोगों के लिए पर तुम लोग इस से छोटे होते हो तो चार ओप्सन आपके सामने है जबाब दीजिएगा दन्यवार टिंपल्क जी बिल्कुल हांसर हमारा हो जाएगा बी डी ए यह का चिपी है मनुची जो वह कहता है मैं इस गर से अपने अंदर लेकर गई हूँ यह बड़ी लड़की की पंगती है और मुझे पता है मैं एक कीड एक सेकंड रुक्यागा हलो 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 है अगे चलते कोसर नंबर 112 मैं अनुभब करता हूँ कि यह ग्राम प्रांतर मेरी वास्तविक भूमी है मैं कही सूत्रों से इस भूमी से जुराओ उन सूत्रों में तूम हो यह आकास और यह मेग है यहां की हरियाली है हरीनों के बच्चे है पसू पाल है आसार का एक दिन नाटक में समवाद किसने किससे का आया आपको बताना है option 1 कालिद दौारा मलीगा को कहा गया option 3 कालिदास दौारा अंबिका को कहा गया option 4 अंबिका दौारा बिलों को हेलो हाँ भाय या इदर ही दासंग लाली गली है इसमें आ जाऊगा अ ठीक है आप जबाग दीजिए इतने एक सेकंड बज़ यह पार्सल भी हमेज़ा किलास के बीच में ही अटाएड जी बिल्कुल इसका हम सुरमाया हो जाएगा ऑप्षन दो काली दास द्वारा मलीका को कहा गया बाहर पार्सल वाला है वह लेले एक वर केक नहीं आया है ठीक है कॉसा नंबर 172 आसार का एक जिन नाचक में संभाद किसने किससे का है तो यह काली दास द्वारा मलीका को कहा गया आगे चलते हैं और 173 आधिया दूर्या नाटक में वर्मनित है एक पारिवारिक वी घटन की गाथा बी मान्मिय संतोष के अधूरेपन का रेखांकन सी तलाक सुदा दमपती की समस्या डी पतनी के पड़ती अतीसे आसक की चार पॉइंट हैं आपको जवाब देना है चार मेरा पार्सल ही हो रहा है डेली एक पार्सल आ रहा है पिछले पाच देन से में तब जो भे भाई आते है न पार्सल देने वाले बेबी यह नहीं पूछते का प्याना वें कहते है घरके भार खरा ओ पार्सल लें जी बिल्कुल यहां पर हमारा जबाब हो जाएगा option 1 केवल A और B पारिवारिक वी घटन की गाथा और मानवे संतोष के अधूरेपन का रेखांग पर आगे चलते हैं खूसन नमब्र 174 सुचि बन को सुची दो से सुमेलिट करना है किसके आध्यदूरे नाटक के पात्र आध्यदूरे नाटक के पात्र और सुची दो में उन पात्रों के हाब भाब कैसे थे तीकह आपको जबाब देना है इस्त्री सावित्री बड़ी लड़की बिन्नी छोटी लड़की किन्नी लड़का सोग ठीक है चार ओप्षन ने जवाब दीजेगा किलास हमारी एक बज़े शुरूई थी जी बिल्कुर आंसर हमारा हो जाएगा ओप्षन बन इस्त्री सावित्री चैरे पर योवन की चमक और चहा फिर भी सेज बड़ी लड़की बिन्नी भाव में परिस्थित्यों से संगर्ष का अउसाद और उतावलापन चोटी लड़की किन्नी भाव स्वर्व चाल हर चीज में वीद्रो लड़का सोग चैरे पर जलकती खास तरह की करवार्ट आगे चलते हैं कौसन नंबर 175 परसाद पहले नाटक कारे जिन्होंने अपने पातरों को सवतंत्र व्यक्तित्व परदान किया व्यत्वित्त स्वच्छंत वादकाल और मात्मा गांधी के नेतरत में चलने वाले राष्ट्या अंदोलन की विशेष्था थी जैसंकर परसाद के विशमें एक अथन किस आलोचक्क्या आपको बताना है रामचन सुकलर नामवर सिंग बच्चन सिंग जगरनात परसाद सर्मा कोशन नमबर 175 जवाब दीजिए जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा बच्चन सिंग किसकी कोटेशन है बच्चन सिंग की कोटेशन है मैंने आपको कोशन के माध्यम से जो आपके नाटक की इंपोर्टेशन है बच्चन सिंग की वह सब करवाई है ठीक है तो उनको थोड़ा ध्यां से देख लीजिएगा आगे चलते हैं कोशन नमबर 176 जिन इस्तिरियों को धरम बंदन में बांध कर उनकी सम्मति के बिना उनका सब अधिकार चीन लेते हैं तब बड़ी इंपोर्टेंट पंक्ति है बहिए तब क्या धरम के पास कोई परतिकार कोई संरक्षन नहीं रख छोड़ते जिससे वे इस्तिरिया अपन में अवलम मांग सके दुरुस्वामी नाटक में इसमवाद किस पात्रका है दुरुस्वामी नी मंदाकिनी रामगुक्त मिहिर दे आपको बताना है कॉसन नमबर 176 का जबाब देना है जी धन्यवाद बोलो राना जी रजनी किलास हुई थी एक बज़े शुरूई थी टेलिग्राम पर इंफॉर्म कर दिया था मैंने जी बिलकुल आंस्वर हमारा हो जाएगा ऑप्शन टू मंदाकिनी आगे चलता है कॉसन नमबर 177 उसके लिए कब सच बोले जानते हो तुम्हारे हर जूट ने उसके हर विश्वास को गेरे धक्ये दिये कुल मिलाकर सिक्सक के रूप में तुमने उसे क्या दिया अर्थ सास्पर भासन मोल्थस पीगू और केंस के सिद्धान इन तीनों को नामयार रखेगा कि नाटक में आया है एक और दोनाचारे में इन तीनों के सिद्धान का जिक्र आया है ठीक है यह तो किताबों से भी चार उप्शन है जवाब दीजें कॉसन नंबर 177 का धन्यवाद रजनी और अंकल अंटी को भी धन्यवाद बोल देना ठीक है जी बिल्कुल यहाँ पर हमारा जवाब हो जाएगा उप्शन फोर विमलेंद आगे चलते हैं कॉसन नंबर 178 वही दिन था उस दिन भूख मेरे परति सोद ने विवेक को जीता उस दिन तुमने मुझे राज की दास्ता में ठकेला तुम्हें अस्वाथ थामा के लिए दूज चाहिए था अपने लिए वस्त राज के समाद उस दिन तुमने रोगा क्यों नहीं मेरी हिच की साती आत्मा को सक्ति क्यों नहीं दी क्यों मुझे सुवीदा भोगी होने के लिए उक्साया बोलो मुझे राज के अनकी दास्ता से समझोता करने पर किस ने विवस किया एक और दोनाचारिय नाटक में समवाद किस पात्र का आपको बताना है अर्विंद दोनाचारिय विश्मित विमलेंदू चार ओप्सन है जबाब देना कोसन नंबर 178 कर जी बिल्कुल आंसर हो जाएगा दोनाचारिय के पंक्ति और इंपोर्टेंट पंक्ति है ठीक आगे चल किस बंदन को तोड़ डान दुरुम स्वामिनी नाटक में समवाद किस पात्र का आपको बताना है दुरुम स्वामिनी मंदाकिनी रामगुप्त मिहिर देग जवाब देना है कोसन नंबर 179 का जी बिल्गोल आंसर हमारा हो जाएगा मीर देग आगे चलता है कोसन नंबर 180 पैरों के नीचे जलधर हो बिजली से उनका खेल चले संकिन कगारों के नीचे सससत जड़ने भेमेल चले सन्नाटे में हो विकल पवन पादप निजपधो चूम रहे तब भी किरी पत्त का अथक पथिक ऊपर उचे सब जेल चले दुरुस्वामिनी नाटक में गीत किस पात्र का है दुरुस्वामिनी मंदाकिनी कोमा मीर देव चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा कोसन नंबर 180 पैर जी बिल्गोल आंसर हो जाएगा किसका गीत है यह मंदाकिनी का गीत है आगे है कोसन नंबर 181 सक दुर के भीतर एक पड़कोष्ट तीन मंचों में दो खाली और एक धुरुस्वामिनी पादबीट के उपर वाइपर दाईना पैर रक्कड अद्रों से उंगली लगाए चिंता में नीमगन बैठी है आपको बताना है जो यह पंक्ति आना इनसे ध अरम होता है थे कि पहली जिस्थे का का दूसरे एक इनमें से कोई ने चार आपके सामने जवाब दीजिए जी बिलकुल 181 का मारा जवाब हो जाएगा तीस्रे का आरम इम्म्प्टियों के साथ होता है कि कि हां जारे चलता है process demand we इंसा न port YOUR मैंने का था यह ना थतरश me मेरी ही तरह एनिस्षित है उसका कारण भी आई है कि मैं इसमें हूँ और मेरे होने से ही सबकुछ इसमें निर्धारित या एनिर्धारित है एक विशेश परिवार उसकी विशेश परिश्थित्या परिवार दूसरा होने से परिश्थित्या बदल जाती मैं मही रहता इसी तर आद्या दूरे नाटक में समवाद किस पात्र का है आपको बताना है पुरुष एक पुरुष दो पुरुष तीन पुरुष चार या काले सूर्ट वाला आदमी पॉस्टन नमबर 182 जबाब दीजिए जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा आप्शन फाइब काले सूर्ट वाला आदमी पॉस्टन नमबर 183 जब नहीं होना होता तो सब लोग होते हैं और जब होना होता है तो कोई भी नहीं दिखता है यह बात बिल्कुल सही भी है आद्या दूरे नाटक में संबाद किस पात् आपको बताना जो यह संबाद है आज दूरे नाटक में कौन से पात्रका है चार आप्शन आपके सामने जबाब दीजिए पिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा छोटी लडगी आगे चलता है खौसन नंबर 184 मेंद्र की जंगे इन में से कोई भी आदमी होता तुमारी जिंदिगी में तो साल दो साल बाद तुम यही मैसुस करती कि तुमने गलत आदमी से साधी कर लिया है तो उसकी जिंदिगी में ऐसे ही कोई मेंद्र कोई जुनेजा कोई सिवजी या कोई जगमोन होता जिसकी वज़े से तुम यही सब सोचती यही सब मैसुस करती क्योंकि तुम्हाइं लिए जीने का मतलब रहा है कितना कुछ एक साथ होकर कितना कुछ एक साथ और कर जीना आद्या दूर्य नाटक में समवाद किसने किस से काया आपको बताना है आप्शन वन इस्त्री दौरा पुरूस्चार को कहा गया आप्शन टू बड़ी लड़की दौरा इस्त्री को कहा गया आप्शन 3 स्त्री दौरा पुरूस्चार को कहा गया आप्शन 4 पुरूस्चार दौरा इस्त्री को कहा गया चार ओप्शन है जवाब दीजेगा कॉसन नमबर 184 कर ची बिल्गुए यहां पर हमारा जवाब हो जाएगा ऑप्शन को पुरुस द्वारा पुरुस चार द्वारा जो है इस तरी को कहा गया आगे है कोशन नमबर 185 एक और दोनचारे नाटक के पात्र चंदू की उम्र है यह वाला कोशन आप उच्छा जाने लगाए तो ध्यान रखेगा कोशी भी कहानी में नाटक में अपन्यास में अद्वी एज दी हुई है तो उसको जो है नोट डाउन जरूर कर लीजेगा बताना है एज क्या जी विल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा ऑप्शन टू 20 वर्स कितनी थी चंदू की उम्र 20 साल की एज दी आगे चलते हैं कोशन नमबर 186 एक और दोनचारे नाटक की पात्र अनुरादा की उम्र है बताना ऑप्शन सेम है चारो अनुरादा की एज बताना है कितनी थी जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा 20 ठीक दोनों की एज जो है कुछ गलत है क्या दोनों की एज 20 वर्स तो थी आगे चलते हैं कोशन नमबर यहां पर नहां चंदू की भी देखो 20 वर्स थी एज और अनुरादा की विए यहां पर यह पूरा एक और दोनाचारे नाटक का पूरा बायोड़ाटा है पुरा निक पात आतुनिक पात उनकी एज क्या थी कौन क्या था देख लीजेगा फासले है आगे चलता है कोशन 1 87 धुरूस स्वामनी नाटक की मुख्य दुरूस स्वामीनी के संबादcus इन पाचों में रहें है कौन-कौन से द्रूस्वामिनी के संबाद है ठीक है एप पॉइंटा मारा मैं उपार में देने की वस्तो सील मनी नहीं हूँ अब चली किलास से बताओ जल्दिए इसे जब रहा था इसमा आपको बताना था इन में से कौन-कौन से संबाद दुरूब स्वामिनी के है ठीक है यहां पर पाच पॉइंटा आपको जवाब देना था बताईए क्या जवाब होगा हमारा चल रही है ना ठीक है यहां पर ओके यह मार्क हो चुका है यहाँ पर जवाब हो जाएगा हमारा Option 4 केवल A, B, D A, B, D यह तीनों किसके समवाद है? दुरुपस्वामनी के समवाद है ठीक आगे चलते है Option No. 188 और Important यह पंग्ती है सोभागय और दुर्भागय मनुस्य की दुर्वलता के नाम है मैं तो पुरुपसार्थ को ही सब का नियामक समझता हूँ पुरुपसार्थ ही सोभागय को खीच लाता है हाँ मैं इस यूद के लिए कभी उत्सुक नहीं था कोमा मैं ही दिखविजय के लिए नहीं निकला था दुरुपस्वामनी नाटक में समवाद में देख लिए जी बिल्कुर यहाँ पर हमारा जवाब हो जाएगा सग्राच आगे चलता है कोसन नमबर 189 दुरुपस्वामनी नाटक की पात्र मंदा किनी के समवाद है आपको बताना इन में से कौन कौन से मंदा किनी के समवाद है ए राजा अपने पास की रक्षा करने में ऐसमर्थ है तब भी उस राजा की रक्षा होनी ही चाहिए बी सचे वीरता जब भागती है तब उसके क्यारों में राजनीतिक छलचंद की धूल उड़ती है सी पॉइंट मैं सपत खाकर कह सकती हूं कि अधिम अपने हातों से सजदू तो आपको देखकर महादेवी को ब्रह्म हो जाए डी पॉइंट है यहां पर कुमार यह मृतियों निर्वासन का सुक तुम अकेले ही लोगे यह पॉइंट है जिन इस्तिरियों को धरम बंदन में बांध कर उनकी सम्मती के बिना आप उनका सबधिकार छींग लेते हैं तब क्या धरम के पास कोई परतिकार कोई सनरक्षन नहीं रख छोड़ते जिससे वे इस्तिरिय अपनी आपत्ती में अवलम मांग सके पाच बताना है इनमें से कौन-कौन से मंदाकिनी के संवाद है बताईएगा जबाब दीजेगा चार ओप्सन है पॉप्सन नम्बर 189 का जवाब दीजे जिए जी आंसर हो जाएगा A-B-E A-B-E यह तीनों पंगती किसकी है यह मंदाकिनी की है आगे चलते हैं कोई चाये तो इसे वियर्थता बोध का नाटक भी कह सकता है आध्या दूर्य नाटक के विशे में एक अथन किसका है आपको बताना है सुदा सिपूरी होम सिपूरी इब्र मैं किसी से गुस्सा नहीं है जो आप लोगे कमेंट करते हो ना मैं आपने मेरा कमेंट नहीं देगा गुस्सा हो गया पहली बात तो मैं किसी से गुस्सा होती नहीं हो दूसरी बात है इतने कमेंट आते हैं तो रहे जाता है तो इसका मतलब यह नहीं है कि मैंने आपका कमें तो आदमी होने के लिए क्या है जरूरी नहीं कि उसमें अपना एक माद्दा अपनी एक सक्षित हो जब से मैंने उसे जाना है हमेशा हर चीज के लिए किसी ने किसी का सारा ढूंते पाया है वे खुद एक आदमी का आदद चोथाई भी नहीं है आद्या दूर्य नाटक में यह समवत किसने किसके लिए का आपको बताना है किसके लिए का था यह किससे का था यह नहीं बताना है किसके लिए का यह बताना ह option 1 इस्तरी ने महेंदर नात के लिए का, option 2 इस्तरी ने सिंगानिया के लिए का, option 3 इस्तरी ने जगमोहन के लिए का, option 4 इस्तरी ने जुनेजा के लिए कहा, option number 191 जी, बिल्बूर, answer हमारा हो जाएगा, option 1 इस्तरी ने महेंदर नात के लिए कहा, आगे चलते है, option number 192 है, आध्या दुरे नातक के पाध्र, पुरुस्ट दोगो, चलवायों की दिश्टी के से कौन सा देश पसंद था, इटली, मयानमार, सिंगापूर, पेरिस, option number 192 बताइए जी, बिल्बूर, answer हमारा हो जाएगा, इटली, आगे, question number 193, हम लोग गुप्तो की दिश्टी में, जंगली, बरबर और ऐसब्य है, तो फिर मेरी परती, इंसा भी बरबर तक्या नुकूली होगी, हाँ, मैंने अपने सूर सामन्तों के लिए भी स्तिरिया मांगी थी, दुर स्वामनी, सकराज, रामगुप्त, महिर्दे, इन चारों में से किसका यह संबाद है, आपको पताना है, question number 193, जी, बिल्गू, यह संबाद है, सकराज का, मैंने आपको कोशन के माद्य में से सभी मैकुन पंक्त, सभी नाटक की, पात्र अग्यारा, सब कवर करवाई है, ठी आगे चलता है, question number 194, एक लव्य का अंगूठा बने रहने कार्ट समझते हो, धनुर विद्या पर उसका अधिकार हो जाएगा, धिरे धिरे उसकी जाती का अधिकार हो जाएगा, सब तीसाली होने के बाद यह छत्रियों से स्परता करेगे, और परिनाम होगा वर्णास्रम ध option 1, अर्जुन ने गुरु दरोनाचार्य से, option 2, गुरु दरोनाचार्य ने अर्जुन से, option 3, भिस्न ने गुरु दरोनाचार्य से, option 4, यूदिश्टिर ने गुरु दरोनाचार्य से, question G, आंस्वर हो जाएगा, option 2, गुरु दरोनाचार्य ने अर्जुन से, आगे question number 195, धन्यवाद श्रीवं तिवारी जी आपका चार उप्शन है जवाब दीजी बीएस सी बीकॉम बीए एम फॉम कॉस्टन नमबर वन नाइंटी फाइव तनु तिवारी ओके धन्यवाद आपका जी बिल्गुल आंसर हमारा हो जाएगा ओप्शन बन बीएस सी आगे चलता है कॉस्टन नमबर वन नाइंटी सिक्स माबोज नाटक के संबद में निमलेखित बातों पर विचार कीजिए नाटक के परमुक पातर दा साब सुकूल बावू जोरावर आदिया है बी नाटक का परकासन उननी सो नासी इस्वी में हुआ था सी नाटक की भूमिका धरमविर भारती ने लिखिया है डी नाटक में राजनीतिक अबमुल्यन का नगन सब्रूप दिखाया गया है इन पोईटर आपको बताना है मावज नाटक के संबन में इन में से क्या सही है क्या गलत है चार जवाब तीजिएगा कॉशन नमबर 196 कर गुद्ध आक्टर नून इसने कैसे हो आप जी बिल्कुल आंसर हमना हो जाएगा ऑप्शन वन केवल एडी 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 नाटक का परकासन 82 का ही पर 83 भी मिलता है तो दोनों याद रखेगा और भूमी का फुद्ध मन्नुपंडारी जी ने लिखी है आगे है कॉशन नमबर 197 सूची वन को सूची दो से सुमेलित कीजिए सूची वन में पात्र सूची दो में उनकी भूमी का आपको मैच करना है पात्र पांडे जी रत्ति मोहन सिंग हीरा ठीक है मैच कीजिए चार ओप्षन आपके सामने है कॉशन नमबर 197 का जवाब कीजिए पांडे जी दा सहाब के निजी सचीव रत्ति दा सहाब का पीए मोहन सिंग पुलिस कोंस्टेवल हीरा वीशू का पाप आगे चलते हैं कॉशन नमबर 198 बकरी नाटक के संबद में निमलिकित बातों पर विचार कीजिए नाटक में कुल दो अंग है नाटक का परकासन 1996 भी है नाटक के पर्थम अंग में कुल तीन दिरिस से है नाटक के दुट्य अंग में कुल तीन दिरिस से है नाटक में कुल आर्ट दिरिस से है आपको बताना है मैच करना है चार पाच ओप्सन आपके सामने है जवाब दीज पाच पोइंट है चार ओप्सन है कोर्ड वाले कोशन में पाच ओपोइंट में हमेशा एलिमिनेशन में यूज कीजिए आप लो जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ओप्सन टू केवल ए सी टी ए सी टी बक्री नाटक की बात करूँ नोटंक की सैली में लिखा गया पड़कासन वरस है 1974 इसमें दो अंग है पहले अंग में तीन दिरिश से और दूसरे अंग में भी तीन दिरिश से ठीक आगे चालते हैं कौसन नंबर 1199 में बक्री को क्या पता था मसक बनके रहेगी पानी भरेगे लो और वे कुछ ने कह कहेगी जा जागे सी चाएगी हर एक की क्यारी मरकर के भी भुजाएगी वे प्यास तुम्हारी बक्री नाटक में गीत किस पात्र का आपको बताना है चार ओप्षन है वीपती दूर्जन सिंग 20 सत्यवी चार ओप्षन है जवाब दीजिए कौसन नंबर हमारा 200 वा को सन है 200 को सन हम सोल्ड कर चुकें सिंदूर्द के बनी में से किस पात्र का नाम हो लिखित है मनोसंकर सरोज रजनिकान डोक्टर पर्मान पाच पात्र आपको बतानें इसमें से कोंटर के बनी नातक के पात्र रहा है चार ओप्षन है जवाब दीजिए गा आंसर हमारा हो जाएगा option 3 केवल A, C, D मनोज संकर, रजनी कांथ, टोटर आगे चलता है question number 201 सिंदूर की ओली नाटक किस्तिरी पात्र नहीं है मनोरमा, नीलम, चंदरकला, अनीमा चार option है, चार पात्रों के नाम है आपको बताना है इन में से कौन कौन से सिंदूर की ओली नाटक किस्तिरी पात्र नहीं है पूछाया, चार उप्सन है, जवाब दीजिएगा question number 201 का, बताईएगा चीफिल को, आंसर हमारा हो जाएगा केवल B, D नीलम और अनीमा है यह सिंदूर के ओली नाटक के सभी पात्र है, आगे चलते है question number 202, अंजोदीदी नाटक में निमनी में से किस पात्र का नाम उल लिखी था, आपको बताना है इन पात्रों में से कौन कौन से अंजोदीदी नाटक के पात्र है निरिपत, रागू, राधा, चपरासी, सैनिक चार ओप्सन है, जवाब दीजेगा, question number 202, जी, फिल्कुल, answer हमारा हो जाएगा, केवल ABD, निरिपत, रागू, चपरासी, आगे चलते है, question number 203, निमनी में से अंजोदीदी नाटक की पात्र अंजली की पंक्तिया, पात्रों पंक्तिया बहुत इंपर्टेंट है, यह एपंक्तिया अपने घर को तुमने घरीशा बना रखा है, सम्मानों उसके पुर्जे है, बीपंक्तिया जिंदी की स्वम में एक मान घरी है, प्राते संद्या उसकी सुईया है, नियमबद एक दूसरी के पीछे घूमती रहती है, C. नाना जी का करते थे, शिरीपत ब्रेक है, ब्रेक, D. नाना जी का करते थे, दुनिया में तीन तरह के आदमी होते हैं, एक वो जो आप भी चलते हैं, दूसरों को भी चलाते हैं, इंजन की तरह हैं, दूसरे वो जो आप नहीं चलते हैं, पर चलाओ तो चले जाते हैं, ग कौन कौन से अंजली की पंग्ती है चार उप्षन है जवाब दीजिएगा पॉसन नमबर 203 कर केवल बी सीडी ए पंग्ती किसके है तुमने अपने घर को घरी सा बना रहा है अनीमा की पंग्तिया और इस घर के लोग भी पूर्जे कसम बगवान की मसीन के पूर्जे स्रीपत की पंग्तिया आगे कौसन नमबर 204 अरे भाई दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं यह यार इसलिए मैंने पंग्ति दोनों रखिये दुनिया में तीन तरह के आदमी उत्ते यहां पर है अरे दुझ्ति नहीं ने कहीति हैं और दुसरे और नहीं चलाए तो दूसरा कोई चलाए तो उसके पीछे पीछे आराम से चल जाते हैं गारी के दिकों की तरहां अंचो दीदी नाटक में संवाद किस पात्र का आपको बताना है चार ओप्सन है जवाब दीजेगा कॉसन नंबर 204 का जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा इंद्र नारायन क्या यह संवाद है कि आगे चलते हैं कोशन नंबर 205 परिवार का योग के व्यक्ति मरता है तो दुख होता ही है लेकिन कोई करे तो क्या करे संसार में कोई भी पूरे तोर पर सुखी तो रहने नहीं पाता यहीं संसार की लीला है तो आपको बताना है सिंदुर की ओली नाटक में संवात किस पात्र का है मुरारी राल मनोरमा चंद्रकला मनोज संकर कोशन नंबर 205 जवाब दीजिए चीरश बिरल में सामन संपे मेंare हो जाये § कि आदेख में हमाना हो जाएगा मुडारी लाल का यह संभात है आगे चलते हैं फोसर नमबर 206 सिंदुर के उली नाटक में किस परकाल का नाटक है थास्या परदान नाटक समस्यादमक नाटक मानोवैग्यानिक नाटक एतियासिक नाटक आपको बताना है को स्वस्वाइश का जबाब देना है जी बिल्पुर्ण कीजी कोशन ता समस्यात्मक नाटके आगे चलते हैं कोशन नमबर 207 सुची वन को सुची दोसे सुमेलित कीजिए सुची दो में उनकी एज आपको मैच करना है किसकी क्या आयू थी जवाब दीजिएगा चार ओप्सन आपके सामने है कोशन नमबर 207 सुची विल्पुर्ण आंसर हमारा हो जाएगा ओप्सन सुची वर्स चंद्रकला 20 वर्स मनोज 22 वर्स मनोरमा 18 वर्स आगे चलता है कोशन नमबर 208 है तुमारी मजबूरी पहले सामाजी को और फिर मानसिक हुई मेरी मजबूरी प्रहरम में ही मानसिक हो गई तुम इस विचार में पढ़ गई हो कि मेरा निर्वा कैसे होगा रोटी और कपड़े के परसन को लेकर इस्त्रित्व की मर्यादा बिगर गई हमारा इस्त्रियों का निर्मान भी उन्यूप करनों से हुआ है जिन से पुरुसों का हुआ है लेकिन तब भी हम पुरुसों की गुलामी में सदैप से चली आ रही हैं सिंदूर के ओली नाटक में समवाद किसने किससे काया आपको बताना है ऑप्शन वन चंद्रकला द्वारा मनोरमा को कहा गया ऑप्शन टू मनोरमा द्वारा चंद्रकला को कहा गया ऑप्शन तरी चंद्रकला द्वारा मुरारी लाल को कहा गया ऑप्शन पूर मनोरमा द्व जी बिर्फूर आंसर हमाय हो जाएगा option one चंद्रकला द्वारा मनोरमा को कहा गया है आगे question number 209 लोक नाटकों के सुखांत समापन के मोग के कारण या नाट्टे विदा की जटिर संदचना के अनुभब की कमी के कारण या जन्चेतना के अतिरिक उत्सा के कारण नाटक अपने जन्चन जैन ग्रिस रस्तों की धरमवीर भारती पूसन नमबर 209 पूरे 200 कॉसन है 250 40 कॉसन बचे अभी जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ग्रिस रस्तों की पंग्तिया और इंपोटेंट है आगे कोसन नमबर 210 यह समझने की ने बाते हैं ने समझाने की उठो आवाज सुनो बक्री के मिमी आने की उसकी आवाज के जादू को जरा पहचानो सिर जुकाओ चलो मिट्टी को भी सोना मानो बक्री नाटक में गीत किस पात्र का है आपको बताना है वीपती दुर्जन सिं बिश्ती सत्यवी चाल पात्र आपको बताना है इन में से कौन से पात्र के पंक्ती है चीज बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन टू दुर्जन सिंग की पंक्ती है तिक आगे चलता है पॉसन नमबर 211 पर नेमने में से बक्री नाटक के पात्र है आपको बताना है इन पात्र में से कौन कौन से बक्री नाटक के पात्र है वी पती विस्ती कसाई दुर्जन सिंग सर्जन सिंग चार ओप्शन है जवाब दीजिएगा पॉसन नमबर 211 पर नेमने में ची बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन दो केवल ए बी विपती विस्ती दुर्जन सिंग यहां पर यह उनका सारा पात्र वगयरा पड़कासन वर्स अंग ठीक है देख लीजेगा बख्री नाटक आगे चलते हैं कौसन नमबर 211 माबोज नाटक में स्त्री पात्र हैं राधा बैन जमना बैन रुकमा रुकमनी लड़की आपको बताने हैं इन पाच्चों में से माबोज नाटक में स्त्री पात्र है चार उप्शन है जवाब दीजेगा कौसन नमबर 212 ची बिल्कूँ आंसर हमारा हो जाएगा आप्शन दो केवल बी सी जमना बैन रुकमा और लड़की आगे चलता है कौसन नमबर 213 माबोज नाटक के दिरिश्यों को पहले से बाद के करम में लगाए पांच यहां पर दिरिश्या आपको पहले से बाद के करम में लगाना है दा साब का कमरा गाओ का थाना गाओ का रैस हाउस दा साब की बैठक गाओ का मैदा चार उप्शन है इनको करम में लगा कर बताएगे क्या हमारा जवाब होगा दो दो तो आपको पुमैं ने कर दिया उस्पाचा से तो जुड़ जाएं गाओ बिल्पुल आन्सों हमारे दो जाएगा एए एबी दी आ अगे आपको इन पाचों में से बताना है क्या पॉइंट से यह क्या गलत है बताईएगा पॉस्टन नंबर जो है दो सो चोद्य का जवाब दीजीगा पूरा है यह पातर वाला भी पूरा सीन है पिछली बार आपके पेपर में पूछा गया था यह वाला पॉस्टन रंग भूमी द्वारा है किसने कहला था इसे आपका आप आपका अन्सवर था ठीक है यह पूरा पेज इंप्पॉर्ट एंट है आगे चलते है अन्जोदीदी नातक में श्तृपात्र आपको बताना है इन पाचों में से कौन-कौन से जबाब दीजिएगा प्रटाइए जी आंसर हमारा हो जाएगा केवल C D E आंजली अनीमा मुंदी आगे चलते हैं कोशन नंबर 266 राम और सीता का दुस्यांत और सकुंतला का नल और ऑर द्म्यंति का आज और इंदुमति का प्रेमपर्थमदर्सन में हुआ तो यह मैं नहीं से दो टीन कोईंट देदेगे और दो तीन अलग नाम देदेगे तो याद रखेगा किसा राम और सीता सपुंतला नल डम्यंति आज इंदुमति इस सुरवत्र एक है क्या पूर क्या पस्षिम क्या देश क्या विदेश सिंदूर के उली नाटक ने संबाज किस पात्र का आपको बताना है मुरारी लाल मनोरमा चंदरकला मनोज संक्र चार ओप्षन है जबाब दीजेगा कोस्टन नंबर 216 का कोस्टन नंबर 217 सिंदूर के उली नाटक की पात्र मनोरमा की साधी कितनी आयू में हुई थी आट वर्स नोवर्स चैवर्स साथ वर्स कोस्टन नंबर 217 देवाब दीजेगा लाट वर्स अगे चलते आफ्षन नंबर 218 सिंदूर के उली नाटक की पात्र मनोरमा बिदवा कितनी आयू में हुई थी आफ्षन नोव दस पा रहे हैं कोस्टन नंबर 218 आंसर हमारा हो जाएगा दस वर्स में जो है मोनोरमा विद्वा हुई दिए बताने इन पाचों में से क्या खाती है चार ओप्सन है जवाब दीजेगा कौसन नमबर 219 का 219 का बताने इन पाचों में से क्या खाती है कि आगे कौसन नमबर 220 बक्री नाटक के पातक दुरुजन सिंह के अनुसार बक्री क्या देती है पिछले कौसन में तो बक्री क्या खाती है इसमें आपको बताने बक्री क्या देती है दूद धन पर्तिष्ठा पद पूर्शी चार ओप्सन है जवाब दीजीगा जी बिकुर आंसर हमारा हो जाएगा केवल B C E धन पर्तिष्ठा पूर्शी यह पर आपको मिल जाएगा देखो यह बताते है क्या खाती है पूर्शी धन पर्तिष्ठा देती है और क्या खाती है बुद्धी बादुरी और विवेक आगे चलते हैं कॉसर नंबर दोसो इकिस माबोज नाटक में बीशू बिशेसर की लास को कौन नोच नोच कर खा जाता है गिद चील सेर चीता चार ओप्सन है जवाब दीजेगा पॉसर नंबर दोसो इकिस माबोज नाटक में बीशू की लास कहा पर मिली घर के किनारे नाली में घर पर पंखे में लटकी हुई सरक्य किनारे पुलिया पर घर के पास रेलवी स्टेशन पर आपको जवाब देना है कौशन नंबर दोसो बाइस का क्या हमारा जवाब होगा जी आंस्वर मारा हो जाएगा ऑप्शन थी सरक्के किनारे पुलिया पर आगे चलते हैं कॉप्शन नमबर 223 पर जहाती यदा कामान सर्वान पार्थ मनोगतार आत्मनेव आत्मनो इस्थित परग्या तदोच चते माबोज नाटक में संवाद किस पात्र का आपको बताना है दासाव सुकुलवागु जमना भ्यान रत्ती कॉप्शन नमबर 223 जी इसमें दासाहा आगे कॉप्शन नमबर 224 उस समय के रंगमच अभीनेता और अन्या परिस्थितियों में रहकर जो कुछ अस्क्र ने हमें दिय सब्सक्राइब परसंसे हैं उन्होंने परसाद की तरह काल्पनिक रंगमच के लिए नहीं लिखा नई सेट कोविंदास की तरह नाटक के नाम पर मनमाना लिखकर महन नाटक का हो गए अस्क्र ने अपनी पोसिबिलिटीज को पूरी तरह एस्प्लोइट किया और यह एसंतो जी विल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ओम से पूरी आगे कोसन नंबर 222 आपको एक वोटेशन बताने हैं अंजोदी दिनाटक के बाए में किसका पथन है विशेश रूप से तुर्गनेप और गोर्की के उपनियासों और चेखव के नाटकों के तीन पीरी वाले कथानकों की और इसमें संदे नहीं कि अश्क ने पूरे यथार्ट के साथ नाटके तक्वों को उभारते हुए आवस्यक मान्य सानुभूती मनुस्य की भावनात्म संस्कार गत्त विवस्ताओं का उची ध्यान रखते हुए कथा को परस्तुत किया है अंजोदीदी नाटक के विशे नाटक में जैसे विवक पॉपन करते हैं तीनों को सूची दो से मैच करना है महावज नाटक के पात्र सूची दो में उनकी भूमी का कौन क्या था आपको जवाब देना है पात्र है मुरारीलाल चंद्रकला मनोज भगवन सिंग चार जवाब दीजिएगा तीन आपको मुरारीलाल चंद्रकला मुरारीलाल की लड़की मनोज मुरारीलाल के मिद्र का लड़का भगवन सिंग राय साथ ओन्रेरी मजिस्ट्रेट अगे चलता है कौशन नमबर 227 सिंदूर के उली नाटक के संबन में निमलेखित बातों पर विचार कीजिए नाटक के परमुपात चंद्रकला मनोरमा मुरारीलाल आदिया बी नाटक का परकासन वर्स 1936 सिंदूर का परालम बर्सात की दिन से होता है डी नाटक में कुल पाच जंग है चार ओप्सन है जवाब देना ओप्सन नमबर 227 का जी पिल्कुल आउसर हमारा हो जाएगा ओप्सन वन केवल ए और सी ए सी आगे चलते है कोसन नमबर 228 तुमारा वैदव्य तुमारा है वैद तुमारा स्वर्ड हो सकता है तेकिन उसमें समाज को संसार की क्या असा है वेदमंत्र हवन संखधवनी जिनके साथ तुमारा समज मुना को कहा गया और सांथ हमाला जीजवागए तू टूइंटी नाइन को से नमबर रात यह तो रात अंधेरी है यह आकास में बादल होने के आरब भैंकर हो उठी है बंगले के ब्रांदे में उसी तरह कुर्शिया पड़ी है उप्रोप पंक्ति से सिंदूर के लिए नाटक के कौन से अंक का आरब होता है यह दिरिश्चे जो है कौन से अंक के आरब में आपको बताना है पर्थम दूसरे अंग तीसरे अंग उप्रोप में से कोई नहीं है तो चीज बिल्कुक आंसर हमारा हो जाएगा तीसरे अंख आगे चलते हैं को सन नम्बर 230 नीचे दो कथन दें गया है कथन नाटक एक परकार का व्यंग नाटक है कथन दो कहा रहा है आलोजपन नाटक को जनवादी नाटक की परंपरा में नहीं रखा है आपको बताना है कौन से कथन सही है कौन से गलत चार ओप्सन है जबाब दीजिए को सन नम्बर 230 का कथन एक बिल्कुल सही है कथन दो गलत है क्यों क्योंकि जनवादी नाटों की परंपरा में रखा है नहीं सब्सक्राइब तो सही हो जाएगा प्रण आगे चलते है को सन नम्बर 231 बक्री नाटक में निवन्य में से कौन डंडा गीत गाता है बीपती विष्टी सिपाई दुर्जन्सिक इन चारों में से कौन डंडा गीत गाता है आपको बताना है को सन नम्बर 230 वाड़ कि आपको चीह जिल्कुला आंस्वर मारा हो जाएगा ओप्शन थिरी सिपाई आगे चलता है को सन नम्बर 232 बक्री नाटक का पात करमवीन गरामिन जन्म के कल्यान के लिए कौन कौन सी संस्थाय बनाने की बात करता है ए बक्री सांती पर्तिष्ठान बी बक्री सेवा संग सी बक्री मंदर डी बक्री समुदाए इबक्री मिलं संग्ड आपको बताने इन पाचों में से पौन कौन से संस्थाय बनाने की बात करता है चार ओप्शन है जवाब दीजेगा पॉसन नम्बर 232 बक्री सांतीप्रतिष्ठान बक्री सेवा संग्ग बकरी मंडर यहां पर आप देख सकते हो सारी सस्थाई की बात हो रही है कि आगे चलते हैं कोशन नमबर 223 अंजोदीदी नाटक में नीरज स्वं क्या बनना चाहता था डिप्टी कमिशनर क्रिकेट का कप्तान कवी आईये साब बताना है क्या बनना चाहता था नीरज स्वं को अप्सन नमबर 233 अच्छी पिल आश्या रहा हो जाएगा ओप्सन टू क्रिकेट का कप्तान के चलते हैं कोशन नमबर 234 अंजोदीदी नाटक में नील अप्स्वं क्या बनना चाहता था डिप्टी कमिशनर क्रिकेट का कप्तान कवी आईये साब को बताना इन चारों में से नीलाव स्वं क्या बनना चाहता था जी पिलकुल आश्या हमारा हो जाएगा कभी बनना चाहता था नीलाव स्वं कि आगे चलते हैं कोशन नमबर 235 निमने में से सिंदूर के ओली नाटक की पाथ मनोरमा की पंक्ति है आपको बताना है इन पाच्छों में से कौन कौन सी पं संसार में जंगय नहीं बी सिक्सा और कला का सम्मद कुछ नहीं है कला का अधार तो है विस्वास और सिक्सा का शंदित सी आज कल किрал समय में सब्दों का कहिलवार और और पूब शिखलाया जाता है लि यह दियातों में अधिकांस रोग पूजा पाठ और तंत्र मंतर से बिल्कुर आंस्वर हमारा हो जाएगा A B E A B E बाकी दोनों पंग्तिया आजकल की सिक्समें सब्दों का खिलवार कोप सिखलाया जाता है मुडारी लाल की यहां दियातों में अधिकांस रोग पूजा पाट और तंतर मंत्रे से अच्छे किये जाते हैं मुनोसंकर की बन्तिया आगे चलता है कौसर नमबर 236 निमन में से सिंदूर के ओली नाटक की पात्रे चंदरकला की पंग्ति है आपको बताने इक पाचों में से कौन कौन सी चंदरकला की पंग्ति है तुमारा विद्वापन निरथ्थक है मेरा सार्थक बी आज तुम भावन और विसोब की आंध पुरुस उसके लिए दोसी नहीं तुम्हारा विद्वापन तो डूड्यों का विद्वापन है वेद मंत्रों का और ब्रहमा भोज का जिस पुरुस को तुमने देखा नहीं मेरा वैदव्य सार्थक है चार ओप्सन है आपको जबाब देना है कोसर नमबर 236 का क्या हमारा जबाब होगा ची पिल्पुल आंस्वर हमारा हो जाएगा केवल एसी एसी बाकी दोनों पंक्ति आज तुम भावन और विसोप के आंदी में उड़ रही हो मनोरमा की को कभी और गायक भावु जीव होते हैं डोक्टर की पंक्तिया बाकी तीनों चंद्रकला की आगे चलते हैं कोसन नमबर 237 दोलत की है दरकार एक सरकार आप सबको उजार चाहिए घरबार आपको मकारी ढोंग छल फड़ेग आप बाटिये बदले में मगर चाहिए एतबार आपको आदत जो पड़ गई है वो आप छुटती नहीं कोई सिकार चाहिए हर बार आपको व अगे चलते हैं कोसन नमबर 238 पच्चेस साल से इस बक्री की खोच हो रही है सरकार का खूफिया विबाग पुलिस पल्टन सब इसे खोच रहे थे आखिरकार यह बक्री आपके गाओं में मिली है यह गांधी जी की बक्री है गांधी मात्मा की बक्री है जिन्होंने आपको इस लायक बनाया कि आप आज इस तरह सांसे खड़े हैं आपको आजादी दिलाई सब लोग प्रेम से बोले गांधी मात्मा की जैर बक्री नाटक म हमारा ओजाएगा दुर्जं सी आगे चलतेमें लेकि के विचार आपको पताने इन पाचों में से कौन कौन सी पंग्तियों का जिक्र महामज्च की भूमिका में किया है लेकिकाने खुद ए उपनियास के तकलिप आवं संगर्शू परिचित इस्तिती से दिल देहला देने वाला लेकिन मात्र एक कलात्मक साकसात्कार भर है सी पॉइंट इसमें राजनीतिक अब मुल्यन का नगन सब्रूप दिखाया गया है दी पॉइंट महाबोज पहले उपनियास और फिर नाटक के रूप में लिखना मेरे लिए बिलकुल दो भिन रचनात्मक अनुभवों से बुजरना रहा है इस पॉइंट अगर पत्र पत्री को नाट्ते समिक सको और सबसे अधिक दर्वसों की परती किरिया उपर विश्वास किया जाए तो यह नाट्ते जगत की अबुद्पुर्ण घटना नहीं है पाच पॉइंट आपको बताने हैं इन में से क्या-क्या सही है चार ओप्सन है कोड बनाकर आपको जवाब जेवाब जेना है क्यों सब्सक्राइब हो जाएगा केवल एबी एबी टी आगे चलते हैं कॉसर नमबर दोस्तों चालिस महाबोज नाटक के संबद में निम्ले की बातों कर विचार कीजिए इसका पहला मंचन राष्टे नाटे विध्याले दिल्ली के रंग मंडल द्वारा जून अठा उनिस सो ब्यासी में हुआ था बी महाबोज नाटक में स्वरोगा गाओ का जिक्र है यह गाओ मध्य परदेश पच्चिमी भाग में स्थित है सी पॉ नागारों को बचाने और बेगबुनाओं को खसाने का सरियंत्र रचा जाता है आपको बताने इन पाच्चों में से क्या क्या कोई सही है चार उप्सन है जवाब दीजिएगा कोसा नंबर टू और टीकल जो गलत है यहां पर मैंने सही करकर प्लिक दिए रहें आगे चलता ह नंबर 241 आजो दीदी नातक में कौन से ओटल का जिक्र हुआ है दिलकुसा ओगुटल साधी सुधा ओटल दिन्नुमा ओटल पुसनुमा ओटल कोसा नंबर 241 आजो दीदी नातक की पात्रा अंजली के व्यक्तित के विशे में सही है ए अंजली की आयू यद्पी 32 के निकट है लेकिन में पाच एक वर्स बड़ी ही दिखाई देती है बी पर्ट के छरड़े शरीर की दूबली पतली यूपती है दी आजली उस मुक्त मिड़गी सी लगती है जो जाल के बंदन से अन्विग्य है उसके बनाव सिंगा और पैरावे से पूरी बेपरवाई टकुती है इसे लगती है जैसे कोई देवी जिसके माथे पर किसी आंतरिक विचार के कान वल पड़ गई हो अभी अभी साचे में ढ़ल कर आई है पाच पूंट आपको बताना है अन्जली के विक्तित्वी इन पाचों में से क्या-क्या पॉंट सही है चार उप्सन बनाने थे होटल के तो मुझे लगए एक उप्सन यह रख देना चाहिए ठीक है रचनी जी बिलकुल यहां पर हमना जवाब हो जाएगा केवल बी-सी-ई बी-सी-ई आगे चलते है 243 पॉसन नंबर अंजो दीदी नाटक का पात्र निरज कोंसी क्लास में पढ मैंने तो इन चारो उटर में से किसी कभी नाम ने सुना रचना जी बिलकुल आशर हमरा हो जाएगा पात्चवी क्लास में परतर का में पात्र नंबर 244 बंगले के ब्राम्दे में आगे के और कुर्सिया रखी है बीच में सामने के और एक अराम कुर्सी है उसके दोनों हुए है संध्या हो रही है मनोसंकर ब्राम्दे की बाई और के गोल कमरे से निकलता है उप्रोग पंक्ति से सिंदूर के ओली नाटक के कौन से अंक का आरम होता है आपको बताना है पर्थम अंका दोसरे अंका तीसरे अंका प्रोग में से कोई ने कोसा नमबर 244 का जबाब जी जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा दूसरे अंक का आगे चलते हैं कोसा नमबर 245 मिस्री जी के नाटकों में नयतों नेक पात्र है ने गाने या कवीता पाठ की सामगरी और ने अनावस्यक द्रिस्यों का परिवर्द उनके नाटकों का पट विस्तार भी इतना नही कि उसमें वीबिन देशकाल व्यवस्ताओं और घटनाओं की वीभ्रम में भरती हो आदोनी क्योर्प्या सैली के नुकुल उनमें गिने चुने आवस्यक पात रहा और व्यापाल भी सू संगत और सू नियंत्रित है लक्षमिनाय मिस्री के नाटकों के विशमी ये कथन किसक सब्सक्राइब करते हैं जी पिल आंस्वर हमारा हो जाएगा घाम परसाथ त्रीपार्थी आगे चलता है को सब्सक्राइब का दिरिश्य सेरवानी में गुलाब लगाए एक बड़े नेता उनके साथ एक नेत्री आती है उप्रोपंक्ति से बक्री नाटा के कौन सी दिरिश त्रीफर्थम अंकर दूजरट विस्य है ऑफ्σιन पर दुट्य अंकर है चार जवाब ढग दीजिगा ऑप्सान नंबर दोसो चालिस का प्सान आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन पर दृत्य अंग का तृत्य दिविस्य का आनम होता है आगे कॉसर नमबर 247 बग्री नायटक में दूसरे अंग के पढ़ाराम में कितने वर्सों के बाद का वर्णा आपको बताना है है एक वर्स दो वर्स तीन वर्स चार वर्स यानि जब पैला अंक समाप लोता है उसके जब दूसर उंक प्रार्म होता है तो इन दो के बीच में साल का अंतर दिखाया गया वह आपको बताना है जी बिल्कुर आंसर हमारा हो जाएगा दो वर्स के बाद का जो है वर्डन है कोसर नमबर 248 एक जुलूस नाले लगाता आता है जीत गया भाई जीत गया बकरी वाला जीत गया करमवीर जिंदा बात जुलूस कंदों पर करमवीर को बैठाई मंच की परिकर्मा करता है फिर चल बिएत गर्वूस की नमबर 248 का जीत है बिल्कुर आसर हमारा हो जाएगा आक्षण तू दूत्याग को दूसरा दिरिस अनला को बादाव जाएगा आक्षणूट माबोज नाटक में किसका क्याना है कि सुकुल बाबू की मीटिंग में एक लाक आदमी जुटे गें जमना बैन लखन पांटे जी दा साब चीव बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा लखन आगे चलता है कोशन नमबर 250 जा हग दिलवाए वही रो रही है सरकार आये दिन हरताल जुलूस तोटफोर एक दिन देखोगे कि हग की हग रह जाएगे इनके पास और कोई कामधाम नहीं माबोज नाटक में समवाद किसने किस से का है जोह रावर ने दाप से का ऑपसेंट फू top में जोड़ावर से का ऑप्सण धिरी दाप साब ने सुकुल बावू से का ऑपसम पोर सुकुल बाव्व ने दा जाव से के कॉसन नमबर 250 जवाब दीजिए आज का नतीम कॉसन है 250 हमने कॉसन सौल करें बिल्कुल आंसर हो जाएगा जोड़ावर ने दास आप से पखाएं तो हम यहां पर आप सौल करते हैं यूजिसिनेर्ट हिंदी की यूनिट नों हिंदी निवन के कॉसन सोल करें चौक करते हैं आप 2 प्रस्ट कोसन हमारा मसीने बनाई तो गईती मनुस्यों का पेट भनने के लिए मजदूरों को सूक देने के लिए परन्तों वे काली-काली मसीने ही काली बनकर इस उन्हीं मनुस् से के सोभाग्या का सूर्योद्या होगा उपरोग पंग्ति कौन से निबंद से आपको बतानी है बारत वर्सों नती कैसे हो सकती है मजदूरी और प्रेम उत्रा फालगुनी के आसपास सिर्संभू के चिट्थे चार आपको जवाब देना है को सन नमबर बन का बताईएगा ज चीजे करने कर पाऊगे यदि आपने निबंद पर रख्या है तो आपका काफी अच्छे से रिवीजन हो जाएगा आप चीजे जो है करने की कोशिश करना ठीक है जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा मजदूरी और प्रेम निबंद से पहुंगती है आगे चलते कोशन नमबर दो है भायत वर्सोंटी कैसे हो सकती है निबंद के संबद में सथे कथन है पार्च पोइंट आपको बताना है क्या सही ए क्या गलत है ए दिवाली इसी एट उए कि इसी बार ने साल पर मे एक बार तो सपाई हो जाए भी आपको बताना है में से कौन सा पॊंट सही है कौन सा नहीं किस निभन्द के अनुसार भायत memang य सकते हैं निभन्द के अनुसार पर इस निभत से सिब् बिखेड सांगा कुछ परत क्यों रखका है जिसमें मैने में दो एक उपुप भास से शरीर सुध हो जाए डी पॉइंट है बलिया का मेला इसलिए लगाया जाता है ताकि दग दस पाच पाच कोस से लोग एक जंगे एक कत्र होकर आपस में नहीं मिले एक दूसरे का दुख सुप्ट नहीं जान पाए यह पॉइंट है गंगा जीन आने जाते है तो पहले पानी सीर पर चाहा कर तब पैर पर डालने का विजान क्यों है जिससे सिलिकी गर्मी तर्लूए पर चड़कर विकार ने उत्पन करें आपको बताना है इन पाच में से क्या पोइंट सही है क्या गलत है चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा कोड बनाकर जवाब दीजिए कॉसर नमबर टू कर दे आप यह जाएगा आपके सब्सक्राइब कर लिया है कि एक साल में कभ से कंभ से कर लिया ना सब अच्छों सुनना पड़ता अपने रहती तो डिवाली बिल्कू सइए इसी पाने जो है गोली क्योंकि पसंत की विक्रिया वाइस्थानिस्थान प्रगनी चलने से सुच्छने यहां पर देखो यह भायत वर्षवनती कैसे हो सकती है निवन का ही पेज हैं सारे पूइंट आपको यह मिल जाएगे इंपोटेंट है यह वाला पेज बहुत इंपोटेंट है निबंद का इसे ध्यान से एक बार पढ़ लीजेगा अगर आपने अभी तर यह निबंद नहीं पढ़ाया तो इस पेज को एक बार देख लीजेगा आप लो ठीक आगे चलते हैं कोसर नमबर थ्री आदिमों की तिजारत करना मुर्पों का काम है सोने लोए के बदले मनुस्य को बेचना मना है आजकल भाब की कलों का दान तो हजारों रुपया है परन्तु मनुस्य कोड़ी के सोसों बिखते हैं सोने और चांदी की प्राप्ति से जीव ओड़ने से समय यह ऐद रखेगा कि मजदूरी और प्रेम निबाद में जो और किसको सत पूजा पूजा बताया तो च Этот संट इंप लए कॉसे बाटिशन निबंध के इन सीर्सकर revenue में तोटल कितने Universe कborough नैका बसकी सिर्सक्तिов आपको बताना relief कोशन इजी बनाना हुआ तो पेपर में पूछ लेगे पंक्ति कौन से निबंद की है तो आप बता दो कि मजदूरी और प्रेम निबंद की कोशन को थोड़ा डिफिकल्ट बनाना हुआ तो पूछ लेगे कौन से सीर्षक की है ठीक है तो ध्यान रखेगा आप लोग जवाब दीजिएगा बताइएगा क्या हमारा जवाब होगा आज बच्चे कम क्यों है क्लास में होई जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा मजदूरी और कला हुआ है ठीक है आगे चलता है कौसर नमबर 4 सिम्मूर्थी निबंद के अनुसार की तेश की खुपसूर्थी के प्यान में अलक बली का रंग कभी काला नहीं कहेंगे फ्रांस जर्मनी यूरोप इंग्लेंड कॉसर नमबर 4 बताइएगा जबाब दीजिएगा क्या हमारा जवाब हो जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा यूरोप कॉसर नमबर 5 मजदूरी और प्रेम निबंद के सीर सब को पहले से बात के करम में लगाएए पाच यहां पर पॉइंट आपको इनको पहले से बात के करम में लगाना है चार ओप्सन है जबाब दीजिएगा ए हल चलाने वाले का जीवन बी प्रेम मजदूरी C मजदूरी और कला D मजदूर की मजदूरी E मजदूरी और फकीरी बताइए जबाब दीजिए कॉसर नमबर 5 का जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा A D B C E देख लेते हैं देखो यहां पर इंपोर्टेंट है मजदूरी और प्रेम निबन में आर्ट सीर सके कभी इनका करम पूछ लेता है कभी पूछ लेता है इन मेंसे कौन है कौन नहीं है तो यह आर्ट के आर्ट आपको विद करम से याद होने चाहिए ठीक है पहला है हमारा हल चलाने वाले का जीवन सेकिंड गड़रिये का जीवन थर मजदूर की मजदूरी फोर्थ प्रेम मजदूरी फिप्ट मजदूरी और कला 6. मजदूरी और फकीरी 7. समाज का पालन करने वाली दूद की धारा 8. पस्रिमिल सब्यता का एक नया आदर्स ठिक आगे चलते हैं कॉसर नमबर 6 परताब नायर मिस्री के संबन में सद्धे कथन है 5 पॉइंट आपको बताना है क्या सही है क्या गलत है 1. भारतेंदू मंडल के परमुक लेखक कवी और पत्रकार थे 2. 15 मार्ज 1883 को भोली के दिन अपने कई मित्रों के सहयोक से मिस्री जी ने ब्राहमन नामक मासिक पत्र निकाला 2. इनका जनाव 24 सितंबर 1869 में उत्तापरदेश के उन्नाव जिले में 25 में हुआ था डी इनकी मृतियों जुलाई सन 1864 में में हुई ए हिंदी हिंदु हिंदुस्तान उनका परसित नारा था आपको बताना है इन पाच में कि पाच में से क्या सही है क्या गलत है चार ओप्सन है जब आप दीजिएगा बताईएगा ओप्सन वन केवल आप्सन टू केवल एबी डी ओप्सन थिरी केवल एडी इए ओप्सन फॉर केवल एबी से जी पिल्कुल आंसर क्या हो जाएगा हमारा यहां पर अबी ए क्योंकि इनका जनम जो है आठाइसो चपने में हो तो मृतियों कब हुई थी और अठाइसो चुरार्मे में मजदूर्य और प्रेम निबद के हल चलाने वाले का जीवन सिर्शक की पंक्ति को पहले से बात के करम में लगाएं पाच पंक्तिया इनको पहले से बात के करम में लगाना है जवाब दीजिएगा कॉसन नमबर सैविन का क्या हमारा जवाब होगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा यहां पर A C E D B सबसे पहले आईगी एपंगती हल चलाने वाले और प्रहेट चलाने वाले प्रहेट सबसे सादो होते हैं अपने सरीर का हवन क्या करते हैं खेट उनकी हवन साला है ठीक है उसके बाद आएगी हमारी C पंगती परातेकाल परातेकाल उठकर यह अपने अलवैलों को नमस्कार करता और खेट जोतने चल देता है उसके बाद आएगी हमारी E पंगती यदि कोई इसके घर आ जाता है तो यह उसको मिर्दू वचल मीठे जल और अनसे त्रिप्त करता है उसके बाद आएगी D पंगती यदि इसको कोई धोका दे भी दे तो इसका इसे घ्यान नहीं होता क्योंकि इसकी खेती हरी भड़ी है गाए इसकी दूद देती है इस तरी इसकी आग्याकारी नहीं है मकान इसका पुर्ण्य और आनन्द का स्थान है उसके बाद है बी पॉइंट सबसे आखरीम आएगा यह परकिर्थी के जबान सादू है तो जबाब हमारा क्या हो जाएगा A C E T B ठीक है हमारे रसिक पाठक जानते है कि किसी सुंदर व्यक्ति के आखों में काज़क और गोरे गोरे गाल पर तिल कैसा भला लगता है कि कव्यों भरे की पूरी सक्ति रसिक और बर्गा सर्वस एक बार उस सोबा पर नियोच्छावर हो जाता है उप्रोग पंग्टी कौन से निबन से है को सन नंबर एट जो एक लास होड़ी आना आपके यूनिट वाइस जो आपके यहां पर एम सी कु करवारियों इसका एक यू देस्स है कि आपका एक बार रिवीजन हो जाए पूरी यूनिट का जी बिल्कुल आंसोर हमारा हो जाएगा ओप्शन वन सीम मूर्थी सीम मूर्थी निबन की यह पंग्टी है आगे चलेगे कोसन नंबर नाइल ध्यान से पड़कर जवाब दीजिएगा आजकल की कवीता में नयापन नहीं उसमें पुराने जमाने की कवीता की पुन्रा विर कंभूवग के चिटिए में जबाब दीजेस हिसे कह सबतरी है कि कुश्者 are ənी नाम ते यह हो जाएगा मजदुरी और प्रेयम निबन से वंमें क्या लगता है कि कवीता कर स्यक्राय क्या निबन से पंग्तिया नहीं । इसमें कंफ्यूज मत हो न यह मैस्दूरी और प्रे प्रांस जर्मनी अमेरिका इंग्लेंड मैं आपके पढ़ाई हुए सभी कौसन आए थे आते तो यह पढ़ाई हुए आना पर अपने मुह से क्या ही अपनी तारिफ करनी ठीक है बस आप लोग पढ़ते रो अपना डिवीजन करते रो ठीक है देखो आएगा कहा से स्लेवस में सब्सक्राइब कर लेना है फिर कोसन कही से भी आप अपनी वह वाली सोच रखो कि जितने टोपिक जहां पर आपना 100% लगा सकते हैं बिलकुल लगाऊ ठीक है कवीदा वाली उनिट इतने अच्छे से त्यारे एक भी कौसन बाहर नहीं जाएगा तो आप गलत हो ठीक है क्यो आप कभी पूरी करी नहीं सकते अब निबंद आपके ग्यारा निबंद क्या कहते हो चार से पाच वर बहुत अच्छे से पढ़ सकते और एक बार पढ़ लिया अपने पर कमांड बन गई कोसन कई से भी आओ आप कर दोगे ठीक है इसलिए मैं कहती हो कुसी उनिट ऐसी है ज इंगलाइंड का बना है ठीक है आगे जहां पर हम देख सकते हैं निबंद का ही पेज ब्रद वर्समाटी बताते हैं कि जो यह मार्किन की धोती है का की अमेरिका की बनी है जो लकलाइंड का तुम्हारा अंगा है मतला बार तेंदुजी अब भाय तवासि को जगा रहे हैं क स्पीक है शुआ यद रखना की कहा कि वनिया फ्रांस जरमनी की बनी चरवी की थी त॑ यह याद रखना कि कौन से यहां पर क्या बनी हुई है ठीक है अमेरिका मार्किन की दोती लकलाट कांगा इंगलेंड फ्रांस कंगी जर्मनी चर्वे की बत यह मुझे बहुत इंपोर्टेंट लगता है पता रीजन क्यों है क्योंकि हमें ना जब हम पेपर सोल कर रहे होते हैं बता देती हुए सब्सक्राइब यहां से कोशन बन चुक है लेकिन अभी तक यहां से कोशन नहीं बने और इस टाइप के कोशन आपकी पेपर में बन रहे हैं तो इसलिए थोड़ा इंपोर्टेंट हो जाता है ठीक है मुझे नहीं पता इस बार पूछे रहे हैं नहीं लेकिन चांस है पर निबन समाप्त भी हो जाता है इंपोर्टेंट है यह वाली भाईयों अपने देश की सबपरकार से उननती करो जिसमें तुम्हारी भलाईयों वैसे ही किताब पड़ो वैसे ही खेल खेलो वैसा बातचित करो परदेशी वस्तोर परदेशी भासा का भरोसा मत रखो अपन फकीरी का नमोल भूसन है एक ब्रह्मा ज्यानी कभीर रैदास का सुद्रो ना टोल स्टोय का त्याग जूते काटना बुरू रैदास और भगवान सिप का कूक पसों को लाठी लेकर आगना जोनों आर्ट की फकीरी और भेरे चलाना अकबर का अपने रंग मैलों में जी बिलकुल यहां पर आंसर हमारा हो जाएगा एबी डी टीक है एबी टी इसमें में एक चीज बता देती हूं हो सकता है पेपर में यह पूछी इंग में से कौन सा सची फकीरी का नमोल भूसन है एक और तरह का कोसन आपके पेपर में चल रहा है कि निबंदों कानियों ना कभीर रैदास गुरु नानक भगवान सिरी कृसन ठीक है यह एक जंगे नोट कर लेना कि इनिनका जो है नाम आया मजदूरी और प्रेम निबंद में कोसन देख लेते हैं क्या था सची फकीरी का नमोल भूसन ब्राह्मा ज्यानी कभीर रैदास का सुद्रोना बिल्कु सही पूञिक टर्विश्टोय का त्याग जूते कारतना बिल्कुस सही गुछ रैदास और भगवान सिर्व का कूः पऽ को लेकर लाठी लेकर घनाट क्यों कि गुआ को भगवान स्री कर्षन है रैदास की जंग्मिया तो क्या है कि गुरु नाकर भगवान सिर्विश्री की ज तो यहां से आपके लिए पेपर में बन रहा है मतलब काफी कंटेंट आपको मिल रहा है यह पूछा जा सकता है क्या है क्या नहीं और किन किन के नाम आई है जोनोवार कभी नाम ध्यान रखता ठीक है यह मजदूरी और फकीरी का कैसा संबंद है तो बताया गया है निबंद में की अनियोनियस रह संबंद है इंपोर्टेंट है यह याद रखेगा चाहिए तो अगर आपने मजदूरी और प्रेम दिवंद के नोट्स बनाया ना तो वहीं पर एक लाइन में इनके सारे नाम लिख ल पहले ना तो प्रेजाम से पहले पहले जब आप अपने नोट्स रिवाईज करोगे तो यह चीज़ें यह आपके रिविजन हो जाएगी ठीक है कि हागे चलते है को सबस्ते मुझे निवन में कौन कोंसी मूर्ति का उल्लेक है आपको बताना है इंपाच में से कौन कोंसी दातु की मूर्थि मृति का की मूर्थि गोबर की चान्दी की पितल की चार ओप्षन है जवाब देना है बताएक जवाब दीजिए बताएक कौन कौन से मूर्थि का उलेख किया गया है सी मूर्थि निबंदर जी बिल्कुल आंस्वर अमारा हो जाएगा केवल A B C दातों की मूर्ति मृति कोबर की मूर्ति आगे चलते हैं कोसर नमबर थर्टी जब तक धन और एस्वरे की जनमदात्री हाथ की कारईगरी की नहीं होती तब तक भारतवर्थी किया किसी भी देश या जाती की दरित्पता दूर नहीं हो सकती यदि भारत की 30 करोण नर्णारियों की उंगलियार मिलकर कारीगरी के काम करने लगे तो उनकी मजदूरी की बदोलत कुबेर का मैल उनके चर्णों में आप्याप आ गिरे खुर कॉंसे निबन से छार आपको बताना है जिस पंक्ति मंने मुझे लग रहा है कि मैं जबाब देना साध्मा आपको यह भी बता देती हूं कि आप कौन से निबन से कर्यों सकते हो जैसे यह पंगति है यह मजदूरी और प्रेम निबन की पंगति है लेकिन इसमें उन्नती भारत वर्स प्रेदेखकर आपको लग सकते हैं अगर आपने निबन नहीं पढ़ाया कि भारत वर्स नती कैसे हो सकती है निबन की पंगति है मतला इन दो निबन में इस पंगति में कन्फ्यूज हो जाओगे तो ध्यान रखेंगा है मजदूरी और प्रेम निबन की पंगति है के लिए आगे चलते हैं कोसर नंबर 40 मजदूरी और प्रेम निबन की कौन से सिर्षक में लालो और भागो नामक व्यक्ति का उल्लेख है आपको बताना है चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा लालो और भागो पेपर में ऐसे भी पूचा जा सकता है लालो और भागो नामक व्यक् करने वाली दूत की थारा में लालो और भागो नामक व्यक्ति का उल्लेख है आगे चलते हैं कौसर नंबर 50 सिर्षक की पंग्तियों को अनुसार पहले से बाद के करम में लगाए पाच पंग्तिया इनको पहले से बाद के करम में आपको लगाना है बताईएगा जवाब दी कीजिएगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा A B C D E जिस करम में लगे है उसी करम में आते हैं लेकिन पंग्तिया इंकोटेट है तो पंग्तिया हम देखेगे ठीक है पहली पंग्तिया माई लोड लरकपन में इस बूरे भंगर को बुलबुला का बड़ा चाप था गौह में कितनी सोकिन बुलबुल बाचते वह बुलबुले पकरते थे पालते तो लड़ा बी पंग्ति वेरी इंपोटेंट है एक विक्टो वह लोड़ा उन्हें काम के इसाइब रचाप लिए घुति यह तो भषब करनाउय की एक दो बार देखाने की चीज है में में मुर्याल अन्टो तो ऑल बनेगों से पाल देखे और क्या होगा लेगा आ कर उसका बडली दर्वार क्या आपके ख्यास है भुत बड़ी चीज् द्रिष्टी में बुलबुलों के सपन से बढ़कर कुछ नय था फिर बताते हैं कि लोग विक्रम को याद करते हैं उसके शिनाशन को लोग तो जो भी काम करकर गया है जनता केग्मों से याद करेंगे ना वहीं इस पर वियंगे किया गया है लोड कर जल पर ठीक है यह पंगत उपस्ट सब्दों के अनुपंपार की थे हिंदी के सादारान सब्द उनके वाक्यों में नाई अबिवेज न शकती से दिब्द सैज बागपन रहता है उपमान ढूनने में उन्हें स्रम नहीं करना पड़ता व्यंग्यापून गद्य में उनके उपमान विरोधी पक्सपो परम आश्यात पर बना देते हैं उप्रोग पंग्दी बालमुकुन गुप के विशाय में किस आलोचक्य है आपको बताना है चार जबाब दीजिएगा कोसर नमबर 16 का क्या हमारा जवाब होगा जी बिल्गुद आंसर हमारा हो जाएगा राम विलास सग्मा सुची वन को सुची दोसर सुमेलित कीजिए यहां पर यह सिर्शक है आपको बताना है कोन कब परकासित हुआ था ठीक है चार ओप्सन है जबाब दीजिएगा बताईएगा जी बिल्कुद आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्सन थर बनाम लोड करजन भारत मित्र 11 अप्रेल 1903 श्रीमान का स्वागत भारत मित्र 26 नों पर 1904 वैस्त राइका कर्दब्य भारत मित्र 17 सितम पर 1904 पीछे मत फैके भारत मित्र 17 दिसम पर 1904 आगे इसका ना पूरा डिटेल में भी आगे रखा हुआ है पूरी टेबल बनाकर आगे देख लेगा मुसे ठीक है आगे कौसर नमबर 18 मस्तूरी और प्रेम निबंद के नुसार किसका कहना है कि हमारी 10 क्रोर उंगलिया सारे काम करती है उन उंगलियों की हीके बद से मलुकदास ने गुरु नानक ने मात्मा गांधी जापानी तत्व ग्यानी जी बिल्खुल आंस्वर हमारा हो जाएगा जापानी तत्व ग्यानी ठीक है आगे चलते है कौसर नमबर 19 यह संसार का जातिया धरा में जो वस्तूर अमारे पास है उन्हीं पर अमारी गुद्धी की दोड़ती है कोप्रोग पंग्टी कौन से निबंध से आपको बतानी है सिर्मूर्थी मजदूरी और प्रेम फुत्रा फालगुनी के आसपास सिर्संभू के चिठ्थे कौसर नमबर 19 जी बलकुल आंस्वर हमारा हो जाएगा सिर्मूर्थी निबंध की पंग्तिया इंप लाइए पाच पंग्तिया आपको इनको पहले से बात की करम में लगानी है चार उप्सन है जबाब दीजिएगा पॉस्न नमबर 20 का जी बिलकुल आंस्वर हमारा हो जाएगा ए सी बी टी ए सबसे पहले आईगा ए पॉइंट मुझे तो मनुस्य के हाथ से बने हुए कामों में उनकी प्रेम में फवित्रात्म की सुगंद आती है राफेल आदि की प्सलता को दे इतनी सद्यों के बाद उनके अंत्यकरन के सारे भावों का नुभव होने लगता है किसके बाद आएगा Pposition advance की बंवह अ хороший की ब्स में लिए कि लिए मिन कि यह मारी भी पंगती जिस्टि विए कि इंप भूद कर द मैं साप करता वे टीन में टेंवे बंद कि उए तस चीज में मनुस्य के प्यारे हтор लागे है उसर में कि द्धा का मन की पंगता सुस्म रूप से मिल जाती है और उसमें मुर्दे को जिंदा करने की सक्ती आ जाती है और सबसे आखरी माएगी इपंगती मेरे गुरू ने इसी प्रेम से सयम का नाम योग राखा मेरा यही योग है आगे चलते है कौसर नमबर 21 सिर्व संभू के चिठे निमन मे निमन में से कौन-कौन से चिठे लोड कर्चन को लिखे गए आपको बताना इन पाच में से जवाब दीजे स्रीमान का स्वागत आसाकान आसिरवाद मारली सापके नाम एक दुरासा चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा खौसर नमबर 21 का जी बिलकुत आंसर हो जाएगा A A.B.E. स्रीमान का स्वागत आसाकंद एक दुरासन है खौसा नमबर 22 जवाब देना आपको दो कथन हैं बताना है क्या सरी है क्या वलात है कथन एक है भायत वर्सोनती कैसे हो सकती है निबंद के लेखक द्वारा अठायस चुरासी स्वी में बलिया के दद्री मेले के उपसर पर बरामर देशोब कार्णी सवा में भासन देने के लिए लिए लिखा था कथन दो कह रहा है इसमें लेखक ने अंधिविश्वासों और कुरूतियों को त्याकर सिक्सित होने सहयोग है वं एक तपर बल देने तता सभी छेत्रों में आत्म निर्बढ होने की प्रेरणा दी है चार ओप्सन आपको जवाब देना है कॉसन नंबर टूइंटी तूप बिल्कुल जवाब हमारा हो जाएगा ओप्सन वन कथन एक गलत है कथन तो सही है क्योंकि आज है देशोब कार्णी सवा में वासन देन के लिए लिखा था यहां पर क्या लिखा आप बड़ा माजों की गलत है आगे कॉसन नंबर टूइंटी तूइंटी थी भारत के राजाब आपके हुकुम के बंदे हैं उनको लेकर चाहे जुलूस निकाल लिए चाहे दर्वार बनाकर सलाम कराइए चाहे उन्हें विलायत बिजवाईए चाहे कलकत्य बुलवाई जो चाहे सो कीजेवे हाजिर है आपके हुकुम की तेजी तिबबत के पारों की ब्रव को पिगलाती है फारस की खारी का जल सुखाती है काबूल के पारों को नरम करती है जल इस्थल वायू आकास मंडल में सर्वत राप की विजय है है हुपरोक किंबन से हैं दिल्ली संबु के चिि यह दो निबन ऐसे क्योंकि नग्टी आपको करेगी्न क狙ेदिल्ली दर्वारकली फारस की खारी काबूल कपता यह दो यह नाम आया की अनिबनों सिन पहले के चलते मां स्भाइब संगलबodes निवान्ट संग्लित in Impery क blending किया चार सिल पसने जबाब दीजिएगा und का अंसर हो जाएगा ऑप्सन थी कठा ने पहला बिल्कुल सही है कलप लता निबन संग्रहां में संक्लित है दूसरा बिल्कुल गलत है क्योंकि क्लप लता निबन संग्रहां में कुल 20 मिश्ण है कॉसर 25 निम्लिकित में से को हों से निबन मेरे में राम का में राम का म।ुडपी रहा है और साधी बिंगात रिलाव जी पिल्कुल पांसर अमने हो जाएगा ऑप्शन वन केवल ए बी ए खामों से की जील मुकुट मेकलोड नूपुल मेक दूद का संदेश आगे चलते हैं कॉस्टन नूबर ट्वेंटिसिक्स नीचे दो कथन आपको बताना है क्या सही है क्या गलत है कथन एक सिर्व संबु सर्मय कल्पित चरित रहें कथन दो सिर्व संबु अपने को बाइस रहें के समक्स गूंगी पर्जा का एक वकील एक दुरासा मानता है चार आपको जवाब देना है जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा दोनों कथन बिल्कुल सही है ठीक है 27 हुए थे आखों की कल इसारे इधर हमारे उधर तुमारे चले थे असकों के क्या फवारे इधर हमारे उधर तुमारे को प्रोक्साइडी मजदूर्यों पेम निबन के कौन से भाग में है चार आप्सन आपको पताना है जबाब दीजिए कौसर नंबर 27 जबाद यह इंपोर्टेंट है पंग्नती इस तरह की पंग्नती आपके पेपल में पूछी जाती है बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन दो गडड़िये का जीवन पॉसर नंबर 28 यह भी श्मरन रखिये कि यदि आपके इद्धे में प्रेम है तो संसार भरके मूर्थी मान और एमूर्थी मान सब पर्दार सिम्मूर्थी है अर्था कल्यान का रूप है नहीं तो सोने और हीरे की मूर्थी तुच है उब्रोग पंग्ती कौन से निबन से है चार ओप्शन आपको बताना है कौन से निबन की पंग्तिया स्रीमूर्थी निबन की पंग्ती है आगे कौसा नमबर 29 तीन मेंडक एक के उपर एक बैठे थे उपर वाले ने कहा जोक सोप बीच वाला बोला गम सम सब के नीचे वाला फकारा गए हम पहले भी जब आले लोग हिंदुस्तान में आकर बसे थे राजा ब्रामनों की जिम्में एकान था कि देश में नाना परकार की विद्या और निती फैलावे और अब भी यह लोग चाहे तो हिंदुस्तान परति दिन क्या परतिछिन बढ़े पर इनी लोगों को निकम्य पढ बनकी है चार ओक्षन है बताईए क्यों बिल्कुल आराम से आप लोग पैचान लोगे यह पंगतिया भारतवर सोनती कैसे हो सकती है निबन से यह तो ओच्चुक है अमारे न यह पंगतिया सिर्फ संभू के चिठ्थे निबन से ठीक है यह रिपीट है कोई बाद निया आगे बढ़ते हैं को सिम मुर्दी निवन के संबद में सत्य कथन है आपको बताना है पांच पॉइंट है क्या सही है क्या गलत है अ IT दातु की मुर्दीकार्थ है कि हमारा स्वा में सीलरथार धृय मैं दी र serio्ड़र ऑन नशे के स kierकलों रिव्द्व होलती न कोथे मर्दी का न करे carbon हो दिए कि नॐस सुगन शॏह को नहीं होवाने की समर्थ नहीं हो तो पर्थ्वी और जल आधि- परताब नाय के लिए वो पताना है कहसी मूर्टी का क्या आज़त है क्या ऊपिसंँ हमारा सी समझदार की मूद मनोयोग बात आग काट चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा जी बिल्कुत आंसर हमारा हो जाएगा ओप्सन पोड ए बी सी समझदार की मूद मनोयोग बात यह तीनों जो है परतात नायम में सके में बंद है आक और कान किसके बालकृष्ण भट के निबंद है आगे चलते कोसर नमबर 33 जिन देशों में हाथ और मुपर मजदूरी की धूल नहीं पढ़ने पाती वे धराम और कला कोसर में कभी उन्नती नहीं कर सकते ठीक है आपको बताना हो प्रोक पंक्ती कौन से निबंद से है कोसर नमबर 33 जी बिल्कुल आंसर नमना हो जाएगा मजदूरी और प्रेम इसमें 39 अब आया तो यह मजदूरी और प्रेम निबंद की पंक्ती है कोसर नमबर 34 उत्राफ हालगुनी के आसपास निबंद किस निबं संग्रया में संक्लित आपको बताना है पिरिया निल कंटी रसा अखे टक विसाद योग विसाद वासुवी कोसर नमबर 34 जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा विसाद योग आगे चलते हैं कोसर नमबर 35 यदि भायत वास्यों का वस्त चलता तो आपको नया आने देते और आपका वस्त चलता तो और भी कई सब्ता पहले आया विराज सब्सक्राइब के चिट्थे निवन में किस गवर्णार जन्राइब को वियंगे करकर कहा गया लोड करजन मिन्टो पॉनवालिस लीपन पॉस्टन नमबर 35 जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा लोड करजन 36 भारतेंदो अरित्चम्र के निवन्ध है मनी करने का नाटक संगीत सार कलपना काल चक्र का चक्र चार ओप्षन आपको जवाब देना है बताएगे 36 जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्षन कोड के वाल एबी सी मनी करने का नाटक संगीत साथ काल चक्र का चक्र कलपना दोनों जो आई यह बाल के निवन्ध है ठीक है 37 किस्मत पर उस मुसाफिरे खस्ता के रोई है जो ठक गया हो वैट के मंजिल के सामने को प्रोक्साइडी कौन से निवन से आपको बताने है चार ओप्षन है जवाब दीजिएगा बताएगा कौसा नमबर 37 का जवाब जी बिल्कुल तांसर में हो जाएगा सिवसंभू के चिठे आगे आगे कौसर नमबर 38 भायत वर्सोनती कैसे हो सकते हैं निवन्ध में निवन्ध में से कौन-कौन से नाम का जिक्र हुआ है रोबर साहब अक्वर बाबर लोड करजड अवुल फजड इन पाच्वर साहब को बताना है कि इनकी नाम का जिक्र हुआ है निवन्ध में जी बिल्कुल आंसर हमारे हो जाएगा ए बी ए रोबर साहब अक्वर और अबुन फजड आगे कौसर नमबर 39 जब तक जीवन के अरण्य में पादरी मोल्वी पंडित और साधुन सन्यासी हल कुदाल और खुर्पा लेकर मजदूरी ने करेगे तब तक उनका अलस से जाने का नए तब तक उनका मन और उनकी बुद्धी अनन्त काल बीत जाने तक मलिन मानसिक जुआ खेलती ही रहेगी उनका चिंतन बासी, उनका ध्यान बासी, उनकी फुस्तके बासी, उनका लेक बासी, उनका विश्वास बासी, उनका खुदा भी बासी हो गया पुप्रॉक पंटी मजदूर यो पेम निबन की कौन से भाग में है चार ओप्सन आपको बताना है बताईएगा जबाब दीजिएगा कॉसर नमबर ठर्टी नाइन का जी बिल्कुब अमारा हो जाएगा वजदूरी और फकीरी कोसर नमबर 40 दिल्ली दर्बार दर्फटल्पन निवन के अनुसार निवनि पंक्ति को पहले से बाद की करम में लगाईए 5 पंटि आपको पहले से बाद की करम में लगानी भाग में चार ओंप्सन है, जब आप दीजिएगा मदाईएगे जी बिल्कुल है पर हमारा आस्वर हो जाएगा A, C, B, D सबसे पहले आएगी यह पंक्ती सन 858 इश्वी को एक नौमपर को स्रीमती मारानी के और से एक इस्तियार जारी हुआ था, जिसमें हिंदुस्तान के रईसों और परजा को स्रीमती की किर्पा का विश्वास कराया गया था, जिसको उस दिन से आज तक वे लोग राज संबन्दी बातों में वरानमौल पर्मान समझते हैं उसके बाद आएगी सी पंग्ती हमारी पर्थिवी उपर सिरीमती मारानी के अधिकाल में जितने देश हैं जिनका विश्थार धुबोल के साथ में भाग से कम नहीं है और जिसमें 30 क्रोर आदमी बस्ते हैं उसके बाद आएगी हमारी बी पंग्ती सब जंगे और सदा इंग्लिस्ता तान के बास्ताओं की सेवं में परवीनों परिकर्मी सेवक रहते आएं ठीक है उसके बाद आएगी हमारी डी पंग्ती सरकार के सब्वाब के कान हरा आदमी बिना किसी रोक टॉक के अपने धर्म के नियमों और डीटी को प्राद सकता है इंपोटेंट पंग्ती है ठीक है उसके बाद आएगी यह पंग्ती सबसे आक्री में कीर्टी की कीर्टी के दौर सब के लिए नहीं खुले है प्रंतु बलाई करने का अफसर सब किसी को जो उसकी खोज रखता हो मिल सकता है आगे चलेगे एक औस सटमा पॉर्टीवन प्रा पंग्ती कौन से निवन से आपको बतानी है पॉसर नमबर फोर्टीवन जी बिलकुत आंसर हो जाएगा नाथून क्यों बढ़ते हैं आगे एक औसर नमबर फोर्टीटू आजकल ऐसी राजनीती के कारण जिससे सब जाती और सब धर्म के लोगों की समान रख्सा होती है सिरीमार्थी की हर एक परजा अपना समय निर्विग ने सुक से काट सकती था सरकार के संबाव की कारण हर आद्री बिना किसी रोक टोक के अपने ध्रहम के नियमों और रीतों को बढ़त सकता है प्रोक पंक्ती कौन से निबंदकी है चार आपको बताना है कौन से निबंदकी पंक्ती है जी पिल्पूर आंसर अमारा हो जाएगा दिल्ली दर्बार दर्पण आगे चलते है कौसर नमबर 43 निमलिखित में अध्यापक पौन सिंग का कौन सा निबंद अधूरा है पवित्रता मस्तूरी और प्रेर सच्ची वीरता आचरंग की सब्यता कर्मियादार खौसर नमबर 43 जी बिल्कुल आंसर अमरे हो जाएगा पवित्रता निबंद की पहुंदी है तो वह सोरी पवित्रता निबंद जो है अधूरा निबंद अध्यापक्नून सिंग जी का कौसर नमबर 44 दिल्ली दर्बार दर्पण और निबंद के संवन में सत्यकतन है ए दिल्ली दर्बार दर्पन करसन नमगे बर्न का रहतार नकिन प्रहेज़ां नाकि से जनड़ा खास आपको लिए देता Papus स्थान की राज राज्यसोरी की पद्वी लेने का यादगार रहेगा इस पंक्ति से निवनकारम होता है इस दिल्ली दर्भाई अठाइसो सतंतर इस्वी के समय वाइसराय लोड करजन थे चारों आपको जवाब देना है क्या जवाब होगा जी बिल्गू आंसर हो जाएगा A B C A B C दी गलत है क्योंकि इस पंक्ति से निवनकारम नहीं होता है ठीक है और दिल्ली दर्भाई अठाइसों सतंतर इस्वी के समय बाइस रहे कौन थे लोड लीटन थे पीछे क्या लिका हो था लोड करजन जोकी गलत है आध्याबा पूर्ण सिंह के निवनकों पहले से बात की करण में लगा यह 5 निवनक पहले से बात की करण में लगाना है विद्धा मजदूरी और प्रें सज्जी वीर्दा अच्छन के सब्यत कर्यादा चार आप्सन है जवाब दीजी गा जी पिल्कुल आंसोर हमारे हो जाएगा C E A T B देख लेते हैं आप पर चैनी बंदा त्यापक पूंशिंग जी के सबसे पहले आएगा सज्जी वीर्था ठीक है उसके बाद आएगा कर्ण्यादान उसके बाद पवित्रता फिर आएगा अच्रंग की सब्यता मजदूरी और प भी याद रखें आगे 46 भरोसा है कि सूब अफसर का यखल होगा कि हमारे और हमारी परजा के बीच इसने और द्रिक होगा और सब छोटे बड़े को इस बात का निश्य हो जाएगा कि हमारे राज में उन लोगों को सब्तंत्रदार धर्म और न्याय प्राप्त हैं और हमारे राज का भी प्रय और इच्छा सदा यही है कि उनके सुक्की वृति स्वभागय के अधिक्ता और कल्यान के उन्नती होती रहे हो प्रोक पंग्ति कौन से निबन के आपको बताना है स्रीमूर्थी मजदूरी और प्रेम दिल्ली दर्बार दर्पन सिर्व संभू की चिठ्ठ चीठ बिल्पुट आर्स्वरा हमारा हो जाएगा तिल्ली दर्बार दर्पनिपन के पहुंगती है आगे है कौसर नमबर 47 निम लिखित मेंसे कौन से निबन कल्पनता निबन संग्रया में संकलित है स्रीष के फूल पुटज नाकुन क्यों बरते है संस्कृतियों का संग्रम देवदारों चार ओप्सन आपको जबाब देना है बताईएगा स्रीष के फूल नाकुन क्यों बढ़ते हैं संस्कृतियों का संग्रम देख लेते हैं कल्पलता निबन संग्रया में कुल 20 निबन रहें उनके नाम यहां पर है रहाए अब आप सोचोगे हम यह क्यों पर रह रहे है क्योंकि कि प्लता निबन संग्रया का एक निबन नाकुन चाहिए जससा में हम लगें कुल कितने बंदोर याधोने चाहिए जब कारणय से इस तरह बन जाइड सी बात है य। है कंड भॉत eigenlijk में निबन से सब्सक्राइब शिरी परणस भिए different ई गस्ती तो हमारे पाठ्थे वोरा अगह disrespect थे क्वहित को बनार मत्य lite माकाल का कंट मिरित्या मात्म के मापरियान के बाद ठाकुर जी की बटोर संस्कृतियों का संगम समालोचक की डाप मैलाओं की लिखी कहनिया केतु दर्सन ब्रामान का विश्तार बैद चल गया साइतिक संस्थाय क्या पर सकती है हम क्या करें धर्मस्य तत्वन नहीं तम स्याओं का सबसे बराहल साइतिय का नया कदम 20 आधिकाल के अंतर प्रांतिय साइतिय का एतियासिक में यहां पर यह निबंद जो संगय कल्पला था उसका इंट्यास है यहां पर यह खिल्गर नहीं दिख रहे थे तो मैं निदर यह टाइप करकर रख दिया एसी निप्तिक आगे चलते एक उसन नमबर 48 सिम्मूर्थी निबंद के नुसा सिम्मूर्थी के एक गनित नाम है जिन में से परमुख है प्रेमेश्वर बरतेश्पर मंगलेश्वर सोमेश्वर बुदेश्वर चार ओप्सन है जबाब दीजेगा प्रेमेश्वर बरतेश्वर मंगलेश्वर आगे चलते एक उसन नमबर 49 सिम्मूर्थी निबंद के अनुसार किसने का है वे नियायत सच है कि जैसे कही अंदों के आगे हाथी हाती आवी पर कोई उसका नाम बता दी तो सब उसे टटोले कि कवीर, गांधी, रैदास, मलुगदास जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा मात्मा कवीर कोईसर नमबर 50 आजारी परसाद दुएदी के निबंद को पहले से बाद की गरह में लगाईए विचार परवार, विचार और वितरक, असोक्य फूल, आलोक पर फुटज जी बिल्कुल, आंसर हो जाएगा C, B, A, E, D असोक्य फूल, विचार और विदर्ग, विचार परवा, उटज और आलोक परवार, आगे एक उसर नमबर 51, वे एक सच्चे समाज सुधारक और मध्यमर्गे दिष्टि कॉन रखने वाले व्यक्ति थे, नवींता क्या अंधी में, नया तो वे उड़ सकते थे, नया प्राचींता के स्थूप में दवे पड़े रह सकते थे, नया वे किर्ष्टान उना पसंद करते थे, नया पोंगा पंथी पंडित, पप्रोक पंग्ति भारतेंदू अईचंदर के विश्टा में 21 सालों चक्की है, बच्चन सिंग, रामविलासर्मा, रामचंद सुखल, रामचंदर तिवारी, पॉसन नमबर 50 वर्ड, जी बिलकुट, आंसर हमारे हो जाएगा रामचंदर तिवार, आगे चलते हैं, कॉसन नमबर 52, भारते भासाओं में प्राया ही अंग्रेजी के इंडिपेंटेंस, सब्द का समानार्थ तक सब्द नहीं विविर्थ होता, 15 अगस्त को जब अंग्रेजी भासा के पत्र, इंडिपेंडेंडेंस की गोशना कर रहे थे, इंडिपेंडेंस का अर्थ हैं अंधीनता या किसी की अधीनता का अबाग, पर स्वाधीनता का अर्थ हैं अपने ही अधीन रहना, अंग्रेजी में कहना हो तो सब्द कह सकते हैं, प्रोक पंग्दी कौन तो निबंस हैं, आपको बताना है, कॉसन नमबर 52 का आपको जवाब देना है बताईएगा क्या जवाब हमारा हो जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा नाखुन क्यों बढ़ते हैं निवन से पंक्ति आगे चलते हैं कॉसन नमबर 53 कवीदा में उनका संस्कार है गद्य में विचार उप्रोक पंक्ति भारतें दोरी चन्र के विसमित की सालों चक्की है बच्चन सिंग राम विलासर्मा रामचन सुक्ल राम सब्रूप चतुरवेदी स्वसन नमबर 53 जी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा राम सब्रूप चतुरवेदी आगे चलते हैं कोसर नमबर 54 सूची बन पर सूची दो से सुमेलित कीजिए एक तरप है निबंद का दूसरी तरह कोनके निबंद आपको मैच करना है कौन से राइटर का कौन सा निबंद है बार्टेन दो रिचंद्रे पर्ताब नयाम में स्ट अध्यापत पुन सिंग हजारी परसाद वेदी कुबेर नाथ राइट शूची दो में निबंद लिके हुए तद्या सर्वस्थ नैनो की कंगा गुरु नानक देव काम धेनु आप बताएए चार ओप्सन है जबाब दी जी कोशन नंबर 54 जी बिल्कुर आंसों अमारे हो जाएगा ओप्सन 3 भार्टेन दो रिचंद्र तद्या सर्वस्थ परताब नयाम में स्रिखाप अध्यापक कुन सिंग नैनो की गंगा हजारी परसाद वेदी गुरु नानक देव कुबेर नात राइक काम धेनु आगे चल लेखक ने किससे पूछा था लेखक के छोटे लड़के ने लेखक के पिता ने छोटी लड़की ने लेखक की मानिश लेखक से परस कि नाकुन क्यों बड़ते हैं किसने पूछा था फैसर नंबर 55 जी बिल्कुल आसर अपाया हो जाएगा लेखक की छोटी लड़की ने पूछ आगे कोसर नमबर 56 हमारी परंपरा महिमा में उत्रादिकार विपुल और संसकार उच्वल है हमारे अंजान में भी ये बाते हमें एक खार दिसा में सोचने की प्रेणना देती है यह जरूर है कि परिस्थितिया बदल गई है उपकरण नए हो गई है और उल्जनों की मात्रा भी बहुत बढ़ गई है पर मूर समस्या बहुत अधिक नहीं बदली है भारते चित जो आज भी अंधीनता के रूप में ने सोचकर स्वाधीनता के रूप में सोचता है वे हमारे दिरिकाली संस्कारों का फल है वे सवके बंदल को आसान इसे नहीं छोड़ सकता अपने आप पर अपने आपके द्वारा लगाया हुआ बंदल हमारी संस्कृति की बड़ी बारी विसेशता है यह नहीं सकता है यहां से यहां तक की पंग्टी देकर पुछले कौन से निबं की पंग्टी आगे को सब्सक्राइब दिल्ली दर्बार दर्पन निबंद करूंसा किलात के खागों कौन कौन सी वस्ते तोफे में मिलीती एक हाती जराओ गयाने कार्चोबी कपड़े एक रेश मी जंडा सोने का तमगा इन पाजवर से बताने क्या क्या मिला था चार ओप् जी बिल्खुर आंसर बढ़ा हो जाएगा एक हाती जराओ गयाने कार्चोबी कपड़े देख सकते हैं किलास के खागों को जो है जंडा नहीं मिला उन्हें मिला एक हाती जिस पर चार हजार की लागत का उदा था तेकंड में बार लेप्टोग चार्जिन पर लगा जेती हूँ जो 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 कि यहां पर हम पढ़ रहे थे क्या क्या मिला है कि लाग के खाओ को तो टोटल जो है कि पच्छेश हजार की चीज़े कोफे में मिली है ठीक माफी बीच में इसके लिए ठीक मुझे यादने दा कि लाइट ने आई हुए तो मैंने लाइट वाले में लगाया हुए तप लग तो लैप्रोप चार्ज नहीं हो रहा थी ठीक है चलो तो आप यहां पर जो है चलते हैं हमारा तो यहां पर आंसूर क्या हो जाएगा आंसूर अमने देख लिया था ओप्शन ए बी-सी ठीक आगे चलते हैं को सब पुराने अच्छे नहीं होते और सब नहीं खराब नहीं होते हैं ऐसा किस ने कहा पतंजली ने कालिदास ने वास्यान ने कभीर ने आपको बताना है जवाब देना है पताईए जवाब दीजिए कॉसर नंबर 59 का क्या हमारा जवाब रोगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा कालिदास आगे चलते हैं कॉसर नंबर 60 सिर्फ संब्यों के चिट्थे निवन में से कौन कौन से चिट्थे लोड मिंटो के नाम नहीं लिखे गए नहीं पर फोकस कीजिएगा नहीं पूछा है पीचे मत फैकि आसा कांत आसिवाद ल जायदे काल्य कॉसर नंबर 60 सिर्फ नहीं जाने काई जायद बिल्कुल चिट्थे नहीं लिकेते हैं एव ए यानि यह दोनों जो नुद्ण नाम लिखे गए लोड मिंटो का तो नाम से पता चल रहा है याद रहा है आशिवाद भी लोड मिंटो के नाम लिखा गया था जो तो नहीं लिखे गए वे कौन-कौन से पीछे मत फैकि आसा कंत वैसराय का कर्तब देख सकते हो आप यहां पर मैं कहा रहे थी ना आगे टेबल रखी हुए पूरी आठ चिट्थे तो लिखे गए थे लोड करजर के ना कौन-कौन से लोड करजर स्रीमान का स्वागत वैसराय क करतब पीछे मत फैकिए आसा कंत एक दुरासा विदाई संभासन बंग बिच्छे ठीक है उसके बाद लोड मिंटों का स्वागत और आसिरवाद यह दोनों लिखे गए लोड मिंटों को मारली साब के नाम से बात सची मिश्टर मारली के नाम साइश्ता खा का खत एक और दो फूलर साब के नाम और सर सेयद आमद का खत अलिगर कोलिज के छात्रों को लिखा ठीक है अगर आपको यह जानकारी नहीं है तो इसका स्कीन सोट ले ले लेना और अपने नोट्स में एड कर लेना इसको आगे कॉसर नंबर सिष्टी वन सूची वन सूची दो से मिलान कीज जादियों दोसी प्रमपर की खोज चिंतमनी भाग वन चार ओप्सन ने जवाब दीजिएगा पॉसर नंबर सिष्टी वन सूची वन सूची बताईए बही जवाब दीजिए जी बिलकुल आंसर अमारा हो जाएगा ओप्सन फोब कवीता क्या है चिंतमनी बाग वन सूची संस्कृति और सोंदर या दोसी प्रमपरा की कोई फुत्रा फालूमी के आसपास विसा दियो आगे चलता है कौसर नंबर सिष्टी टो निमलेखित में से कौन से निबन उठ जाग मुसा कि निबन संग्रया में संक्लित है सबाल जीवन का गौव पर बनाम गौव में तत्यक जी बल्दू आंसर हमारा हो जाएगा एबी सी सबाल जीवन का गौव पर बनाम गौव में तत्यकी में तीनों जो है उठ जाग मुसाफित निबन संग्रया में संक्लित है देख लेते उठ जाग मुसाफित निबन संग्रया में टोटल दस निबन है मेरी दिन चरिया कुछ आयाम नमोविर सेब्या उठ जाग मुसाफित केना गिरिस्म बहार तत्यकीम तीन डंडिया चोड़ से उब्रा समय और सवाल चिंता बरत के उजड़ते गौव की गौव पर बनाम गौव में सवाल जीवन का आगे कोसर नमबर तरह सकते देश और जाती की विशुद संस्कृति केवल बात की बात है सब कुछ में मिलावट है सब कुछ है विशुद है अपको बताना है नामवर सिंग अग्या रामदारी सिंग दिंकर हजारी परसाथ दुए दिए बताइए जवाब दीजिए जी विल्कुल पांसर हमारा हो जाएगा हजारी परसाथ दुए दिए असोग के फूर कोसर नमबर रहां पर सिष्टिफ होड़ है नीचे दो कथन है बताना है क्या सही है क्या गलत कथन एक विवे कि राइद ग्रामिन चेतना के कवी है कथन दो उठ जाग मुसापिर निवन में को में सहरी संस्कृति के अनुचित चेप को लेकर व्यत्थित होना और गौव के आर्टिक विकास पर सामाजी को और संस्कृतिक मुल्य का विकर्टन होना आधी चिंताओं को व्यक्त किया गया है चार आप्सन आपको बताना है क्या सही होगा क्या गलत बताइए आगे चलते है कॉसर नमबर पैसट और सच का जाए तो आर्य संस्कृति सुधिता के अंकार पर चोड़ करने के लिए नहीं परकर्ति वर्णन के लिए नहीं यह निवन दुवेदी के सुधिपुस्प्रेव का परमान नहीं बलकि संस्कृति दिष्टि का नूठा दस्तवे चार आपको बताना है किसकी पंगती है नामबर संग भग गर रामधाय सिंग देंगकर अजारी परसाइट दूए जी बिलकुल यह नामबर सिंग की पुइंट यह सो के फूल दे कर यह सोजना जारी परसाइट दूए दिकिए कि आगे कॉसन नंबर 66 तो हमारी संस्कृति कितनी समत्र है कि आदर प्यार और दुलार सई जीवन दातरी हमारी माताओं की विश्ट्रित सुची है गंगा गीता काहित्री और धरती सई अनेक देवी देवताओं की अधिक पवित्र संग्याई माता सब्ज से जुड़ती है आपको बताना प्रोक पंक जी बिलुकुल आंस्वर हमारा हो जाएगा उठ्जाग मुसाफी है आगे चलते हैं संस्कृति और सौंदेर निबन के संब्ड में सत्यकत्र है संस्कृति और संद्र निबन के बारे में आपको बताना है क्या सही है क्या गलत ए है यह दूसरी परपरा की खोज निबन संग् दिश्टी कोन की व्यापकता और प्रासंग क्या है ठीक है कि दी पंक्ति है कि इस पंक्ति से निबन की सुरुवात होती है आपको बताना और दूसरी प्रमपरा की खोई निबन संग्रया का प्रिकाशन वर्स 1984 है चार आपको जबाब देना है बताईएगा कि जी बिल्कुल दूसर हो जाएगा ऑप्शन कोड केवल ए बी सी डी टलात है क्योंकि इस पंक्ति से निबन का प्रहरम नहीं होता है और दूसरी प्रमपरा की खोई निबन संग्रया का प्रिकाशित होता है 1982 है आगे चलते हैं नीचे दो कथन दिये गए कथन एक कुबेणात रहे एक ललितनी बनकार है कथन दो कह रहा है कि जो सर्जक है जो सर्ष्टी करता है वैं इससे ही चिरियूगा होगा प्राजिन वोकालिन कार्थ जरजर या पुरा नहीं होता है जो सर्जक है पिता है प्रोफिट है नई लीक का जनक है पढ़ जाता है वे रूप मादव या रोमेंटिक काम किसोर बने ही नहीं हो परन्तु वे दाथ चरा बाल जरा गलीतम पलीतम मुंडम कैसे हो सकता है उसे तो अनुभवी पूंगव तीसोतर युवा के जी बिल्कुल आंसर हो जाएगा दोनों का थनमाने बिल्कुल सही है कौसर नमबर 69 पुत्रा फालगुनी के आसपास निबंद के नुसार किस ने कहा था मैं 40 वर्स जी चुका 40 वर्स ही तो असली जीवन काल है तुम जानते हो कि 40 में माने चरम भुरापा दरसल 40 से ज़्यादा जीना है सब्यता है असली इंता है या ने तिकता है भला 40 से आगे कौन जीता है मुर्क लोग और वेर्ट लोग आपको बताना है क्या सही होगा दोस्ति विसकी लेनिल सेक्स्पियर निरेंदनात राये बताईएगा जब आप दीजिएगा जी बिल्कुल आंस्वर हमारे हो जाएगा ऑप्शन वन दोस्ति विसकी है आगे चलते हैं कौसर नमबर सेवेंटी सुची वन को सुची दो से सुमेलित करना है सुची वन में हमारी पंक्ति ए पंक्तिय सिन्रों की मांद में आया है आज सियाग बिर्टूवत भारत नाच बेगियव जावग सी बीती विवाबरी जागरी डी जवानी संचोतिय बुरापत दान देता है सुची दो मैं भारतें दू दिनकर परसाद निराला चार ओप्सन है जवाब दीजेगा पॉसन नमबर सेवेंटी का जी बिल्गुर आंसर हमारा हो जाएगा ओप्सन फोर सुनो की मांद में आया है आज सियाग निराला डूबत भारत नात बेगी अभजावो भारतेंदू बीती विभाबरी जागरी परसाद जवानी संचोतिय बुरापत दान देता है तिनकर कॉसन नमबर सेवेंटीवन असोग के फूल के वले एक फूल की कहानी नहीं भारते संस्कृति का एक अध्याय है और इस अध्याय का अनंग लेक पढ़ने वाले हिंदी में पहले व्यक्तिया अजारी परसाद दुएदी वेरी वेरी इंपोर्टेन पंग्तिया आपको बतान जीवन पर आधारी जोया निवन तो आपको यह निवन पढ़तो है बहुत ध्यान रखना होगा कि कौन सी पंग्ति किसके बारे में कही जा रही है ठीक है क्योंकि इस निवन में संस्कृति और संदर्य में हजारी जी के काफी निवन का जिक्र है है कि कि बिलकुल आंसूर आपको जाएगा किस निवन की पंग्तिय यहां संस्कृति और संदर्य निवन अगे चलते हैा कौसन नंबर 72 उत्रस वाल गूब निकर आसपास करफक करम में लणानी है पाच्पंग्तियا इनको पहले से बाद करम में लगाईहे चार őपण involved आप आप लोग फारिकर्ट पूतरा फाल गुने के असपास यह भी काफी अच्छा निबंद है जी बलब आंसोर हमारे हो जाएगा A B C D जिस करम में लगिए उसी करम में निबंद में आती है आगे है कौसन नंबर 73 कवीधा क्या है निबंद के अनुसार अनुबूती योग के अभ्यास से आत्म को मुक्त अस्था प्राप्त होती है मनोविकारों का परिस्पकार होता है हिर्द्याने के भाबातमक होता है जगत में नाना गत्या संचरित होती है मनुस्य की वानी सब्दविदान करती है कौसन नंबर 73 जवाब दीजिएगा क्या हमारा जवाब को जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्सन टू मनोविकारों का परिस्पकार होता है आगे कौसन नंबर 74 संस्किर्थी सोंदर्य बोद के विक्सित होने की मोलिक चेश्टा है कव्रोंग पंक्ति किस आलोज़क्ति की आपको बताना है नाम बरस्थी आगे यह संस्किर्थी और संद्र निवन पर देखने को मिलें आगे कौसन नंबर 75 कवीता क्या है निवन के नुसार कुछ भावो के विशें एमुर्थ होने लगे है ऐसे भावों को गोद दर्सन में क्या कहा जाता है ए मुर्त रूप, ए रूपराग, रूपराग, मुर्त रूप कौसर नमबर 75 बताईएगा जबाग दीजेगा क्या हमारा जबाग होगा जी बिल्कुल, आंसर हमारा हो जाएगा अरूपराग आगे चलते हैं कोसर नमबर 76 भले ही ये विकार जलो, भले ही इसमें स्रेप्रे, गती, मुक्ती, कुछ भी नहाओ प्रंतु इसमें जीनता और जरजरता नहीं, ये जरा और विर्जित्व का परती नहीं उत्राग फालगुनी के आसपास निबनकी उप्रोग पंग्ति में कौन सी नक्सत्र के विशा में कहा गया है आपको बताना है मगा पूर्वा फालगुनी, उत्राग फालगुनी उप्रोग्ति में से कोई नहीं बताईएगा जवाब दीजेगा जी बिल्कुल यह आगए आ, पूरु फालुली रखसत्र के बारे में है, ओसन नंबर 77 जीवन का समगर विकासी सो मदर्य यह सोंदर्य वस्टितर एक सिर्जन व्यपार रहे है इस सिर्जन की चंता मनुस्य में इंसर नहीं यह व्ये शोंदर्य शिर्जन की चंता के रामदारी सिंग दिंकर हजारी परसाथ दुए दिए कोस्टन नमबर 77 बताईएगा जबाब तीछे कर जी बिल्कुर पांस्वर हमारा हो जाएगा ऑप्शन वन नामबर सेंग आगे चलते हैं कोस्टन नमबर 78 सभी लोग अपनी लडाई अपने अलग-अलग हत्यारों से लड सब्सक्रात पांस वर्णbane विवेक राय कोірनात राये, बिद्यानीवास में सब वुमकस घ्राई तक बनाई क्नी débutक्तरण कि संग्सक्रात यह वाली पध्पर पेपर मीं हुचें वूमकस यह हैं पेज दुए tutkit मैंने आपको जब इन इवन पढ़ाया था तो कंप्लीट पढ़ाई दिप्टी क्या आगे कॉसर नंबर 79 सेक्सपीर इस ओडियांस किसकी पुस्ता क्या है दोस्ति विसकी लेनिन सेक्सपीर निरेंदनाथ राए कॉसर नंबर 79 जबाब दीजिए जी बिल्कुल आंसवर हमारा हो जएगा निरेंदना तराय आगे एक खौसर नंबर 80 काववे की पड़ताल में तो दिनकर्द सुध काववे की खोज में लगे थे लेकिंश्च्र संस्कृति की खोजम उनका अगर है नेगिंश्च्च्र संस्कृत हुए हुजागर करने का प्र पुप्रोक पंग्ति कौन से निबंद से आपको बताने है संस्कृति और सौंदर यह पासोग के फूल विचार पड़वा इसमर्ति लेखा बताएगा कॉसर नमबर 80 का जवाब दीजिए जी पिल्कुल आश्र मारा हो जाएगा यहां पर इसमर्ति लेखा से है किसका निबंद यह अग्या का है इस यह निबंद कभी का पर है संस्कृति और सौंदर निबंद यह नामपर सिंग जी का उसी में उल्ले के इस पंग्ति का ठीक है आगे एक उसर नमबर 81 निवलिकित में से कौन से निबंद चिंतमनी भागवन निबंद संग्रिया में संकलित है काव्य में लोकमंगल की साधनावस्ता काव्य में रहस्रवाद तुल्सी का बक्तिमार काव्य में विवेजनवाद महनस की दर्म उमी चाल उप्सन है जवाब देना है को सन नमबर 81 का जी बरकुल पांस्वाद हमारा हो जाएगा ऑप्सन तिरी केवल एसी इए काव्य में लोकमंगल की साधनावस्ता तुल्सी का भक्तिमार की मानस की धरम भूमिंग देख लेते हैं चिंतमनी भागवन में पुर्ष सत्रे निबंद संक्लित हैं देखते हैं में सत्रे पुत्सास रद्धबक्ति करूना लज्जर कलान सुकल जी के तो वैसे हमें सभी निबंद याद करने होते हैं लोब और प्रीति घिर्णा इर्ष्या भै क्रोज कवीता क्या है आपके पाठ्टे करम भाटें दोरेट जंग तुल्सी का भक्तिमार्ग मानस की धरम भूमिंग सब्सक्राइब में लोगमंगल की साधनावस्ता साधान निकान और व्यक्ति वैचित्रवाद रसात्म बोज के वीवित प्रूँ आगे कोसर नमबर एटी टू कि यह वाला तो हो चुगा हमारा कोसर नमबर एटी थी मेरे राम का मुकुट भीग रहा है निबंद की निम्द पंक्ति इनको पहले से बाद के करम में लगाना है जबाब दीजिएगा चार उप्सन आपके सामने करें बताईएगा जबाब दीजिएगा अचीज बिलकुल आंस्वर हो जाएगा A B D C सबसे पहले आएगी एपंक्ति महिनों से मन बेहत बेहत उदास है उसके बाद आएग राम का निर्वासन वस्तुत है सीता का कैसा निर्वासन है दोहरा निर्वासन है राम तो रोटकर राजे होते हैं पर रानी होती ही सीता राजा राम द्वारा वन में निर्वासित कर दी जाती है इंपोटेंट पंक्ति है उसके बाद आएगी डी पंक्ति ये भी बड़ी इ जो एक एरूप धबनी में कोसल्या है उसकी सर्ष्टी के संकट में उसके सतत उतकर्स के लिए आकुल उस कोसल्या की और उस मानुए संभीदना की औरी कली रहा है घास के लीचे दबीरू और सबसे आखरीम आएगी हमारी इपंग भी उस रापर तुनसी और उनके मानस के नाम किस और नाम मुरे होगे वारिज से बचने के लिए किस और किस और बता दो सखी ठीक है मेरे नाम का मुखुट भीग रहा है कि इनको नोट कर ले ना मतलब याद रखना कि इस निबंद की पंग्ती है ठीक है आपके लिए खाफी मैधकुन होने वाली है आगे चलते हैं कोसल नमबर 84 काव्य के लिए नेक इस्थलों पर हमें भावों के विश्यों के मूल और आदिम रूपों तक जाना होगा जो मूर्थ और गोचर होगे जब तक भावों से सीधा और पुराना लगाव रखने वाले मूर्थ और गोचर रूप नहीं मिलेगे तब तक काव्य का वास कवीता क्यार निबन के किस खंड से ली गई आपको बताना है इन 4 में से कौन से खंड में ये कवीता ये पंक्तिया निबन कौन सा कवीता क्यार बताईएगा पॉस्टर नमबर 84 का जवाब दीजिएगा जी बिलकुँ आंसर हमारा हो जाएगा सब्यता के आवरन और खंड आगे चलते हैं कौसर नमबर 85 पॉस्टर निबन के नुसार सब्तंतुरता संग्राम के दिनों में लोग एक गाया करते थे वे गीत था चारों आपसा नहीं जाएगा सब्सक्राइब करते हैं दिवानों की क्यास्ति है आज यहां कर मार्च चले को सब्सक्राइब को परिभासित करते हुए किसने का यह जो संपत्ति प्रिश्रम से नहीं अर्जित की जाती और जिसके संरक्षन के लिए मनुस्य का रख पसीने में नहीं बदलता सब्सक्राइब को परिश्रे देती है सात्विक सोंदर्य महां है जा चोटी का फसीना एडी तक आता है और नित्य समस्त विकारों को दोता रहता है नामबर सिंग अग्या रामदारी सिंग देंकर हजारी परसाथ दुए दी कोस्टन नमबर 86 जवाब दीजी क्या हमारा जबाब होगा बताइए जवाब दीजी जी बिल्कुर आंस्वर हमारा हो जाएगा और हजारी परसाथ दुए तिए आगे कोस्टन नमबर 87 निमलिकित में से कौन से निवन दूसरी परंपरा की खोज निवन संग्रह में संक्लित है आपको बताना है इन पाच में से कौन कौन से निभन दूसरी प्रप्रा की खोज निभन संग्रहां में संकलित है एस्विकार का एसास भारते साइत्ते की प्रांधारा और लोग दरम जी वेम सर्द्य सत्म व्योंके सास्त्यूफ हजारी प्रसाद्वेदी दिमाग खाली है चार ओप्सन है जवाब देना है बताइए जवाब की जी खोशन नमबर 87 जी बिल्कुल आलसर हमारा हो जाएगा ऑप्सन टू केवल एवी टी एस्विकार का एसास भारते साइत्ते की प्रांधार और लोग दरम और व्योंके सास्त्यूफ हजारी प्रसाद्वेदी देख लेते हैं दूसरी प्रंपरा की खोज निबन संग्रहां में आठ निबन दे निबन से पहला निबन दूसरी प्रंपरा की खोज दूसर निबन समाज में जी अच्छू थर एस्विकार का सास फिर प्रेमा को मर्थुमार भारते साइत्ते की प्रांधार और लोग दरम संस्किर्ति और संदर यह आपके पठ्टे क्रम करने बन दरम खलू किर्थी व्यों आगे सब्सक्रम का मुखूट भीग रहा है कि निबन के अनुसरा मेरे लाल को कैसा बनवास मिला था में लाल को नहीं है मेरे रजाद लड़की मेरे रामका मुगत भी को चाहें ङाद vaz Kraft रखेगा, मैंनी याद रखेगा. मैंना लड़की करे पात्र करेशिध साली प्कॉषिक से ररिति कहा है . तो ए combine राव रखो कि पोचण जा रहाएं आदर्सवाद का धाचा धीला पर जाता है इसलिए में इस बात को स्विकार करने में ड़ते हैं कि जीवन में यथार्थ वस्तु आनंद है ज्ञान से वाग ज्ञान से मनुस्य उसे की खोज में लगा है आदर्सवाद ने विवेक के नाम पर आनंद उसके पत के लिए जो जंद्रा फैलाया वही उसे अपनी वस्तु कहकर स्विकार करने में बाधक है वह प्रोग पंक्ति कौन से निबंद से है संस्कृति और संदर्य रैस्यवाद हमारी संस्कृति और साहित्य का संबद फोज़ इसे ती जी बिलकूए को मारी हो जाएगा रहस्यवाद आगे है कौूति कैम नंबर नाइटी कवीथा काई निबंद के निबं ने खंडों को पहले से बाद के करम में लगा है पाच घंड़ कहां परनाम इनको आपको पहले से बाद के करम में लगाना है कंवीता क् चार सब्वेता क्याव रन और कवीता चमतकार बाद सोंदर्य चार उप्षन करम से आपको लगाना तरह जी इस आंसर हमरा जाएगा C E D P N देख लेते हैं कवीता कि आनिबंद में कुल कितने खंड है जिनके नाम इस परकार है सब्वेता के आवरान और कवीता दूसरा फंड कवीता और से परसार थ्री मालमित तथ्या फोर्ट काग्व और वैबार फिप मनुस्यता की उच भूमी शिक्स भावनाया कलबना सेवन मनोरंजन एट सोंदर्य नाइन चमतकार बाद 10 कवीता की भासा इलेविन पलंकार 12 कवीता परत्या चार 13 कवीता क्या आवसक्ता कितने खंड कवीता के अनिमन में पूल 13 खंड को पहले से बात के करम में लगाई है चित्वन की चार तुम चंदनम पानी मैंने सील पोचाई हल्दी दूप अंगद की नियर्गी चार ओप्सन आपको पहले से बात की खरब पर लगाना है जी बिल्गोर आंस्रा हमारा हो जाएगा A D B C सबसे पहले चित्वन की चार दूसरा हल्दी दूप तुम चंदनम पानी थर्ड फॉर्ट मैंने सील पोचाई फिम्थ अंगद की नियर्गी को सबसे पहले निबंद की अनुसा निम पंक्ति को पहले से बात की करह में लगा है यहां पर आपको पांच मैंपन पंक्ति मिल रही है कवीता क्या है निबंद की एधान रखेगा आप लो जी इसका जवाब देख लेते हैं जबाब तो होगा B C A E D अब पंक्ति देख लेत सबसे पहले आएगी B पंक्ति है हमारी मनुस्य अपने भावों विचारों व्यापारों के लिए दूसरों के भावों विचारों और व्यापारों के साथ कहीं विलाता और कहीं लडाता हुआ अंत तक चला चलता है और इसी को जीना कहते हैं ठीक है उसके बाद आएगी हमारी सी परूंटी काब्वे के लिए अने एक इस्थलों पर हमें भावों के विश्यों के मूर्थ और आदिन रूप तक जाना होगा जो मूर्थ और वोचर होगे जब तक बाबों से सीधर और पुराना लगाव रखने वाले मूर्थ और वोचर रूप नहीं मिलेगे तब तक काब्वे का वास्त्विक धाचा खराने हो सकेगा उसके बाद आएगे हमारा A. कवीता का उद्यस से मनोरंजन है पर जैसा के हम पहले कह आया है कवीता का अंतिम लक्से जगत के मार में पक्सों का परत्यक्षि करन करके उनके साथ मनुष्य रिद्य का सामनज़त से इस्थापन है उसके बाद आएगा हमारा E. कवीता पर अत्याचार भी बहुत कुछ हुआ है उसके बाद आएगा D. मनुष्य के लिए कवीता इतनी प्रियोजने वस्तु है कि संसार की सब्वय है सब्वय सभी जातियों में किसी ने किसी रूप में पाई जाती है ठीक है एक कवीता क्या निवन की पाच मैतम पंगतिया मिल रही है यह उसके कर आएगा पॉसर नमबर 95 कवीता के अनिवन के संबन में सत्यकतन है पाच पंगतिया आप उनको बनाना है पाच पोईटा निवन के बारे में क्या सई और क्या वलत है निवन में कावेद इश्ट्र के तीन रूप बता की होती है विदायव ग्राग सी कवी में ग्राग प्लपनो पेकसित होती activates इस विदश्व पेकसित होती है लिन ईखक उरिक नर्षेत्र के बीदर रहती है कई मनुस09 नभाई एस्रस्वर्षेक और कई समस्ति चला-चल के च कि यहां पर मैंने आपोजिट करकर लिखा था सीडी यहां पर सही करकर लिख दिया है कभी में कौन सी विदायक कलमनों पाथक में गढ़ा कलमनों प्रेक्सित होती हुआ सबसे अधिक आरियतर साइट्य और ललिट कलाओ के छेत्र में हुआ है आजनता के चित्रि साची भरूत आदि में उत्किन चित्र और मूर्तिया आरियतर सभ्यता की सम्रद्धी के परिचायक है उप्रोप पंग्ति कौन से निबंद्ध से आपको बतानी है चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा जी बिल्कुल यह पंग्तिया हमारी संस्कृत्य और साइट्य का संबंद्ध निबंद्ध से है आगे एक उसन नमबर 97 सिप संभू की चिठ्थे निबंद्ध के अनुसार क इसकी मूर्ति भायत वास्यों के हिड्य में बनी हुई है लोर मिंटो की को दूर वा इसकी रीपन की करचन जी बिल्कुल इसकी मूर्ति बनी हुया लोर प्रीपन की है पौसर नंबर 98 के इसमें पुस्तक में मेरी अंतरयात्रा में पढ़ने वाले कुछ पर्दे से यात्रा के लिए निकलती रही है बुद्धी पर हिर्द्य को भी साथ लेकर अपना रास्ता निकालती हुई बुद्धी जा कई मार्मिक यह भावा कर्सक किस तरों पर पोची है वह हिर्द्य थोड़ा बहुत रमता अपनी प्रिविर्दी के अनुसार कुछ कहता गया है और अपरों पंक्ति किस निबनकार की आपको जवाब देना है चार अप्सन है बताईएगा जी बिल्कुल यह रामचल सुखल चिंतामनी भागवन आना उसकी भूमिका कि पंक्ति आई देख सकते हुआ पीवूमिका आट चिंतामनी भागवन न सबसे वरी चीज किसे माना है पर आपको बताना है क्या सही है क्या गलत है एक पॉंट कह रहा है मनुस्यत्तर पाई है प्रकृति का उद्धीपन के रूप में गिरयान हमारे यह संस्कृत के प्राचिन प्रबंध काव्यों के बीच बीच में ही पाया जाता है बी पंक्तिया नरत्व की बाया प्रकृति और अंत्या प्रकृति के नाना संबंदों और पारस्परिक विधानों का संकलन या उद्भावना ही काव्यों में मुक्तकों या परबंदा अधिकतर पाई चाती है मनुष्यत्तर प्रकृति के बीच के रूप व्यापार कुछ भीत्री भावों या तत्यों की विव्याजना करते है यह पॉइंटर बीम किरयान मही होता है जा कभी अपने सुस्म निरिक्षन द्वारा वस्तों के अंग परत्यंग वर्ण आकृति और उनके आसपास की प्रि देता है चार ओप्सन आपको जवाब देना है क्या हमारा जवाब होगा जी बिलकुल आंसर हमारा हो जाएगा केवल बीडी इए बीडी इए आगे चलते हैं पॉस्टन दोटी नमबर 101 यह थो चुका है मारा कि यह देखें लिट कोस्ट्र सिफ संभू कि चिट्टे निभने के अनुचार सिफसंभू ने सरसयद आयमादकाखत किस कोलिभी को निए चातरों को लिखता था कासी इंडी कोलिज के चातरों को अलीगर कॉलिज के चातरों को तकसिला बिल्कुल किस कोलिज के चात्रों को लिखा था और तो सब हमारे हो चुके आए के वाला कॉसन है इसे सोल्ट करेंगे संस्किर्टी और संस्किर्टी और सदर्य निबन में हिंदी सायत्यकला के बहले हिंदी साइट्यका आदिकर आपने इंपरिये ए द्यान रeshटा संसकिर्टी में में हजारी परसाद द्वेदी की कोड़ कोंसी रचनाओं को लेक हुआ है जी बिल्कुल आंसर रहा हो जाएगा A B C साइट्य कम्रम हिंदी साइट्य की भूमी का विचार और वितर्ड संस्कृति और संद्र निवन में हजारी परसाद द्वेदी की इतनी रचनाओं को उलेक है इनके नाम याद रखेगा पेपर में पूछ लिया जाता है साइट्य कम्रम हिंदी साइट्य की भूमी का विचार और वितर्ड असोक्य फूल प्राचिन बारत का कल्ला विकास जिसका बाद में नाम प्राचिन बारत की कलात्म कुनोध हो गया था में एक दूत एक पुरानिकानी विचार परवाज जनतकांते इस्पंदर निबन संक्ले परंपरा और आदुनिक्ता लालित्य मिमान साथ कालिदास की लालित्य योज्दा और सबसे आखनी में इन चारों पनियास का भी जिक राता है निबन में तो इक दी रचनाओं को लेक आख सहोती है सिरी मती के हरे एक परज्या अपना समय निर्विगन सुक्से काट सकती है कि सरकार के संबाब के कारण हरादमी पीना किसी रॉक टोक क्या अपने ध्रंग के नियम और रितों को बढ़त सकता है उक रोक पंगती कौन से निबन से आपको बतानी है जी बिल्कुल और यो जायेगा दिल्ली दरवार दर्व शर्ण पंगत्वारत वरस्ण लाती कैसे हो सकते है निवन में भात्य फिद्धांडा किसको मारा है समाज के चरनकमल का भज़न, राजनेती की चरनखमल का भज़न, राजनीती की चरनकमल का भज़न, परमेस्वर के चरनकमल को भज़न, आज कई यहां हमरे हमसे लिए ही जी बिलकुल bef़ा कर में हमसे योणिट, करक्तौ Ven registryistentton सुरू करें यूनि टेन आत्म कथा जीलनी तथा अन्मे करता है विदाई करते हैं कॉप्सन सुरू करना कॉप्सन नमर वन है नीम लिकित में से दलित आत्म कथा है मुर्धया आपूद्री आपूद्री क्या वूलू का याद करूँ एक कहनी यह भी इन मैं से कौन से जो है दल जी विल्कुल आंसर नियां पर हमारा हो जाएगा मुर्धाया जो है दलीत आत्मकता है ठीक आगे चलेगे कौसर नमबर टू प्रेमचंद घर में किस रचना की विधा है यात्रवितान्त आत्मकता जीवनी डाइरी सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए जो आपकी यूरिट यात्र में रचनाई लगी हुए है वे किस विधा की रचनाई है ठीक है जी पिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा जीवनी प्रेमचंद घर में किया है जीवनी है कौसर नमबर टृरी मेरी तिबबत यात्रा नामक यात्रवितान्त का परकासन वर्स है Mason थिर्ी आपको बताना है मेरी तीपत यातर्य जो यात रूद्वित आंता है उसका परकासुन वर्स क्या है जी पिलकुंझ आस्वर हमारा हो जाएगा option a,937 आगे question नम्ब üzer को पहले से बात की करम में लगाई है देखो आपकी जो भी रचना है कितने खंडों में और उनके नाम करम से आपके पेपर में फूर पूछा जा रहा है बताना है बसेरे से दूर आत्म कता जो हरीवंस डाये बच्चन जी के आत्म कता है वह चार खंडों में एक खंड आपके करम में लगा हुआ है क्या बूलू क्या याद करो लेकिन आपको बागी खंड याद होने चाहिए और करम से याद होने चाहिए ठीक है ए बसेरे से दूर बी नीड का निर्मान फिर सी क्या बूलू क्या याद करो डी दस दूर से सोपान तक चार ओप्सन आपको जवाब दे कि बिल्कुर आंसर हो जाएगा CBAT देख लेते हैं हरीवन्स राए बच्चन जी की जो आतर करता है वह चार खंडों में है प्याला खंड है क्या भूलू के याद करूं 1979 दूसरा खंड है नीर कर निर्मान फिर 1970 तीसरा खंड है बसेरे से दूर 1988 फोर्ट खंड है दस द्वार से सोपान तक 1985 यह चार खंडों में जो है विवाजित है चारों खंड आपको पता होने चाहिए इंपोर्टेंट है परकासन वर्स करम नाम सब आपको याद होना चाहिए ठीक है आगे चलेगे घौसन नंबर फाइब मुर्धया आत्म कथा के सीर्षक को पहले से बाद के करम में मुर्धयात्म कथा क्या आपको बताना है इनको पहले से बाद के करम में लगाना है एक अकाल में अंद्विश्वास पी भूती पारिवारिक प्रस्भूमी सी चले बुद की रहा डी भुतनिया नागिन की आजमगर में फाका कसी चार आपको जवाब देना है क्या हमारा जवाब दीजीगा जी बिलकुल आंस्वर हमारा हो जाएगा ऑप्शन टू बी एडी सी ए जो आत्म कथा है सबसे पहले तो याद रखना दलीत आत्म कथा है परिकासन वर्स 2010 ठीक है मुर्धया आत्म कथा जो है साथ खंडों में है खंड कहलो अध्याय कहलो क्योंकि कुछ नाम नहीं दिया गया है कि अध्याय खंडै सरगय ठीक है तो यहां पर साथ सीर सक है कौन को से इनको साथ के साथ का नाम विद करम से ठीक कौसर नंबर बन बूती पारिवारिक प्रसभूमी टू मुर्धया तथा इसकूली जीवन थर अकाल में अंदिविश्वास फौर्थ मुर्धया के गिद तथा लोग जीवन फिफ्थ भूतनिया नागिन शिक्स चले बुद की रा सैवन आजमगर में भाका कसी ठीक है यह साथ जो इसके भाग है इंपोर्टेंट याद रखेगा आगे चलते हैं कौसर नंबर शिक्स मेरी तिबबत यात्र नामक यात्र वृता में पाँ खंड महीं है वो थो भागइन पहले नेपाल की ओर लासा से उत्तर की ओर चार्ट की और शख्य्क इंब की और पाज खंट आप को बताना इनको पहले से बातके करण में लगाना को लगर का टाईए येगास मारा क्या विए आपके सामने चार चाहा आप्सण बताइए जवाब देजी बिल्कुल आंस्वर हमारा हो जाएगा ऑप्शन टू B C D E A ठीक है देख लेते हैं यहां पर मेरी तिपत याग्रा 1937 यातर विरितान्त है किन का है राहुल सान किर्तियान का पाच खंड है पहला खंड है लासा से उत्तर की ओर दूसरा खंड चार्ड की ओर तीसरा खंड सक्या की ओर फोर एनम की ओर फिप्त देपाल की ओर पाचों खंडों को नाम करम से याद रखना है ठीक है इंपोर्टेंट है आगे चलेगे कोस्टन नमबर सेविट संस्कृति के चार अध्याय ते का नामक रच्णा की अध्यायों को पहले से बात की करम में लगाkim संस्कृति के चार अध्याया कितने है experimental और फिर परते का अध्याय भीबाजिक है ठीक है फिलाल आपको बताना है जो से वाध्याय की नाम के लिए का रिखना है ध् परकरन के नाम के ही पूछे गई थे ठीक है और जब मैं आपको यह पढ़ा रही थी परकरन वाला तो कहले देम इतना डीपली इतना याद कैसे करेंगे लेकिन आप यह भूल गए कि यह 300 पेज की पुस्तक है और आपको सिरू के कम जाकम इतना तो आप रचना में परकर जाओ कि अगर वह अध्याई परकर में विवाजी तो उनके नाम याद हो ठीक है जी बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा डी सी ए पी सबसे पहले आएगा भारते जनता की रचना और हिंदी संस्कृत का फिरवाब अध्याएवन अध्याएवन का यह नाम है ठीक है दूसरे अध्य हिंदू संस्कृति और इस्लाम फोर्ट अध्याएव भारते संस्कृति और यूरॉप ठीक है कि आगे संस्कृति के चार अध्याएव नामक रचना के पर्थम अध्याएव में कितने परकरण है आपको बताना है कितने परकरण है पर्थम अध्याएव में दो तीन नो साथ कोस्ता नंबर एट बताईएगा बताईए कोस्ता नंबर एट कितने परकाने परतम अध्याई में जी विल्गोर आंसर घंब वर परकान हैं आगे चलते कोसर नंबर 9 कि चतूरत अध्याई में कितने परकान आपको बताना हमाँ आप चतूरत अध्याई में कितने परकानन जबाब दीचे कोसर नंबर एट का जी बिल्कुल सत्रे आजuated contractorala चतुरत med all आगे सा जय में कितने परकरन आपको बताना हैं है 12 13 17 कि ओध्या में में किसने पर ऑटाना है 각 WWE 12 परकरन है और दुट्या द्याय में कितने परकरन आपको बताना है जी बिल्गूब साथ परकरन है देखो संस्कृति के चार अध्याय में चार अध्याय है जो पर्थम अध्याय है उसमें कितने परकरन है तीन परकरन ठीक है दुट्या अध्याय में साथ पढ़करं वह में शब्सक्राइब दक्राइव में बार्या पढ़करन और चतुरत अध्याए कि जो है 17 पढ़करन पहरoth आपको संख्या जाहिए जिसे परत जैसर्टाम अध्याई में तीन पढ़करन है तो इन तीनों पढ़करन के भी अपने नाम है आपको पता होने चाहिए और अध्यायों के नाम हम पहले अभी पीछले वाले कोशन में देखकर आ चुक है पर्थम अध्याय का क्या नाम था ठीक है चलते आगे बताएगा कोशन नमबर 12 जैन धरम बोध धरम सिर् कि कुछ अध्याय में संक्लित है जैन धरम बोध धरम बोध धरम में में जैन धरम बोध धरम आगे नमबर 13 शीक धरम इस्लाम धरम सिर्जच परकर संस्कृति के चारा द्यागे कि सत्याय में संक्लित आपको बताना है पर्थमत्याय में दुद्याध्याय में चतुता द्याय बताईए पॉसा नमबर ठर्टिन का जबाब दीजिए चीज बिल्कुल आंस्वर मरा हो जाएगा तिरते अध्याएं पॉसर नमबर 14 संस्कृति के चार अध्याएं नामक रचना के चत्रूत अध्याएं के परकर्णों को पहले से बात की करम में लगाई हैं यह चारों चत्रूत अध्याएं जो उसके परकरण है ठीक है इन परकरण को पहले से बात के करम में आपको लगाना है ब्रह्मा समाज हार्य समाज सिक्सा में करांती हिंदु नवोत्थान चारों जबाब देना पिछली बर तो पेपर में पूछा गया कौन सा परकरण की सद्ध्याय का है इस बार हो सकता है उन परकरण का करम पूछा जाए एक स्ट सबसे पहले आएगा सेक्सा में करांती फिर आएगा हिंदु नवोत्थान फिर ब्रह्मा समाज और आरिया समाज आगा है कौसर नंबर फ्यूप्टि निमने में से संस्कृति के चार अध्याय नामक रचना के पर्थम अध्याय का परकरण नहीं है इन चार में से कौन पर्थम अध्याय का परकरण नहीं आपको बताना है भारते जंता की रचना आरिया दर्विर समस्याय आरिया और आरियतर संस्कृतियों का मिलन प्राचिन भारात और परहमा विस्ट पर्थम अध्याय जो है उसमें टोटल तीन परकरन है ठीक है तो तीन परकरन तो इन चार में से बताना है कौन सा परकरन नहीं है अध्याय वन में पर्थम अध्याय में आपको बताना है जवाब देना है question number 15 कर प्राचिन भारत और प्रहम्मा विश्व ठीक है बागी तीनों पर्थम अध्याय के परकरण है अब डिटेल देख लेते एक बार डिटेल में ध्यादे के साथ पढ़िएगा जैसा कि मैंने आपको बताया संस्कृति के परकरण में विवाजिब तो जो पर्थम अध्याय का नाम क्या भारत जन्ता की रचना और हिंदू संस्कृति का आभिरवाब किलिया उसके प्रथम अध्याय में टोटल कितने परकरण है तीन परकरन का अपना नाम है और तो समस्या पर करन तीन आरीय आरेतर संस्किर्ट्टियों का मिला तो यह यहां पर दिया हुआ है तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि संस्कृति के चार अध्याय में कितने अध्याय के लिए उसके बाद परते एक अध्याय परकरन में विभाजित है पते एक अध्याय में कितने परकरण їस संख्या पता होने चाहिए उन पर के नाम पता होने चाहिए यह आपको पता होने चाहिए अगर आपने अभी तक नहीं कहा तो आज तुछ जैगर नाम क्या है प्राचिन हिंदुत से वीद्रों ठीक है अब परतेओक पनाम लेकेगे परकरन 1 बुढ़ से पहले का हिंदुत परकरन 2 जैन धरम परकरन 3 बोध धरम परकरन चार वैदिक बनाम बोध मत करम से ही याद करना क्योंकि इस बार करम पूछे जाने की बि दोद आंदोलन के सामाजिक पष्ण युई पूर्ट परकरन साथ के साथ के साथ के नाम देख लिए ठीक है फिर यहां पर परकरन के नाम देखेंगे परकरन एक हिंदू मुस्लिम परसन की भूमिगा ये भी देख लेना जो इनके अंदर टोपिक एक बार पढ़ लेना तो आपको पता रहेगा कि किसा अध्याय में क्या वर्णन क्या गया है परकरन दो इसलाम धरम, परकरन तीन मुस्लिम आकर्मन और हिंदू समाज, परकरन चार हिंदू मुस्लिम संबन, परकरन पाच इसलाम का हिंदूत पर परवाब परकरन 6 भक्ति आंदूलन और इसलाम, परकरन 7 अमरित और हलाल का संगर्स, परकरन 8 सीख द charm, परकरन 9 कला और सिल्फ पर इसलाम का परवाब परकरन 10 साइट्टे और भासा का परवाब, परकरन 11 उर्दू का जनम, परकरन 12 सामासिक संस्कर्ति के कुछोर रूप चतूरत अध्याएं कितने परकरन है टोटल सतरे पडकरन है पहले नाम देखें कि नाम क्या है भारते संस्कृती और यूरोब ठीक पर करन एक है भारत में यूरोब का आगमत परकरन दोस्ट समय करांती परकरन तीन इसाइट धरम और भारता जंता परकरन चार हिंदो नवोत्थान इस वार आपके पेपर में पूछा गया था हिंदो नवोत्थान संस्कृति के चार अध्याई के कौन से अध्याई में है तो कौन से अध्याई में है चतुर्त अध्याई में है ठीक है परकरन पाज ब्रह्मा समाज परकरन चे माराश्मिन के जीते जागते सबुरुप प्रमांस राम किर्स्ट हर्कान 10 स्वांत करम सवेों . 11 परविर्तिक्त उत्थान – लोकमाने डिलाग। 12 स्वड का महायोगी परफिन 16 diffुमिकोcessors महात्मा गांदी का परियोग। परकरन 14 विश्वी दर्शन के परवर्टक सिरी सपनली राधा किर्ष्ट परकरन 15 मुस्लिव नवत्थान परकरन 16 सर मुहम्मद इक्वाल परकरन 17 भार्टे राष्ट्यत और मुसलमान तो यह हुए चतुर्थ अध्याय के सत्रे के सत्रे परकरन के नाम किलियर हुई चीज़े देखो यह इनके जितने भी अध्याय है अध्याय के नाम परकरन के नाम एक पेज पर जो है उनको चार भावों में डिवाई करो कैसे यहां पर चार टेबल बना लो क्या करो यहां पर लिको पर्थम अध्याय का जो नाम है बो लिको तीन परकरन है पर्थम अध्याय तीन प पहले दित्तो यहां पर कितने करने नाम यह पर न हैं तो यह बना लोगो परेसान हुलगी सब भी अध्याय के सभी तो आप सकते से इक पीश में बना लो इन परकरन सब्सक्राइब देव देवी गुतिया जबाद दीजेगा मार्टी की मूर्थे किसकी रचना है रामविरिष बेनिपूरी के पताइए जबाब दीजिए कोसर नमबर सिष्टिम आप लोगों को पीडिया क्यों चाहिए कोसर में सोल्ड करवारी हूं चाहिए पीडिया का मामला क्या है यह फोन में रहा जाती है यह लगता है बाद में पीडियाप से सोल्ड करेंगे और प्रीडियाप तो में यह जारो पड़िया मंगर देव बुद्यां यह तीनों जो है माटी की मूर्थे नामक रेखा चितर के बात रहता है आगे कॉसन नमबर 17 मुर्धया नामक रचना के बात रहा नगर परसुराम सिंग परमेशर देवराश सिंग सर्जु चार जवाब दीजिएगा बताइएगा जवाब दीजिएगा परमेशर और सर्जु किस रचना के पात्र है माटी की मूर्थे के दोनों पात्र है आगे कॉसन नमबर 18 अवारा मसिया नामक रचना के पात्र है केदारनात राजू बिर्जू धीरू मोहन ठीक है पांच यहां पर पात्रह आपको बता रहें इक मैसे कौन-कौन से अवारा मसिया के पात्र है चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा पॉसन नमबर 18 का बताइए जवाब दीजिए भई जी बिर्जू आंसर हमाय हो जाएगा केवल ए बी टी केदारनात राजू धीरू आगे चलते एक उसर नमबर 19 नीला नामक पात्र किस रचना में है अवारा मसिया आपूद्री क्या पूलू के याद करूं एक कानी यह भी नीला नामक पात्र आपको बताना है किस रचना में पताएगे जवाब दीचे जी बिलकुर नीला नामक पात्र आपारा मसिया रचना में ठीक आगे कॉसर नमबर 20 क्या भूलू क्या याद करूं नामक पात्र आपको बताना है कौन से इस्त्री पात्र है जी बिल्कुल अरस्वर नमाने हो जाएगा ओप्शन वन केवल A C D सरस्वती स्यामा चम्प ठीक है ये तीन पात सरस्वती स्यामा चम्प क्या भुलू के आधिकरू नम्मकरचना की जो इस त्री पात्र हैं आगे कॉस्ण नम्मर 21 क्या भूलू के आधिकरू नमकरचना की पूरुस पात्र है रादेलाल हीराल मिठुलाल भोलानात स्यामलात पात्र आपको बताना है कौन है कॉस्ण नम्मर 21 आपको कॉस्ण अच्छे लग रहे हैं तो जो है क्लास को सेर जरूर कर दीजिगा आपको आंसुरमर हो जाएगा केवल स्यामल भी सीविदी हीराल मिठुलाल भोलानात यह तीनों पात्र जो है क्या भूलू क्याद करू रामकरचना के पूरुस पात्र है आगे कॉस्ण नमबर 22 एक साहितिक की डाइडी नमकरचना के परक्रणों को पहले से बात की करम में लगाएगए एक साहितिक की डाईडी उसमें पर करने टोटल 13 पर करने ठीक है उनमें से कुछ परंकरन के आप नाम लिखे जिनको आपको पहले से बाद की करम में लगाना है वीर कर डबड़े पर सूरज का भीम तीसरा चंड कुटु यान और काव्या सत्य एक मित्र की पतनी का परसन चिन पाच यहां पर आपको इ कीजेगा पॉसर नंबर 22 का ची बिल्कुर आंसर अमारा हो जाएगा CBEAD देख लेते एक साइटिक की टाइरी टोटल किते तेरा पर करने इसमें पर्थम पर करने तीसरा चंड दुट्य एक लंबी कविता का थर्द डबड़े पर सूरज का भीम फोर्ड हासे पर कुछ नोट्स 5. सरक को लेकर एक बाच्ची 6. एक मित्र की पत्नी का पर्सन चिन 7. नए की जनमकुंडली 1. 8. नए की जनमकुंडली 2. 9. वीरिकर 10. विशिस और एदुट्य 11. पुटुयान और काभ्यसत्य 12. कलाकार की व्यक्तिकति मांदारी 1. 13. कलाकार की व्यक्तिकत इमांदारी 2. इंपोर्टेंट एक साहिक्ति की डाइरी में टोटल 13 पड़का लों आपको नाम याद होने चाहिए करम से ठीक आगे चलेगे कौसर नंबर 23 अरे यायावर रहेगा याद नाम क्या तरवरितान के अध्यायों के नाम हैं किर्णों की कोज में सूरे की कोज में इनको आपको पहले से बात के करम में लगाने हैं अरे यायावर रहेगा याद नामक याद तरवरितान के अध्यायों को लगाए करम से बताएए खौसर नंबर 23 जवाब दीची क्या हमारा जवाब होगा जी बी पुटको आंसर नंबर हो जाएगा के वर एडी ए किर्णों की खोज में आलूरा मोध की घाटी में ठीक है यातर्वितान के अध्यायों के नाम कोंसे इन कोंसे हैं करणों की खोज में देवताव के अंचल में मोथ की गाटी में हैलूरा माजूली बैता पानी निर्मला और सागर सोवित मेग में खरित करने कुमाई से नंदा देवी टोटल जो है आज एफ वन तू त्री पॉर फाइफ शिक्स सेवन एट ठीक है आगे कोसर नमबर ट्वेंटीफॉर यह हिंदी के हजार वर्सों के इत्यास में ऐसी पहली घटना है जिसमें अपने बारे में सब कुछ इतनी बेवा की सास और सदभावना से कह दिया गया है अब्रोक पंक्ती क्या भूलू क्या याद करू आत्मकथा के संबन में किस आलोचक ने कहा है रामदारे सिंग दिंकर हजारी परसाद दुएदी धरमवीर भारती नरेंद्र सर्मा कोसर नमबर ट्वेंटीफॉर बताना है जबाब देना है कोसर नमबर ट्वेंटीफॉर का क्या हुमारा जबाब होगा जी बिल्कुल आंसर हो जाएगा धरमवीर भारती ने काया क्या भूलू क्या याद करू आत्मकथा के संबन में किस आलोचक में कहा है रामदारी सिंग दिंकर हजारी परसाद दुएदी धरमवीर भारती नरेंद्र सर्मा कोसर नमबर ट्वेंटीफॉर बताए जबाब दीजिए ये कोसर पहली बार ही हो रहा है ना यह उनुट टैन के जो भी आपको कोसर करवा रही हो जी बिल्कुल किस ने कहा है हजारी परसाद दुएदी जी ने कहा है कोसर नमबर ट्वेंटीफॉर है हिंदी के आत्मकथा साहित्य की चरम पडिनती है यह पंग्ति क्या बुलू क्याद करवा तो कि संबंद में किसालोचक ने कहीं बताईए दिनकर अग्या सिमंगल सिंसुमन नरेंद्र सर्मा यह कुछ पंग्तिया ना जब हम क्या बुलू क्याद करो जो है और रचना ओप सब्सक्राब ना है ठीक जी विल्गों यह किसकी है यह नरेंद्र सर्मा की यह हिंदी के आत्मकथा साहित्य की चरम पडिनती है आगे कौसर नमबर 27 ऐसी अभीविक्तिया नई पीड़ी के लिए पाथ्य बन सकेगी इसी में उनकी सार्थकता भी है उप्रोप पंग्ति क्या भूलू क्यात करो आथ कथा के संबद में किस आलो चकने का है दिनकर अग्या सिम्मंगल सिंग सुमन नरेंद्र सर्मा कोसर नमबर 27 बताईएगा कोसर नमबर 27 का जवाब दीजिएगा जी बिलकुल आउसर हमारा हो जाएगा सिम्मंगल सिंग सुमन आगे चलते हैं कोसर नमबर 28 हिंदी परकास्तनों में इस आथ कथा का अत्यांत उज्जास्थान है उप्रोप पंग्ति क्या भूलू क्या याद करो आथ कथा के संबद में किस आलो चकने कहा है दिनकर अग्या सिम्मंगल सिंग सुमन नरेंद्र सर्मा पॉस्टर नमबर 28 हुआ है बताइएगा जबाब दीजी रख क्या हमारा जबाब होगा जी बिल्कुल यह हमारी पंग्ति रामधारी सिंग दिंकर देख सकते हो बुक में यह आए यह बुक कही आए आपर यह सारी कोटेशन देख लेना इंपोटेंट है आपके पेपर के नजरिये से ठीक है यह सब क्या भूलू क्या आयाद करो आत्प्रता के बारे में कहा गया ह टिक आगे कौसन नमबर 29 आवारा मस्या नामक रचना विभाजित है परकरण में अध्याई में खंड में पर्व में आपको बताना है जो आवारा मस्या रचना है वो किसमें विभाजित है कौसन नमबर 29 जबाब दीजिए बताईएगा जी फिल्कुर जो आप पर्व में विभाजित है आवारा मस्या रचना आगे कौसन नमबर 30 आवारा मस्या नामक रचना कितने पर्वो में विभाजित है तीन चार पाच छे जी बिल्कुल यह तीन पर्वों में विवाजित तैंवारा मस्या नामक रजवंग पॉस्णर नमबर 31 अवारा मस्या नामक जीवनी के पर्थमपर्व के नाम है दिसा अरह में निम्हाय कित में की की कि नूप शिर्षपों का वर्णनन है आपको बताना इन पात पर छे किनी उप सिर्षपों का वर्णन है datab भर 1500 जी बिल्कुल आंसर अमरा हो जाएगा पी सीटी विदागा दर्थ वंसका गोरब और प्रेम की अपार भूप आगे चलेगे एक उसर नमबर 32 अब आरा मस्य नामक जीवनी के दुइत्य पर्व क्या नाम है दिशा की खोज में निम लिखित में से की रूप सिर्शोकों को वर् थेर दाबी चार ओप्सन है जवाब दीजिएगा कॉसर नमबर 32 का बताएगे जवाब दीजिए कॉसर नमबर 32 का क्या हमारा जवाब होगा जी बिल्कुर आंसर नमबरा हो जाएगा केवल ABD एक और सपन बंग चित्रांकर और होज और होच आगे चलते हैं कॉसर नमबर 32 तो हो चुका है 33 चलो कोई नहीं दुख देख लेता है कॉसर नमबर से क्या होता है अब आरा मस्या नावक जीवनी के तिर्ट्य पर्व दिसान तिर्ट्य पर्व का क्या नाम है दिसान में निमलेखित में से किन उप सिर्षोकों का वर्णन आपको बताना है रिसीकल पथेरदावी बंस का अगोरब रोबिन उड़ स्री अडविंद का आशिरवाद चारों आप्सन ने बताना है तिर्ट्य पर्विन में से किन का वर्णन है कि बताईएगा जबाग दीजिएगा पॉसन नमबर थर्टी टू जी बिल्कुर फांस्वर अमारे हो जाएगा एड़ी रिसीकल रोबिन हुड स्री अडविंद का आशिरवाद ठीक है देख लेते हैं आवारा मस्या की बात करूं तो यह सरचंद जी के जीवन प्रादारीत है वो सबको पता ही है इसमें तीन पर्वे पर्थपर्व का नामे की खोज तीन पर्व क का नामें दिसा थीख है पड़ते जो पर्व ऊसमें अपने कुछ सीड सक है देखेंगे पर्थम पर्व दिसा औरा में सीड सक है विद्या का दर्ध भागलपूर में कठोर अनु सासन्य राजुव इंदरनाथ से परीच सक गोरव होनार बिर्वान रोविनूर अच्छे विद्यार्ति से कथा विद्या विशारत तक एक प्रेम प्लावित आत्मा वहयूग नाना परिवार से वीद्रो सरत को घर में मताने दो राजू इंदरनात की याद स्रिजिन का यूग आलो और छाया प्रेम की अपार भूग निरुद्यस से यात्रा जी यह वी पर्थम पर्व की बाद ठीक है उसके बाद है दुईत्य पर्वे दिशा की खोज इसके सीर सके देखेगे एक और सपन भंग सब्य समास से जोडने वाला गुन खोज और खोज एक अलकालिक दांपत्य जीवन चित्रांकन इतनी सुन्दर रचना किस ने की प्रेर्णा के स्रोथ मोस्गदा से एरनमई ग्रहदाद हां अब फिर लिखूँगा रामेर सुम्री सर्तेर सुम्ति सिर्जन का आवेग चरित्र हील क्रियेटिंग अलार्मिंग सेंसेशन भारत वर्ष में दिराजबोव विजई राजपुमार नए नए परीचय देहाती सम समाज और अवारा सिरीकांद दिशा की खोज समाब त्रिक है यह हुए दृत्यपर्व दिशा की कोज के सीर्षक आगे चलेगे आगे तीर्थ पर दिशांद उसके भी देखेगे सीर्षक कितने है टोटल 29 इन गोलों में कितने कितने ते 18 अठारे पर्थमपर में अठारे द देश की मुक्ति का वरत स्वादीनता का रप्त कमल निश्कम दीव सिखा समाने समाने खोय परदेर विनित के एटर राजनिती की अभिग्यता का साइत्य लिखने का दर्द समस्टी के वीच अवारा जीवन की ललक हमने इतोंने समाप्त कर दिया पथेर दावी, रूब नारायन का विस्तार, देहाती सरत, दायो निशस सिवानी से वैसनभी कमल लतातर तुम में नाटक लिखने की सकती है, नारी चरित्र के परम रैस से ग्याता, मैं मनुष्य को भोत बड़ा करके मानता हूँ देश के तरुनों से मैं कहता हूँ रिसीकल गुर्वोर्शिस से, कैसोडिय का वै ऐसफल प्रेम, स्री अर्विंद का असिरवाद, तबू बियंग होई, बियंग भोड, अल्ला अल्ला, मरीज की हवादों बदल साजन के घर जाना होगा, बे सुमार यादे, यह कैसा है, साजन के घर जाना होगा, यह तो याद हो ही जाएगा, आपका न, यह तो गाना भी है ठीक है, तो यह बात हुई, अवारा मस्या की, तीन पर्वे, तीन पर्वे के नाम, तीन पर्वे, तीन पर्वे के नाम बता दिया, उसमें कितने सिर सक है, यह भी आपको मैंने बता दिया, आगे चलेगे, कॉसर नमबर 33, भोला राम का जीव कानी में, भोला राम में कितने दिन पहले देहें प्यागा था पाच साथ आठ नौ कि बताएं एक औसर नंबर 33 का जवाब रीजिए पाच दिन पहले देहें प्यागा था आगे एक औसर नंबर 34 ये तो माना की तगाफुल ने करोगे लेकिन खाप हो जाएगे हम तुमको ख़बर होने तब उपरोग पंक्ति किस रचना की है भोला राम का जीव जामुन का पेर तीसरी कसम चीव की दावत बताईए जबाब दीजिए ये तो माना की तगाफुल ने करोगे लेकिन खाप हो जाएगे हम तुमको ख़बर होने तब जी बिल्कुत आंसर हमारे हो जाएगा ऑप्शन टू जामुन का पेर खौसन नमबर 35 जामुन का पेर कानी में सायर का उपनाम था कोस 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 जामुन आगको बताना है जामुन का पेर कानी में सायर का क्या नाम था जी बिल्कूर आंसर हमारा हो जाएगा ओस पॉसर नमबर 36 आज तक मैं दूसरों की जिंदगी पर आदारित कान्याई रच्टी आई थी पर इस बार मैंने अपनी काहनी लिखने की जूरत की है है तो यह जूरती क्योंकि हर कथाकार अपनी रच्टनाओं में भी दूसरों के बानने से कहीं ने कई अपनी जिंदगी के अपने अनुभवक के टुकरे ही तो विखेरता रहता है पॉप्रोक पंक्ति किस लेखिका ने श्रॉम के बारे में काया आपको बताना है मन्नु बंडारी क्रिश्न सौप्ति मादेई वर्मा उसा प्रियम बदा पॉस्ण नमबर थर्टी सिक्स बताइएगा क्या मारा जवाब होगा जी बिल्कुल आंसर हमारा हुजाएगा मन्नु बंडारी कि आगे चलते हैं कॉसा नमबर थर्टी सेवन नारी तो मा बनने के लिए ही बनी है उसके सपनों में कोई से अधिक मदूर पोमल और सबल नहीं होता मा बन करी वे पून होती है नैपन सकी तो इस अभाब के लिए वे अपने को धिकारती रहती है उप्रोग पंक्ती कौन सी रचनस है अवारा मस्या आप फूद्री क्या बूलू क्या याद करू एक कानी यह भी कोस्टन नमबर 37 का जवाब दीची जी बिल्कुल आंसर होगा हमारा उप्शन सी क्या भूलू क्या याद करूं आज का जो है यह यूनिट 10 का अंतिरी कोस्टन है इतने कोस्टन में बना पाई थी जो मैंने आपको सोल करवा दिये क्या आपको सोल आपकोस्टन